हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं, राइट बच्चों? तो मैं पूनम प्रजापत कक्षा बारहवीं की रसायन विज्ञान की इस अमेजिंग क्लास में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। बच्चों, आप सब खुश हैं, इसमें कोई डाउट नहीं, क्योंकि आप सब मेरे साथ Doubtnut में जो पढ़ रहे हैं, राइट ना? बिल्कुल। तो फटाफट फटाफट जुड़ जाइए जल्दी से और सभी के साथ शेयर कर दीजिए क्लास को, ताकि सभी बच्चे अच्छे से आप लोगों के साथ पढ़ सके, या यूं कहूं कि मेरे साथ पढ़ सके, है ना? तो फिर आगे शुरू करते हैं। आज अपन क्या करने वाले हैं, आज अपना क्या टॉपिक रहेगा, फटाफट जल्दी से शेयर करो ताकि मैं अपने जो क्लास है उसको आगे बढ़ा सकूं। और जल्दी से जल्दी जुड़ते हुए कमेंट कर दो, क्लास को लाइक कर दो, शेयर कर दो, और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी बच्चे सब्सक्राइब भी कर दें। ओके बच्चों, तो भाई हम लोगों ने अपना पहला चैप्टर कंप्लीट कर लिया था, राइट? आप सबने पढ़ लिया है, उसके नोट्स भी बना लिए होंगे बच्चों। सीरियसली काम करना है बेटा, तभी टॉपिक समझ में आएगा। तो आपने वो सब कर लिया है, ठीक है। और सभी बच्चे नोट्स बनाने के साथ साथ रिवीजन भी करते रहना। अब सेकंड चैप्टर शुरू करेंगे, आज का अपना नया चैप्टर आपके सामने। आज मैं नया चैप्टर लेकर आई हूँ जिसका नाम क्या है, वैद्युत रसायन, है ना? यानी कि electrochemistry क्या होती है। जनरली हम सोचते हैं कि ये क्या है, हमें समझ में नहीं, ये सब नहीं होता है, पता है। बहुत इजी चैप्टर है, इसको यदि हम अपनी रियल लाइफ से कनेक्ट कर लें तो इससे इजी चैप्टर नहीं रहेगा, क्योंकि हमारे घर में लाइट आती है ना, आती ही है, हम सब रूम में लाइट जलाते हैं तभी तो हम चीजों को देख पा रहे हैं। ये सब देखना कैसे संभव हुआ? ये सब संभव हुआ विद्युत से, इलेक्ट्रिसिटी से। ये क्या है? ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। हमें बचपन में ही बता दिया गया कि इलेक्ट्रॉन का प्रवाह धारा होती है और धारा जब चलती है या एक स्थान से दूसरे स्थान तक वायर द्वारा पहुंचाई जाती है तो हमें कोई भी बल्ब है, ट्यूबलाइट है, जलते हुए नजर आते हैं, राइट? यहाँ तक ये सब बातें तो क्लियर की गई हैं, बचपन से पढ़ाई जा रही है। लेकिन एक्चुअल में ये प्रक्रम जो है, ये प्रोसीजर जो है वो होता कैसे है, इसको हम आज देखने वाले हैं।
तो बच्चों ये आपका चैप्टर रहेगा, राइट। इस चैप्टर में बहुत कुछ है जो आपको सीखना है और ये फिजिकल Chemistry का चैप्टर है, इसलिए यहाँ से न्यूमेरिकल भी आता है। तो ज्यादा समय को कंज्यूम ना करते हुए मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ आप लोगों के साथ। तो फटाफट कमर कसो, पेन कॉपी उठाओ और लिखना शुरू करेंगे और साथ साथ में कानों को भी खुला रखेंगे क्योंकि सुनना भी तो है, राइट। तो चलिए बच्चों, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, जरा एक नजर उस पर। आज हम पढ़ेंगे क्या बेटे? आज हम पढ़ेंगे कि जो वैद्युत रसायन है उसके अंदर उसके प्रकार कितने होते हैं, यानी कि वैद्युत रसायन जो टॉपिक है उसके अंदर आप क्या पढ़ने वाले हैं, उसके टाइप्स कितने होते हैं, जो सेल पढ़ेंगे आप उसके टाइप्स कितने होते हैं, साथ ही आप पढ़ेंगे इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है, राइट। और उसी के साथ सेल का एक प्रकार भी पढ़ेंगे आप, जिसे बहुत अच्छे से अपने को समझना है, वो है गैल्वेनिक सेल, जिसके कई नाम होंगे। वो नाम क्यों है, इतने प्रकार से क्यों रखा गया है, वो सब हम डिफाइन करेंगे, राइट। तो फटाफट शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, जो क्या है, वैद्युत रसायन। क्या होता है वैद्युत रसायन बच्चों, जरा ध्यान से समझेंगे। वैद्युत रसायन एक इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, है ना। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कहूं तो रसायन विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम लोग ये अध्ययन करते हैं कि जो ऊर्जाएं होती है, ऊर्जाएं तो आप जानते हैं ना, यांत्रिक ऊर्जा होती है या यूं कहूं इलेक्ट्रिक ऊर्जा होती है, है ना, धात्विक ऊर्जाएं होती हैं। तो ऊर्जाएं बहुत प्रकार की, उनमें से विद्युत और रासायनिक ऊर्जा जो है उनका अंतर परिवर्तन विज्ञान की जिस शाखा में, या यूं कहूं रसायन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, वैद्युत रसायन कहते हैं, राइट। वैद्युत रसायन किसे कहते हैं? रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसमें क्या होता है, वैद्युत ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में या रसायन ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में अंतर परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है, राइट। तो जरा स्क्रीन पर आपके सामने परिभाषा आ चुकी है, जरा आप देखेंगे कि परिभाषा क्या कह रही है। परिभाषा कह रही है कि रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत क्या, जिसके अंतर्गत हम क्या करते हैं, विद्युत ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में और रसायन ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में अंतर परिवर्तन का अध्ययन करते हैं, उसे वैद्युत रसायन कहते हैं। यहां तक तो बात क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है किसी बच्चे को भी, नहीं है ना बेटा, होनी भी नहीं चाहिए। अब ये भी अंतर परिवर्तन हो रहा है, ऊर्जाओं का इंटरचेंज हो रहा है, तो ये किसमें होता है? एक युक्ति में होता है, या यूं कहूं एक पात्र में होता है, राइट। वो पात्र क्या कहलाता है, उस पात्र को हम क्या कहते हैं? उस पात्र को हम सेल कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? सेल कहते हैं। तो सेल क्या होता है? जिसमें रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में और विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में इंटरचेंज किया जाता है या परिवर्तित किया जाता है, तो उसे हम सेल कहते हैं। बात समझ में आ गई, टॉपिक तो क्लियर हो गया। यानी कि वैद्युत रसायन में आप पर्टिकुलरली कौन सा टॉपिक डिस्कस करेंगे? सेल। क्यों करेंगे? क्योंकि यही वो युक्ति है जो क्या करेगी, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेगी, राइट। चले तो आओ भाई बच्चों, अब जो ये सेल है, ये सेल कितने प्रकार के होते हैं, राइट? कितने प्रकार के हो सकते हैं, जरा सभी बच्चे कमेंट में बताएंगे फटाफट। देखें जल्दी से जल्दी जल्दी, बातें नहीं करो, पढ़ाई की बातें किया करो राजा, नहीं तो समझ नहीं आएगा, आप टॉपिक से हट जाएंगे। तो फटाफट जो मैं क्वेश्चन पूछूं उसका आंसर करेंगे जल्दी से जल्दी। देखें क्या हो गए सेल के प्रकार। चलो बढ़िया बात है, कुछ बच्चे कह रहे हैं, सभी बच्चे ध्यान देंगे, दो ही प्रकार के होते हैं, है ना? तो हमें कैसे पता चले? अच्छा सुनो, आप सबके घर में सेल तो होते ही हैं, क्योंकि घड़ी सबके घर में है, दीवार घड़ी होती है ना सबके घर में, वहां पर भी सेल लगाए जाते हैं, लगाए जाते हैं ना। और एक है आपकी मोबाइल। अब मोबाइल का तो क्या ही कहना, मोबाइल तो सबके पास है भाई, कोई भी बच्चा नहीं, तभी तो मेरे साथ क्लास ले रहे हैं आप लोग। इसमें भी एक बैटरी लगी है, इसमें भी एक सेल लगा हुआ है, है ना? तो क्या फर्क है, दो सेल हैं, इनमें क्या फर्क है जरा सोचो। एक तो क्या है भाई, एक ऐसा सेल है जिसे चार्ज किया जा सकता है, आपके मोबाइल वाला, और दूसरा ऐसा जिसे यूज एंड थ्रो है, जो दीवार घड़ी में लगा हुआ है, सही है। यही दो सेल हैं जिन्हें आपको पढ़ना है, राइट। रियल लाइफ में समझ में आ गया कितने प्रकार के सेल होते हैं? दो घर में देख लिए ना, एक तो वो जो क्या है दीवार घड़ी पे या फिर हाथ में पहनी हुई जो घड़ी होती है उसमें लगते हैं, दूसरा कौन सा है जो आपके मोबाइल की बैटरी है ना। उससे भी अच्छा एग्जाम्पल दूंगी पर वो थोड़ा सा आगे दूंगी, अभी इतना ही काफी है। बात समझ में आ गई? दोनों सेलों में एक चार्जेबल और एक चार्जेबल नहीं है। तो वही सेल के दो प्रकार है, पहला है रासायनिक सेल और दूसरा है विद्युत अपघटनी सेल। यानी कि जो सेल आप क्या करते हैं, दीवार घड़ी में लगाते हैं या हाथ में पहनने वाली घड़ी में यूज करते हैं, वो विद्युत अपघटनी सेल है जिन्हें चार्ज नहीं किया जा सकता। वहीं दूसरा सेल है आपके मोबाइल की बैटरी वाला, जिसे क्या कर सकते हैं आप, चार्ज कर सकते हैं। यानी वो कौन सा सेल है, रासायनिक, विद्युत रासायनिक सेल, राइट। तो कितने प्रकार के हुए भाई? दो प्रकार के। कौन कौन से? ये रहा आपके सामने, वैद्युत रासायनिक सेल और विद्युत अपघटनी, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल और इलेक्ट्रोलाइटिक सेल।
बात समझ में आई, सबको क्लियर हुई, समझ में आ गई। अब भूलोगे तो नहीं सेल के प्रकार, कभी नहीं, दीवार घड़ी और मोबाइल, ये तो भूलने का सवाल ही नहीं है भाई, इसी से जीवन चल रहा है, वरना तो वही है, मोबाइल तो इतना जरूरी हो गया जैसे कि जीवन जीने के लिए ऑक्सीजन गैस, राइट। बिल्कुल, अगर वो ऑक्सीजन गैस नहीं तो मर जाए ना, तो मोबाइल नहीं हो तो वही स्थितियां है भाई, सही है ना। तो फटाफट जल्दी से क्लियर हुआ, ओके डन। अब चलते हैं हम आगे। अगला टॉपिक है कि आपका विद्युत रासायनिक सेल, <clears throat> वैद्युत रासायनिक सेल क्या होता है और विद्युत अपघटनी सेल, सही है। इनकी परिभाषाएं अपन देखेंगे, उसके बाद आगे बात करेंगे। विद्युत रासायनिक सेल की परिभाषा इसी के नाम से बनाएंगे हम, ज्यादा टेंशन नहीं लेनी। क्या रासायनिक शब्द आया ना? यस आया। तो कौन सी ऊर्जा? रासायनिक ऊर्जा किसमें जाएगी? विद्युत ऊर्जा में, सही है, हाँ या ना? तो ऐसी सेल या युक्तियां जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करती हैं, वो जो चार्जेबल होती हैं, विद्युत रासायनिक सेल कहलाती हैं, राइट। देखो परिभाषा देखो जरा स्क्रीन पे क्या कह रही है। वे सेल जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देते हैं विद्युत रासायनिक सेल कहलाते हैं। जैसे गैल्वेनिक सेल, वोल्टीय सेल, इसे डेनियल सेल भी कहते हैं, डेनियल सेल, या फिर इसका दूसरा नाम पता है बच्चों क्या है? Zinc copper cell. Okay done. बात समझ में आई कि नहीं? जल्दी से बताएंगे, कमेंट में लिखेंगे यस मैम, ओके जी ओके। अब चलते हैं, परिभाषा समझ में आ गई ना, कंफ्यूजन नहीं है, होना भी नहीं चाहिए। दूसरा है विद्युत अपघटनी सेल, इलेक्ट्रो कौन सा? इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, राइट। इसके परिभाषा विद्युत, विद्युत रसायन नहीं है तो रासायनिक ऊर्जा पहले नहीं आएगी। विद्युत मतलब विद्युत ऊर्जा किसमें चेंज होती है? रासायनिक ऊर्जा में। तो इसकी परिभाषा देखेंगे जरा। वे सेल जो क्या करते हैं, विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदल देते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? विद्युत अपघटनी सेल कहते हैं। थोड़ा ध्यान से देखेंगे बेटा, जब रासायनिक सेल की बात करते हैं तो इस तरह से दो पात्र में होंगी ये अभिक्रियाएं, इस तरह से, ओके। वहीं पर यदि आप विद्युत अपघटनी सेल की बात करेंगे तो ये एक ही पात्र में संपन्न हो और इसी पर दो छड़ लगाकर हम लिख देंगे एनोड और कैथोड, राइट। अगर अपन इसको यहाँ पर देखें तो अपने को क्लियरली नजर आएगा कि दो छड़ हैं वो एक ही पात्र में रखी गई है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम क्या होगा इससे? आपने यदि एक पात्र लिया या दो पात्र लिए, क्या फर्क पड़ता है? नहीं, फर्क पड़ता है। पता है क्यों? क्योंकि जब आप विद्युत अपघटनी की बात कर रहे थे तो मैंने स्टार्टिंग में बोला था क्या कि वो चार्जेबल नहीं है, यानी कि इलेक्ट्रॉन का एक बार जब धारा का प्रवाह होता है तब तो क्या होता है कि बार बार रिवर्स रिएक्शन होती है, एनोड से कैथोड, कैथोड से एनोड वापस आता रहता है और जाता रहता है। लेकिन अगर आपका सेल चार्जेबल नहीं है तो वो एक पात्र में हो रही है अभिक्रिया, और एक पात्र में क्या होगा, एक बार जो सॉल्यूशन आपने भर दिया वो जब तक एक्टिव है तब तक तो ठीक है, तब तक तो इलेक्ट्रॉनों का गमन हो रहा है और वो धारा का प्रवाह हो रहा है। जब यहाँ पर सॉल्यूशन में आवेश खत्म हो जाते हैं, चार्ज कम होना शुरू हो जाते हैं, तो फिर तो वहां पर इसे पुनः हम चार्ज नहीं कर पाएंगे, आवेशित नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे जो क्या होते हैं, सेल होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, विद्युत अपघटनी सेल। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ पर दो पात्र लिए हैं और यहाँ पर हम बाहर से कोई युक्ति जोड़कर इसको क्या कर सकते हैं, चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि ये ऐसे सेल होते हैं जिनमें बाहर से क्या होता है, कोई बैटरी को लगाया जा सकता है। इसलिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह जब होता है तो वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से जा सकते हैं और बाहर से कोई युक्ति जोड़कर इन्हें चार्ज किया जा सकता है। लेकिन ये इस प्रकार के बंद सेल होते हैं जिन्हें एक बार चार्ज कर दिया तो दूसरी बार चार्ज करना संभव नहीं है। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया होगा टॉपिक। तो अब चलते हैं हम अपने अगले पड़ाव पर, जो है क्या कि विद्युत अपघटनी सेल और रासायनिक सेल में क्या अंतर है। बच्चों यहाँ से क्वेश्चन कंफर्म आता है, दो नंबर का क्वेश्चन जो है वो क्लियरली पूछा जाता है, तो इसको इंपॉर्टेंट लगाएंगे। विद्युत रासायनिक सेल क्या होता है, जल्दी से कमेंट में लिखो। अभी मैंने बताया था जो क्या होता है, उत्क्रमणीय होता है। विद्युत अपघटनी क्या होता है, उत्क्रमणीय नहीं होता है। चार्जेबल है ना रासायनिक, जबकि विद्युत अपघटनी क्या है, चार्जेबल नहीं है। जल्दी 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 लिखो। सेकंड अगर समझ में आया तो यस मैम लिखते जाना। सेकंड, अगर वो रासायनिक ऊर्जा का क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में, तो रासायनिक सेल। विद्युत ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में, तो बच्चों क्या है वो, विद्युत अपघटनी सेल। सेकंड, रे रेडॉक्स अभिक्रिया स्वतः होती है। रेडॉक्स मतलब क्या? टेंथ में पढ़ा था ना, फिर इलेवेंथ में भी पढ़ा था ना, अगर फिर भी याद नहीं है तो मैं याद दिला देती हूँ। ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें ऑक्सीकरण व अपचयन साथ साथ संपन्न होता है उन्हें रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। एक ही अभिक्रिया में ऑक्सीकरण भी हो रहा है और अपचयन भी हो रहा है। फिर भी याद नहीं आया तो फिर सुनो, ध्यान दो। अगर किसी समीकरण में एक तत्व से ऑक्सीजन निकल रहा है और दूसरे से जुड़ रहा है, यानी ऑक्सीजन का निकलना अपचयन और ऑक्सीजन का जुड़ना क्या होता है बच्चों? ऑक्सीकरण होता है। क्लियर? तो रेडॉक्स अभिक्रिया हो गई समझ में, अब तो नहीं भूलेंगे, भूलना भी नहीं है, तो याद रखेंगे रेडॉक्स अभिक्रिया स्वतः होती है, जबकि इनमें रेडॉक्स अभिक्रिया स्वतः नहीं होती है। इनमें एनोड ऋणात्मक तथा यह धनात्मक होता है। जरा ध्यान से, जब आप रासायनिक सेल की बात करेंगे तो वो रिवर्स होता है, कभी एनोड पर धनायन चढ़ेगा, कभी एनोड पर ऋणायन चढ़ेगा, क्योंकि एक बार वो चार्ज होगा, फिर वापस डिस्चार्ज होगा, फिर चार्ज होगा। तो बेसिकली शुरुआत कहाँ से होती है? एनोड पर ऋणावेश से। तो रासायनिक जो सेल होते हैं उनमें हमेशा याद रखो, रासायनिक सेल जो रिवर्स होते हैं, रिवर्सेबल होते हैं, उनमें एनोड पर हमेशा माइनस, जबकि विद्युत अपघटनी सेल में एनोड पर हमेशा क्या रहता है? प्लस चार्ज रहता है। ज्यादा कंफ्यूज नहीं करेंगे, इसीलिए एक ही शब्द बोल रही हूँ। एनोड को याद रखो, रासायनिक सेल में माइनस और विद्युत अपघटनी सेल में एनोड पर क्या होता है? प्लस। बाकी तो आप समझ जाएंगे, उसके अपोजिट डायरेक्शन में चलेगा। राइट जी, पहला समझ में आया, दूसरा आया, तीसरा आया, चौथा लवण सेतु का प्रयोग क्यों होता है? क्योंकि वहां पर दो पात्र है जिनको आपस में जोड़े रखना है, तो वहां पर एक यू आकार की नली लगाकर हम रखेंगे तो वहां पर वो क्या हो जाएगा आपका रासायनिक सेल में दोनों को दो पात्र हैं, इसलिए यू आकार की नली में कोई भी यू आकार की नली का यूज नहीं है, यानी लवण सेतु का उपयोग नहीं होता है। Last but not the least, इनमें इलेक्ट्रॉन बाह्य परिपथ में एनोड से कैथोड की ओर चलते हैं और इनमें इलेक्ट्रॉन बाह्य बैटरी से प्राप्त होते हैं, ये कैथोड से प्रवाहित होते हैं और एनोड की ओर बाहर निकला। जरा ध्यान देंगे, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर, जबकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन कैथोड से एनोड की ओर जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जब आप बात करते हैं तो यहाँ एनोड पर कौन सा चार्ज होता है बेटा? प्लस, और कैथोड पर माइनस। तो इलेक्ट्रॉन माइनस से प्लस की ओर जाते हैं ना, वैसे ही यहाँ पर बात करें बच्चों तो ये इस तरह के दो पात्र होते हैं जिसमें लवण सेतु होता है और दो इलेक्ट्रोड लगे होते हैं। टेंशन मत लो, ये बहुत अच्छे से आगे डिस्क्राइब किए जाएंगे कि ये कैसे बनता है। तो एनोड पर माइनस है और कैथोड पर प्लस है, तो इलेक्ट्रॉन माइनस से प्लस की ओर। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम लिखेंगे। और जो बच्चे लगातार जुड़ रहे हैं वो क्लास को लाइक कर दें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चों को इसका फायदा मिल सके। बच्चों चलते हैं आगे, अब शुरू करते हैं अपना टॉपिक। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? Galvanic cell. ओके, गैल्वेनिक जो सेल होता है वो क्या होता है, जरा ध्यान देंगे। गैल्वेनिक सेल है आपका क्या होता है, ओके, आराम से रिलैक्स होकर। गैल्वेनिक सेल ही क्या है? डेनियल सेल है। गैल्वेनिक सेल ही क्या है? वोल्टीय सेल है। गैल्वेनिक सेल ही क्या है? ZnCu सेल है। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है ना, होनी भी नहीं है। आगे तो और भी नहीं होगी जब ये बात समझ में आ गई। थोड़ा ध्यान से, गैल्वेनिक सेल को रासायनिक सेल भी कहते हैं, विद्युत रासायनिक सेल कहते हैं ना, क्योंकि ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। इस सेल में क्या है? दो पात्र होंगे, ठीक, और इन दोनों पात्रों में अलग-अलग सॉल्यूशंस होंगे, ठीक। इनमें छड़ें लगी हुई होगी और इनको एक यू आकार की कांच की नली से जोड़ा जाएगा जिनके अंदर रुई की डांट लगी हुई है। और ये है आपका एनोड और ये है बच्चों कैथोड, सही है। और इनको जोड़ दिया एक बैटरी से, ठीक बात, क्लियर। इधर माइनस, इधर प्लस, एनोड पर माइनस, कैथोड पर हमेशा क्या रहेगा? प्लस। जब शुरुआत होती है, ध्यान देना। अब बच्चों जब आप इसको पढ़ रहे हैं तो गैल्वेनिक सेल में क्या होगा कि आपके धारा का प्रवाह और इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कैसे होगा।
इलेक्ट्रॉन का प्रवाह एनोड से कैथोड की ओर जा रहा है, जबकि धारा का प्रवाह कैथोड से एनोड की ओर, राइट। यानी गैल्वेनिक सेल समझ में आया। ऐसा रासायनिक सेल जो दो पात्रों में अभिक्रिया संपन्न करता है, इनमें एनोड कैथोड लगे होते हैं, दो पात्र होते हैं जिनके अंदर सॉल्यूशंस अलग-अलग होते हैं, छड़ें अलग-अलग होती है, उन्हें एक बैटरी से जोड़ा जाता है, एक एनोड होती है, एक कैथोड होती है, क्लियर। और एनोड पर हमेशा माइनस चार्ज होता है। बात समझ में आ गई होगी, आ गई ना? यस मैम, जल्दी से लिखेंगे फटाफट कमेंट में। तो ये बात क्लियर हो गई। अब आपको इसकी थ्योरी में बता देती हूँ। तो सबसे पहले क्या है, गैल्वेनिक सेल एक ऐसा उपकरण है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, क्लियर है। इसका आम अनुप्रयोग है जिसे बैटरी भी कहा जाता है। इसका आविष्कार गैल्वनी और ऐसे एलेसेंड्रो वोल्टा द्वारा, एलेसेंड्रो वोल्टा द्वारा किया गया, जिसमें वोल्टेज बनाने की क्षमता होती है। क्लियर, ये बात तो समझ में आई हुई है, अभी मैंने समझाई थी डायग्राम बनाकर, तो कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा क्या कह रहा है, एक कंटेनर होता है, अभी दिखाई थे ना दो पात्र, पात्र को क्या कहते हैं, कंटेनर, पात्र, ठीक है, जिसमें कॉपर सल्फेट और उसके अंदर कॉपर की छड़ रॉड लगा दी, CuSO4 के अंदर डाला जाता है, जो कि कैथोड का कार्य करता है। इस कंटेनर के अंदर एक छिद्र युक्त कंटेनर रखा जाता है। क्या होता है, एक छिद्रित कंटेनर भी रखा जाता है, राइट। अब आओ दूसरा क्या है, जिसमें एक दूसरा कंटेनर और आया, जिसमें क्या है, जिंक सल्फेट है, ZnSO4 भर दिया जाता है, जिंक की छड़ी डाली जाती है, एक तांबे के तार से इन दोनों छड़ों को जोड़ दिया जाता है। बेसिकली क्या बताना चाहता है, ये कह रहा है दो पात्र हैं, एक में जिंक सल्फेट, एक में कॉपर सल्फेट। जिंक सल्फेट में जिंक की छड़ और कॉपर सल्फेट में कॉपर की छड़ लगाओ भाई, अलग अलग नहीं, ताकि आसानी से आयनों का ट्रांजिशन हो सके, ठीक है। इस सेल में पर्टिकुलरली जिंक और कॉपर का यूज होता है, इसलिए इसे जिंक कॉपर सेल भी कहते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो आपके सामने एक डायग्राम दिया गया है, दिख रहा है? बिल्कुल जी बिल्कुल। ये डायग्राम क्या कह रहा है, एकदम क्लियरली आराम से समझेंगे ताकि कोई भी ऐसे नहीं फील करे कि हमें आया नहीं, ठीक है। लेकिन उसके लिए शर्त है बेटा कि ध्यान क्लास पर होगा तभी समझ में आएगा। ओके, हम कोशिश कर रहे हैं पर साथ आप दोगे तभी होगा वो कार्य। तो बच्चों दो छड़ें देख रहे हैं आप, छड़ें देख रहे हैं सब, बिल्कुल देख रहे हैं।
एनोड और कैथोड, ठीक है। एनोड की छड़ जिंक, कैथोड की छड़ कॉपर। आप सोच रहे होंगे कि एनोड जिंक ही क्यों लिया, मैं बताते जाऊंगी तो बातें क्लियर होती जाएगी। एनोड की जो जिंक के लिए, तो जिंक और कॉपर में जिंक की क्रियाशीलता ज्यादा होती है, यानी इस पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होती है, इसलिए ये एनोड का कार्य करता है। अगर फिर भी याद ना आ रहा है तो आपने टेंथ में एक सक्रियता श्रेणी पढ़ी थी, याद है? लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, याद है? जिंक, आयरन, कॉपर, और उसके बाद में कॉपर नहीं, जिंक के बाद में तो क्या था? हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के नीचे कॉपर था। तो कहा जाता था कि हाइड्रोजन से जो ऊपर होते हैं वो क्रियाशीलता ज्यादा और हाइड्रोजन से नीचे उनकी कम। तो नीचे वाले जो होते हैं उनकी क्रियाशीलता कम होने के कारण उन्हें कैथोड के रूप में यूज लेते हैं और हाइड्रोजन से ऊपर वालों को एनोड के रूप में यूज किया जाता है। बात समझ में आ गई होगी। मैं टॉपिक टू टॉपिक चल रही हूँ, जरा ध्यान से पढ़ो। पात्र ले लिया, इसे पात्र कहा, ठीक है, ये भी पात्र है। इसमें ZnSO4, CuSO4, तो कॉपर की छड़ लगा दी। दोनों के बीच में एक क्या जोड़ दिया, दोनों को जोड़ने वाला एक लवण सेतु, जिसके अंदर अगर अगर जेली जैसा पदार्थ, KCl का पदार्थ भी हो सकता है, AgNO3 का भी पदार्थ भरा जा सकता है। ये क्या कार्य करेगा, बात करेंगे। जोड़ दिया, इसके कार्य की भी बातें करेंगे। उसके बाद इन दोनों छड़ को एक किससे, विभव मापी या गैल्वेनोमीटर, जो ये बताएगा कि धारा का प्रवाह कितना हो रहा है, उस डायरेक्शन को ये बताएगा। इसे विभव मापी भी कहते हैं, राइट। अब बात आती है, ये तो हो गई संरचना। अब इसके अंदर लवण सेतु का क्या काम है, सबसे इंपॉर्टेंट है ये बात। यहां से क्वेश्चन आता है मेरे बच्चों कि लवण सेतु जो है वो क्या कार्य करता है। सबसे पहले लवण सेतु जो है वो क्या करता है, पात्र को या सेल को, यूं कहूं तो ज्यादा अच्छा होगा, सेल जो है, सेल को उदासीन रखने का कार्य करता है, ठीक है। सेकंड, आयनों का आदान प्रदान करता है, आयनों का प्रदान करता है। ठीक है, सेल को उदासीन करने का और आयनों का ट्रांजिशन करने का कार्य, यानी कैसे, अगर यहां से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, इससे इस तरफ जा रहे हैं, तो अगर यहां ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो गए तो यहां से वापस इलेक्ट्रॉन यहां पर भी आ सकते हैं, ताकि ये विद्युत उदासीन बना रहे। राइट, तो लवण सेतु का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और दूसरी बात, ये ऐसा निष्क्रिय होता है, ये खुद किसी के साथ रिएक्शन नहीं करता है, इसीलिए इसे लवण सेतु नाम दिया गया, लवण ही दिया गया। ये खुद न्यूट्रल फॉर्म में है। अगर किसी ने ज्यादा इलेक्ट्रॉन कर दिया तो वहां से कम की ओर ले जाएगा, और जहां पर कम है उसकी तरफ दूसरे इलेक्ट्रॉन लाने की कोशिश करेगा। बात क्लियर हो गई, समझ में भी आ गया होगा कि लवण सेतु क्या कार्य करता है। टॉपिक समझ में आया, स्ट्रक्चर को एकदम क्लियरली मैंने समझा दिया है, आपको बात समझ में आ गई होगी। तो फटाफट इसको उतारेंगे, चलते हैं आगे। अब अपन देखेंगे कि गैल्वेनिक जो सेल है उसकी क्रियाविधि क्या होती है, यानी कार्य प्रणाली क्या है। तो इसकी कार्य प्रणाली पर थोड़ी चर्चा कर लें, यानी कौन क्या कार्य करता है। राइट, चले तो सबसे पहले देखो, सबसे पहले ये कह रहे हैं कि कॉपर की तुलना में जिंक अधिक सक्रिय होता है। जिंक की छड़ से Zn प्लस टू आयन क्या करते हैं, विलयन में जाते हैं तथा इलेक्ट्रोड जिंक की छड़ पर शेष रह जाते हैं। राइट, हाँ या ना? तो Zn plus two electron zinc की छड़ से। क्लियर? मैं यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम बना रही हूँ ताकि मैं इन बातों को आपको अच्छे से समझा सकूं। थोड़ा सा ध्यान देंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। क्लियर? आप भी मेरे साथ साथ बना लें ताकि आपको भी चीजें समझ में आ जाए। एनोड और कैथोड, यहाँ ZnSO4, यहाँ CuSO4, डन। यहाँ ZnSO4 में Zn plus two, SO four minus two, Cu plus two, SO four minus two, ठीक है। और ये छड़ है जिंक की और ये है कॉपर। ये धातु है और ये धातु आयन है। जरा ध्यान देंगे कि आपके पास पात्र में जिंक आयन है और ये धातु है, ठीक है, बात क्लियर है, ओके डन। चलो पहला पॉइंट कह रहा है कि कॉपर की तुलना में ये क्रियाशील ज्यादा है, इसलिए जिंक की छड़ से Zn प्लस टू आयन विलयन में जाते हैं, यानी कि ये क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन का दान कर रहा है। इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं यहाँ से, ये माइनस और ये प्लस, तो यहाँ Zn प्लस टू लगातार बनता जा रहा है। क्लियर? और ये इलेक्ट्रॉन किस ओर जा रहे हैं बच्चों, ये जा रहे हैं कॉपर की तरफ। क्लियर? कोई डाउट नहीं। सेकंड, जिंक की छड़ का ऑक्सीकरण होता है अतः इसे एनोड कहते हैं। ऑक्सीकरण का मतलब क्या? ऑक्सीकरण का मतलब होता है जो भी धातु इलेक्ट्रॉन का दान करती है वो धातु का क्या होता है, ऑक्सीकरण। तो बताइए इलेक्ट्रॉन कौन दे रहा है, जिंक, तो जिंक का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण। सही है, जिंक की छड़ दे रही है। Clear. Second point, electron zinc की छड़ पर शेष रहने के कारण इसे ऋण पोल कहते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जिंक की छड़ से इलेक्ट्रॉन बाह्य परिपथ से होते हुए कॉपर की छड़ की ओर जा रहे हैं, जिंक से होते हुए कॉपर छड़ की ओर जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> चलते हैं आगे। कॉपर की छड़ पर विलयन में उपस्थित कॉपर प्लस आयन कॉपर में अपचयित हो जाते हैं। कॉपर की छड़ पर विलयन में उपस्थित आयन, कॉपर की छड़ है, इसके ऊपर कौन से आयन मौजूद है बच्चों, इसके ऊपर कॉपर प्लस टू, और फिर ये क्या करेंगे, यहां से आ रहे इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेंगे और ग्रहण करके क्या करेंगे बच्चों, जरा ध्यान दो, कॉपर प्लस टू जो है वो इलेक्ट्रॉन लेकर के क्या बन जाएंगे, कॉपर धातु में बदल जाएंगे, और कॉपर की धातु पर कॉपर बार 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 इकट्ठा हो जाएगा तो कॉपर की छड़ मोटी हो जाएगी और जिंक की छड़ धीरे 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 पतली हो जाएगी बेचारी, क्योंकि तो दिए ही जा रही है। बात समझ में आई? फटाफट लास्ट देखते हैं कि विद्युत धारा इलेक्ट्रॉन बहने की दिशा के विपरीत, ये तो सबको पता है कि विपरीत प्रवाहित होती है। अगर इलेक्ट्रॉन इस दिशा में जा रहे हैं राजा बच्चों, तो जरा ध्यान से बताएंगे कि इस तरफ कौन आ रहा है, धारा। क्लियर? यस और नो, जल्दी से बताएंगे, फटाफट बताएंगे। क्लियर हुआ या नहीं ये भी बताएंगे। ओके जी, ओके, यस, चलें आगे। अब आ जाओ आगे। ये क्या कह रहा है अब, सेल अभिक्रिया निम्न होती है। सेल अभिक्रिया मतलब जब अपन ने इलेक्ट्रॉन दिया, इलेक्ट्रॉन लिया, जो भी पात्र में क्रियाएं हुई, वहां पर हमने देखा कि क्या, वहां पर हमने देखा कि जब क्रियाएं हो रही हैं तो वहां पर जड़न से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, कॉपर ले रहा है, तो इसको अपन रिप्रेजेंट कैसे करेंगे? तो रिएक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि एनोड पर ऑक्सीकरण हो रहा है, कैथोड पर अपचयन हो रहा है, जिंक कहाँ पर जाएगा और उसे किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाएगा। तो अपन उसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। कैसे? अपने बाईं तरफ इलेक्ट्रोड, सही है, एनोड था, दाईं तरफ कैथोड था और उस पर ऑक्सीकरण और अपचयन हो रहा था, जिसे हम इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बात समझ में आ गई होगी, यस और नो जल्दी बताएंगे सभी बच्चे। जिंक के पास में एस लिखा है, ये ठोस है, धातु है ना, कॉपर आयनित फॉर्म में है। जब इसने अपने में से कितने इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन किसको दे दिए, कॉपर को दे दिए, तो अपने में से दो दिया तो धनवान लोग धन का दान करते हैं, तो वहां पर चार्ज प्लस हो जाता है। वहीं ऋणी लोग इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं, राइट। किसी पर ऋण है, कर्जा है, तो वो धन लेगा ना, तभी तो ऋणी हुआ। तो इसलिए जिस पर ऋण है, ऋण चार्ज वो लेता है और धन चार्ज वो देता है। धनवान लोग धन का दान करते हैं, तो धनवान यानी प्लस, प्लस चार्ज आते ही समझ जाओ कि इसने इलेक्ट्रॉन का दान किया हुआ है। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया। तो चलते हैं अब आगे। सेल अभिक्रिया इस प्रकार से लिखने समझ में आ गई। ये क्या है, एनोड, ये क्या है, कैथोड पर आयनित फॉर्म में है। अब ये एनोड कैथोड चार्जेबल हो गया, क्लियर। चलते हैं आगे। दोनों अर्ध सेलों के विभव के अंतर को सेल का विद्युत वाहक बल कहा जाता है। विद्युत वाहक बल क्या होता है? जब कोई भी सेल जिसमें बाहर से धारा प्रवाहित नहीं हो रही है, फिर भी उनमें धारा प्रवाहित खुद से हो रही है, तो वो जो विभव उत्पन्न हुआ है उसे ही क्या कहते हैं, विद्युत वाहक बल कहा जाता है। किसी पात्र में बिना बाह्य स्रोत के यदि धारा का प्रवाह हो रहा है या इलेक्ट्रॉन का प्रवाह हो रहा है, तो वो जो विभव उत्पन्न होगा उसे विद्युत वाहक बल कहते हैं। बात समझ में आई? विद्युत वाहक बल किसे कहते हैं? जब कोई भी बाह्य स्रोत नहीं है, कोई बैटरी ऑन नहीं है, फिर भी रिएक्शन हो रही है, इसका मतलब वहां पर जो विभव है उसे आप क्या कहेंगे? विद्युत वाहक बल, जिसका मान हमेशा कितना होता है? 1.1 वोल्ट। ये मानक स्थिति है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। तो आपने सामने स्क्रीन पर किसी भी सेल का जब विद्युत वाहक बल ज्ञात किया जाता है तो एक फॉर्मूला लगता है, ई सेल बराबर ई राइट और लेफ्ट। राइट में क्या है? कैथोड, लेफ्ट में क्या है? एनोड। राइट, यस और नो, जल्दी बताओ। यहाँ पर क्या है? कैथोड, और यहाँ क्या है बच्चों? एनोड। ओके, चलते हैं आगे। कैथोड और एनोड लिख दिया। उसके बाद कैथोड पर कौन है बच्चों, जल्दी बताओ। कॉपर, कॉपर प्लस टू, हाँ या ना? यही तो था। कॉपर प्लस टू पहले क्यों लिखा? क्योंकि वहां पर आयन थे जिन्होंने इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया, फिर वो किसमें कन्वर्ट हुए? कॉपर में। याद है अभी अपन ने सेल लिया था ना, वहां पर अपन ने देखा नहीं था कि यहाँ पर छड़ है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, तो ये जिंक की छड़ में से जब इलेक्ट्रॉन आ रहे थे तो कॉपर के प्लस टू आयन क्या कर रहे थे? दो इलेक्ट्रॉन ले रहे थे और किसमें कन्वर्ट हो रहे थे? कॉपर में। तो यहाँ पर लिख दिया। पहले क्या था? सी यू प्लस टू था, अब क्या? सी यू प्लस टू से कॉपर। वैसे ही पहले जिंक था और जिंक से जिंक प्लस टू। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को। पहला जो रिएक्शन हो रही होती है वैसे ही लिखना है, यही इसका सही रिप्रेजेंटेशन है। गलत ये भी नहीं है, पर कहते हैं ना एकदम करेक्ट जो होता है, जहां कोई भी गलती निकालना संभव नहीं, तब अगर आपको कहते हैं ना 95, 98 कब आते हैं? जब गलतियां होती नहीं, तो वही चीजें सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। ओके डन, चलते हैं आगे। तो कहा कि कॉपर पर हमेशा विद्युत वाहक बल का मान, बेटा सक्रियता श्रेणी को आप जब चेक करेंगे तो इलेक्ट्रोड विभव की वैसी एक श्रेणी आती है जिसमें विभव लिखे जाते हैं, तो वहां पर वही सेम सीरीज है सक्रियता की, पर विभव लिखे गए हैं। तो विभव जब एनोड पर विभव की बात करते हैं तो वो हमेशा माइनस में लिखे जाते हैं, और कैथोड के विभव की बात करते हैं तो हमेशा वो प्लस में लिखे जाते हैं। राइट, हाँ या ना? बात समझ में आई? एनोड के विभव हमेशा किसमें होते हैं? माइनस में, क्योंकि वहां पर ऑक्सीकरण होता है, और कैथोड हमेशा प्लस में, क्योंकि वहां पर अपचयन होता है। क्लियर? चले ओके जी। तो यहाँ लिख दिया इसका मान कितना होता है कॉपर का? 0.34, 0.76, फिक्स है, याद रखना। इन दोनों को करेंगे तो इसका वैल्यू क्या आ गया? 1.1 वोल्ट। यानी कि इस बात को सिद्ध कर दिया गया है कि कोई भी सेल में अगर बाह्य परिपथ ना जोड़े फिर भी अगर धारा का प्रवाह हो रहा है तो वहां पर कितना विभव उत्पन्न है? 1.1 वोल्ट, जिसे विद्युत वाहक बल कहा जाता है। फटाफट इसका आप स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आप इसको उतार सकें। डन, चलें आगे। बिल्कुल जी बिल्कुल, चलते हैं आगे। अब आता है अपना टॉपिक क्या? डेनियल सेल का सेल आरेख। बेटा सेल आरेख क्या होता है पता है?
सेल आरेख का मतलब होता है जिंक कॉपर आप लिख रहे थे ना, उसको एक सिस्टमैटिक तरीके से रिप्रेजेंट करना सेल आरेख होता है, राइट। यानी कि आपके पास में zinc, zinc sulphate, copper sulphate और कॉपर है, एनोड और कैथोड, क्लियर। यदि सेल को बाह्य विद्युत स्रोत से जोड़ दें तो निम्न तीन परिस्थितियां संबंध प्रदर्शित करती है। सेल आरेख लिखना आ गया सभी को, हाँ या ना? नहीं आया तो मैं फिर बता रही हूँ, चलो फिर से देख लो कैसे लिखते हैं डेनियल सेल का सेल आरेख। सेल आरेख का मतलब होता है कि अपने को धातु और धातु आयन लिखना है, ठीक है। जब धातु और धातु आयन लिखते हैं तो अपन लिखते हैं कि दोनों के बीच में एक स्लैश लाइन होती है, धातु धातु आयन, ठीक है। उसके बाद क्या लिखेंगे आप, डबल लाइन, जो किसको रिप्रेजेंट करती है, लवण सेतु को, ओके, लवण सेतु को। अब लिखेंगे धातु आयन और धातु स्लैश धातु। अब क्या ध्यान, हमेशा ध्यान रखो कि एनोड हमेशा पहले और कैथोड हमेशा बाद में लिखा जाएगा। एनोड जब भी लिखा जाएगा पहले धातु फिर धातु आयन, और कैथोड जब भी लिखा जाएगा तो क्या होगा, धातु आयन पहले और उसके बाद धातु लिखा जाएगा। बात समझ में आई? सेल आरेख का मतलब होता है सेल में संपन्न होने वाली रासायनिक अभिक्रिया को सिस्टमैटिक तरीके से कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, वही सेल आरेख होता है। आरेख का मतलब यहाँ बिल्कुल भी वो नहीं है कि ग्राफ बना के दिखा दिया, नो। सिस्टमैटिक तरीके से एक रिएक्शन में एनोड और कैथोड को व्यक्त कैसे किया जाता है वो सेल आरेख होता है। अब क्लियर है? हमेशा इसी को याद रखना है, एनोड पहले बाद में कैथोड, और उन दोनों के बीच में डबल लाइन पैरेलल लाइन आएगी जो लवण सेतु को रिप्रेजेंट करती है, और स्लैश जो आता है वो धातु और धातु आयन को अलग करता है। अगर समझ में आ गई ये बात तो जल्दी से करेंगे लाइक, फटाफट चलते हैं आगे। अब दूसरा बात, सेल को यदि विद्युत बाह्य विद्युत स्रोत से जोड़ दें, ठीक है। अब बच्चों एक कंडीशन है, हमने ये बताया है ना कि रासायनिक सेल को चार्ज किया जा सकता है, राइट। तो वो कैसे? तो इन्होंने कहा कि अगर बाह्य स्रोत जोड़ दे तो क्या होगा, जरा ध्यान दो। आपके सामने मैं डायग्राम बना के आपको समझा रही हूं ताकि बात क्लियर हो जाए, ठीक है। मेरे साथ साथ आप भी बनाएंगे ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। सभी बच्चे ध्यान से मन लगाकर पढ़ते रहेंगे ताकि कोई भी डाउट ना आए।
बच्चों ध्यान से पढ़ने पर ही डाउट नहीं आता राजा, अगर अगर आप ध्यान नहीं देंगे, इधर उधर की बातों में ध्यान देंगे बेटे, तो फिर तो अपने को टॉपिक समझ में कभी नहीं आएगा कि हम क्या पढ़ रहे हैं। फिर तो हमें हर चीज हार्ड लगती है। हार्ड और इजी कुछ नहीं होता, या तो आता है या फिर नहीं आता, ये एकदम क्रिस्टल क्लियर बात है। ओके डन। तो याद रखो कि जितना आपको बात समझ में आती है उतना ही जल्दी आप उस चीज को समझने में सक्षम होंगे। तो यहाँ पर दो छड़े लगा दी भाई, यहाँ पर भी लगा दी और यहाँ पर भी लगा दी, ठीक है। इन दोनों को एक विभव मापी से जोड़ दिया, ठीक है। किससे जोड़ दिया भाई? एक विभव मापी से जोड़ दिया। विभव मापी से जोड़ने के बाद यहाँ पर एक प्रतिरोध भी है, ठीक है। और यहाँ पर क्या जोड़ दिया? यहाँ पर जोड़ दी एक बाह्य विद्युत वाहक बल, यहाँ माइनस यहाँ प्लस। सिमिलरली यहाँ पर अपन एक विभव मापी जोड़ दी और यहाँ पर अपन एक प्रतिरोध जोड़ दिया और ये रहा आपका विभव, ठीक है जी। ध्यान देना भाई बच्चों, विभव मापी जुड़ी हुई है, ये आपका प्रतिरोध और ये रही आपकी बैटरी, ठीक है। बात समझ में आ गई है तो जल्दी से आप कमेंट में लिखेंगे यस मैम, जल्दी से जल्दी फटाफट, ताकि बातें क्लियर हो जाए, ठीक है बच्चों। ओके जी ओके, चले पहली कंडीशन, तीन कंडीशन में क्या, आपके बाह्य विद्युत वाहक बल का मान, यहां लिख देती हूं, बाह्य विद्युत वाहक बल का मान कम है 1.1 वोल्ट से, तो क्या होगा? एनोड से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और कैथोड की ओर जाएंगे और धारा कैथोड से एनोड की ओर जाएगी, राइट। इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड, धारा किस तरफ? कैथोड से एनोड की ओर। डन, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ही इलेक्ट्रॉन इस तरफ आएंगे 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 तो एक समय आएगा जब क्या होगा, जब बाह्य विद्युत वाहक बल क्या होगा बच्चों? इक्वल टू 1.1 वोल्ट। तो धारा का प्रवाह जीरो, कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी, क्योंकि जितना प्लस उतना माइनस, दोनों में आवेश इक्वल है, न्यूट्रल फॉर्म में है सेल, कोई धारा का प्रवाह दिखाई नहीं देगा। थर्ड, जब क्या हुआ, यहां से इलेक्ट्रॉन जाते जाते यहां स्थितियां बढ़ गई और अब बाह्य विद्युत वाहक बल का मान ज्यादा हो गया 1.1 वोल्ट से, तो इलेक्ट्रॉन जाने लगे कैथोड से एनोड, धारा आने लगी एनोड से कैथोड। ये क्या है मैडम, कब लगे थे एनोड से कैथोड, ये क्या बता रहे हैं? कुछ नहीं, जरा ध्यान दो। जब आप बाह्य विद्युत वाहक बल का मान कम बता रहे थे तो इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड, रासायनिक सेल यही होता है, एनोड पर माइनस और कैथोड पर प्लस होता है, लेकिन जैसे ही बाह्य विद्युत वाहक बल का मान बढ़ाया तो एनोड पर प्लस और कैथोड पर क्या आ गया बच्चों, माइनस, और रासायनिक सेल किसमें बदल गया, विद्युत अपघटनी सेल में, राइट। यानी ये क्या हो गई, रिवर्स रिएक्शन हो गई, यानी कि जो सेल रासायनिक था उसे हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया, विद्युत अपघटनी सेल में। बात समझ में आई, तीनों कंडीशन समझ में आई। इसका मैं एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको देती हूँ, जरा गौर से सुनना। अपन सबके घर में आजकल इन्वर्टर तो लगे हुए ही हैं, है ना। आजकल हम सबके घर में बहुत सुविधाएं हो गई है भाई, लगाए हैं ना कि लाइट जाती तो हमें पता भी नहीं चलता कि लाइट चली गई। ऐसा क्या होता है, आपके घर में ये विद्युत रासायनिक सेल की बैटरी रखी गई है और वहां उसके साथ इन्वर्टर लगा गया है ना, इन्वर्ट यानी कि चेंज करने वाला, धारा को चेंज करने वाला इन्वर्टर लगा गया है, ठीक है। उसमें हमने क्या किया है, आज घर पे ये क्लास देखने के बाद जरूर चेक करना, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। आपके घर का बिजली बोर्ड जो लगाया गया है, वहां पर बोर्ड लगाया हुआ है ना, वहां पर जो वायरिंग की गई है उसमें से एक वायर इन्वर्टर की तरफ दिया गया है और वहां से जब जब धारा प्रवाहित होती है तो इन्वर्टर में वो कन्वर्ट होती है कौन सी ऊर्जा, विद्युत, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ही तो आ रहे हैं धारा से, वो इलेक्ट्रॉन कन्वर्ट हो जाते हैं किसमें, रासायनिक ऊर्जा में, और आपके घर में रखी गई बैटरी चार्ज होती रहती है और रासायनिक ऊर्जा के रूप में वो संचित होते रहते हैं, ठीक। ये तो पहली डायरेक्शन थी रासायनिक ऊर्जा वाली, ठीक है। धीरे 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 क्या हुआ, चार्ज हो गई, अब गई लाइट टक। अब क्या होगा, अंधेरा हो गया, but within one second light आ गई, रूम में वापस बत्ती जल गई। ये क्या हुआ? विद इन वन सेकेंड आपका इन्वर्टर क्या करता है, घर में रखी गई बैटरी ने जो रासायनिक ऊर्जा अब तक संचित की थी उसको वो इन्वर्टर कन्वर्ट करता है किसमें, विद्युत ऊर्जा में, और हमारे घर में वो क्या हो जाती है, पूरे वायरिंग के थ्रू सप्लाई हो जाती है और पूरे घर में रोशनी हो जाती है और अंधेरा गायब हो जाता है। बात समझ में आई? इस प्रकार आपके घर में रासायनिक सेल विद्युत अपघटनी सेल में और विद्युत अपघटनी सेल रासायनिक सेल में बार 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 कन्वर्ट होते रहते हैं। शायद बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को। क्लियर? चलें आगे। हाँ जी हाँ बिल्कुल चलते हैं अगला टॉपिक। अभी देखो तो ये कंडीशंस वो लिखी गई हैं जो हमें पता है। ई बाह्य की मात्रा कम है, अभी बाह्य विद्युत बल कम है तो इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की ओर, और ये Zn से दो इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं, फिर बराबर होता है तो कोई भी अभिक्रिया नहीं होती है। जब ज्यादा होता है तो इलेक्ट्रॉन जिंक की छड़ की ओर वापस आने लगते हैं और अभिक्रिया विपरीत हो जाती है। तो वहां पर Zn plus two plus copper zinc is equal to C U plus two. बात समझ में आ गई? तो फटाफट उतारेंगे, चलते हैं आगे। अब आता है सेल आरेख, जिसे मैंने बताया था अभी, समझाया था, वही चीज यहाँ पर वो थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देते हैं ताकि आपको बातें क्लियर हो जाए। सेल आरेख, सेल को किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। गैल्वेनिक सेल को छोटे रूप में व्यक्त किया जाता है तो उसे हम सेल आरेख कहते हैं। पहला पॉइंट, सेल आरेख में एनोड बाईं तरफ और कैथोड हमेशा दाईं तरफ लिखा जाता है। राइट, यस और नो, फटाफट कमेंट में लिखेंगे। सेकंड, लिखते समय धातु हमेशा पहले तथा लवण के विलयन को बाद में लिखा जाता है। उनके बीच एक खड़ी रेखा खींचते हैं, जिसे डेनियल सेल के लिए हम निम्न प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Zn, ZnSO4 anode के लिए, राइट। सेकंड, कैथोड को लिखते समय विलयन को पहले और धातु की छड़ को बाद में, याद है हाँ या ना? Cu plus लिखते हैं ना अपन, तो पहले विलयन फिर धातु, ओके, इस तरह से लिखा जाता है। बात समझ में आ गई होगी। कैथोड व एनोड के मध्य दो समांतर रेखाएं होती है जो लवण सेतु को व्यक्त करती है। बनाते समय धातु और विलयन की भौतिक अवस्था को छोटे कोष्टक में लिखा जाता है। एक्वस विलयन नाम सुना है ना, जलीय विलयन, किसी ठोस और द्रव्य का विलयन एक्वस सॉल्यूशन या जलीय विलयन कहलाता है। सेल आरेख बनाते समय विलयन की सांद्रता को छोटे कोष्टक में बंद करके लिखना चाहिए, यानी इसकी सांद्रता कितनी है। अगर आप इसमें विलयन है तो वहां सांद्रता होगी, सांद्रता 0.1 m यानी मोलरता में व्यक्त कर देते हैं, 0.1 m लिख दिया जाता है, जैसे आपके सामने यहाँ पर दिख ही रहा है 1 m 1 m, और धातु का हमेशा मान एक ही होता है, इसलिए उसकी सांद्रता को व्यक्त नहीं किया जाता क्योंकि वो ठोस अवस्था में होती है। क्लियर? अगर आप ध्यान से पूरा वीडियो में मेरे साथ रहेंगे, पूरे टाइम बात को सुनेंगे, तो एक ऐसा शब्द नहीं जो आपको समझ में नहीं आ सकता है। तो बस शर्त इतनी कि आप लास्ट तक जुड़े रहें। ओके, चलते हैं आगे। अगला है इलेक्ट्रोड विभव। बच्चों, इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है? कुछ नहीं, हम जो पात्र लेते हैं, अपन ने वहां दो पात्र लिए थे ना, अब मैं एक ही पात्र की बात कर रही हूँ। इलेक्ट्रोड विभव is a very important point या परिभाषा यूं कहूं तो, एक पात्र में छड़ और उस विलयन के मध्य जब इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान होता है तो जो विभव में अंतर आता है उसे ही कहते हैं हम इलेक्ट्रोड विभव। क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोड विभव। वहीं पर यदि दोनों पात्र में दोनों छड़ों के मध्य, दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य विभव में अंतर उत्पन्न होता है तो उसे अपन कहते हैं विभवांतर। बात समझ आ रही है? नहीं आ रही है ना? तो मैं लिखती हूँ, यहाँ पर एक डायग्राम बना रही हूँ। ये छड़, ये सॉल्यूशन, ये छड़, ये सॉल्यूशन, ठीक है, ठीक है, माइनस ये प्लस। इस सॉल्यूशन में Zn plus two और यहाँ पर Zn, कलर चेंज कर लेते हैं वरना कहोगे कि मैम समझ ही नहीं आता है, एक ही एक कलर यूज कर लेती हैं आप तो। C U plus two ना C U, okay done. Zn और Zn plus two या यूं कहूं ZnSO4, Zn और ZnSO4 के मध्य जब विभव में अंतर उत्पन्न होता है तो उसे हम इलेक्ट्रोड विभव, और Zn और Cu के बीच में यदि विभव में अंतर उत्पन्न होता है बच्चों तो उसे हम विभवांतर कहते हैं। क्या कहते हैं? विभवांतर कहते हैं। वहीं पर यदि आपके दोनों छड़ों के मध्य विभव में अंतर आ रहा है लेकिन आपने कोई धारा का प्रवाह नहीं किया है, तो इस विभवांतर को विद्युत वाहक बल कहा जाता है। बात समझ में आई? ये फिजिकल Chemistry है भाई, जो Physics में तुम पढ़ते हो आज Chemistry में भी हम पढ़ा रहे हैं, तो अच्छे समझने की कोशिश करो, बड़े इजी टॉपिक्स हैं, जल्दी ही क्लियर हो जाते हैं। बात समझ में आ गई होगी। डन। तो थोड़ी परिभाषाओं की ओर बढ़ जाए, थोड़ा थ्योरी को भी पढ़ लें, प्रैक्टिकली तो आपको समझा ही दिया है। इलेक्ट्रोड को उसके आयनों के विलयन में डाला जाता है तो धातु पर विलयन की तुलना में धनात्मक या ऋणात्मक आवेश आ जाता है, जिसके कारण धातु और विलयन के मध्य एक विभवांतर उत्पन्न होता है। ये धातु और विलयन, धातु और विलयन के मध्य जो विभवांतर उत्पन्न होता है उसे इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। वहीं पर धातु धातु के मध्य या इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड के मध्य, तो उसे हम क्या कहते हैं? विभवांतर, केवल विभवांतर कहते हैं। जब एक कॉपर की छड़ को किसी भी विलयन में रखा जाए तो कॉपर प्लस टू आयन बनता है, धनावेश आ जाता है। इसके कारण विलयन और कॉपर की छड़ के मध्य विभवांतर उत्पन्न होता है, जिसे कॉपर की छड़ का इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। जहां तक मेरा विश्वास है आप बच्चों पर, थ्योरी की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि डायग्राम बहुत कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। किसी भी क्या सेल में उपस्थित छड़ और विलयन के मध्य उपस्थित विभव का अंतर क्या कहलाता है? इलेक्ट्रोड विभव कहलाता है। डन। फटाफट उतारेंगे जितनी जल्दी से देखें इसको, चलते हैं आगे। जब किसी धातु को उसके धातु आयन के मध्य के विलयन में डुबोया जाता है तो या तो धातु की छड़ का अपचयन हो जाता है या ऑक्सीकरण हो जाता है, अथवा कभी-कभी कोई परिवर्तन होता ही नहीं है। राइट? कैसे नहीं होता परिवर्तन, क्यों नहीं होता, जरा ध्यान से देखो। आपने पात्र लिए, ठीक है, छड़ लगा दी, ये हो गया, ठीक, और यहाँ पर ये सॉल्यूशन ZnSO4 का और ये जिंक, कोई दिक्कत ना जी ना होनी भी नहीं चाहिए। ध्यान दो, अगर जिंक और CuSO4 के मध्य विभव में अंतर आ गया तो वो इलेक्ट्रोड विभव हो गया, ठीक है। अब किसी धातु ने इलेक्ट्रॉन दिए, किसमें? सॉल्यूशन में, राइट। यानी कि इस विलयन में कोई धातु है M और इस छड़ ने उसमें इलेक्ट्रॉन डाल दिए, या यूं कहूं यहां पर धातु M है जिसने इलेक्ट्रॉन दान किया और क्या बन गई खुद M प्लस। हाँ या ना, यस और नो, जल्दी बताओ। धातु थी, धातु ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन दान किया और चार्जेबल हो गई, धातु आयन बन गई। सेकंड, धातु आयन था किसी सॉल्यूशन में, उसने इलेक्ट्रॉन लिया और धातु में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। या यूं कह दूं कि पात्र में धातु आयन जब धातु से टकराया तो उससे इलेक्ट्रॉन उसने ले लिया, राइट, तो ये बन गया धातु आयन बन गया। और इस कंडीशन में कहूं कि पात्र में धातु आयन और छड़ धातु से टकराया तो क्या हुआ, जब टकराया तो वहां पर इस धातु ने इलेक्ट्रॉन इसको दिए तो इस धातु का क्या हो गया, आयन बन गया, हाँ या ना। और ये धातु किसमें, धातु आयन किसमें कन्वर्ट हो गई, धातु में कन्वर्ट हो गई। क्लियर हो गई बात, समझ में तो आ गई, कोई दिक्कत है ही नहीं। तो कहा कि जब कोई धातु धातु आयन में बदलती है तो उस धातु का क्या हो जाता है, ऑक्सीकरण। इलेक्ट्रॉन का दान ऑक्सीकरण होता है बेटे, हमेशा। ऑक्सीजन गैस जीवन दायिनी गैस है जो लोगों को जीवन प्रदान कर रही है, यानी दान कर रही है। तो ऑक्सीकरण हमेशा कौन, जो इलेक्ट्रॉन का दान करे। वहीं पर यदि कोई इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है तो बेटा अपोजिट में क्या हो जाएगा, अपचयन। यस और नो, जल्द इस कमेंट में लिखेंगे यस मैम, फटाफट इस बात को उतारेंगे। शायद मेरे हिसाब से बात क्लियर हो गई है। डन, ओके जी, ओके, चलते हैं आगे, फटाफट देखते हैं अब ये क्या कह रहा है, समझ में आ गई बात, ओके चलते हैं आगे। माना एक धातु M है जिसे M प्लस धातु आयन में विलयन में डुबाया जाता है, तो तीन स्थितियां संभव है। पहली, धातु आयन धातु की छड़ से टकराता है, वापस लौट आता है, उसने ना लिया ना दिया, कुछ नहीं किया। कहते हैं ना कभी कोई कार्य होता है और हमें करना नहीं तो हम जाकर के देख के आ जाते हैं, हमें ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है तो वहां कोई क्रिया होगी ही नहीं, वो कोई परिवर्तन नहीं। सेकंड, दूसरी स्थिति में धातु आयन धातु की छड़ से टकराया और अन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके धातु परमाणु में बदल जाता है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन धातु की छड़ द्वारा त्यागे जा रहे हैं तो विलयन में उपस्थित धातु आयन ग्रहण कर रहा है और उस स्थिति में क्या हो जाता है, अपचयन हो जाता है और उत्पन्न विभव विभव उत्पन्न हुआ तो क्या हुआ? अपचयन विभव कहलाता। डन, ओके जी, ओके। चलते हैं आगे। अब आता है अपना अगला टॉपिक। तीसरी स्थिति में धातु आयन एम धातु की सर से टकराता है, एन इलेक्ट्रॉन दान करता है और दान करने के बाद क्या कर लेता है, एम पॉजिटिव में आ जाता है। अगर इसने दान किया है तो यहाँ हो गया क्या बच्चों, ऑक्सीकरण हो गया, उत्पन्न विभव ऑक्सीकरण विभव। क्लियर जी, clear? Yes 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 yes. तो ये था अपना अपचयन और ऑक्सीकरण विभव। तो बात समझ में आ गई। ऑक्सीकरण कब? जब धातु इलेक्ट्रॉन दान करे, जब धातु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करे तो अपचयन, राइट। तो चलते हैं आगे, फटाफट देखते हैं ऑक्सीकरण अपचयन की प्रक्रियाओं में दोनों में इलेक्ट्रोड विभव में चेंज आ जाता है, जिसे अपन क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। चलें आगे, ये तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तो बात समझ में आई हुई है आपको, क्लियर भी है टॉपिक कि आपको क्या पढ़ना है, क्लियर है? अच्छा पढ़ देती हूँ, ठीक है ठीक है ठीक है, चलो पढ़ लेते हैं। ऑक्सीकरण और अपचयन की प्रक्रियाओं में धातु परमाणु और धातु धनायनों के मध्य साम्य स्थापित हो जाता है। धातु चढ़ और धातु आयनों के मध्य आवेशों का पृथक्करण हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप दोनों के मध्य विभवांतर उत्पन्न हो जाता है और विलयन के मध्य उत्पन्न विभवांतर इलेक्ट्रोड विभव कहलाता है। अच्छा, क्या नया था? कुछ नहीं ना, इसीलिए मैं कहती हूँ अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो सब कुछ क्लियर है। चलते हैं आगे। पहला है ऑक्सीकरण विभव। जल्दी से कमेंट में बताओ कि ऑक्सीकरण विभव क्या होता है, जल्दी लिखो जल्दी, अभी बताया था ना क्या होता है। जब धातु से इलेक्ट्रॉन दान हो जाते हैं तो वो ऑक्सीकरण विभव हो जाता है। इलेक्ट्रॉन त्याग करने की प्रवृत्ति रखता है तो इलेक्ट्रोड का विलयन में इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति का मापन ऑक्सीकरण विभव होता है। दूसरा है अपचयन विभव। अपचयन विभव क्या है भाई? जब इलेक्ट्रॉन दान होता है तो ऑक्सीकरण, तो ग्रहण होता है तो अपचयन होता है। बात समझ में आ गई? यस और नो जल्दी बताएंगे, फटाफट ऑक्सीकरण अपचयन को लिखेंगे। क्लियर हो गई बात? सबसे पहले बच्चों अपने पास क्या है, हेडिंग डाली हुई, मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है। मानक शब्द का अर्थ होता है जो कंडीशन ऐसी हो जिसे कहीं भी बदला नहीं जा सकता, स्टैंडर्ड होती है, वो बदल नहीं सकते हैं, फिक्स है। अगर उस पर कोई भी वस्तु कार्य करती है तो वो मानक होती है। जैसे अपन कई बार ऐसे बोलते हैं ना कि ये बच्चा आदर्श है, स्टैंडर्ड है। क्यों है? क्योंकि इसने सारी वो कंडीशंस फुलफिल की हुई है जो कि विद्यालय चाहता है, राइट। वैसे ही मानक शब्द यदि किसी के आगे जुड़ जाता है तो उसका अर्थ होता है कि वो कंडीशंस को फॉलो कर रहा है जो नेसेसरी होती है, राइट। तो कहा कि मानक इलेक्ट्रोड विभव। अब इलेक्ट्रोड मानक शब्द का अर्थ समझ में आया, जो पर्टिकुलर कंडीशंस को फॉलो करता है। वहीं इलेक्ट्रोड विभव, वो तो आपको पता ही है बच्चों कि इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है, जरा ध्यान देंगे। अपन ने कल पढ़ा था कि एक पात्र है जिसके अंदर सॉल्यूशन भरा हुआ है और एक छड़ है। छड़ अपन कह दे बेटा जिंक की है और ये जो सॉल्यूशन है वो Z N S O four का है। यहाँ तक किसी को डाउट नहीं है क्योंकि कल हम बात करके आए हैं। अगर एक ही पात्र हो, एक सॉल्यूशन हो और एक धातु की छड़ हो और उनमें इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान हो, इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान हो, तो उस दौरान जो विभव इनमें उत्पन्न होगा उसे हम क्या कहेंगे बच्चों? इलेक्ट्रोड विभव, राइट। लेकिन जब ये इलेक्ट्रोड विभव उत्पन्न हो रहा है या हम उसे ज्ञात कर रहे हैं तो वो परिस्थितियां कौन सी होगी, वो कौन सी कंडीशन में अपन प्राप्त कर रहे हैं। अगर वो कंडीशन ये हो, जैसे ये सॉल्यूशन जो है उसकी सांद्रता सांद्रता वन एम हो, साथ ही उस पर दाब वन एटीएम हो और उसके साथ ही इसका ताप जो है उस समय जब आप विभव ज्ञात कर रहे हैं दो सौ अट्ठानवे केल्विन हो, 298। अगर इन परिस्थितियों में हम विभव ज्ञात कर रहे हैं या यूं कहूं इलेक्ट्रॉन विभव ज्ञात कर रहे हैं तो वो इलेक्ट्रोड विभव क्या कहलाएगा बच्चों? मानक इलेक्ट्रोड विभव, राइट। बात समझ में आ गई होगी। तो हम सोचते हैं कि क्या ऐसा कोई संभव है? जनरली हम यही कहते हैं ना कि आदर्श जैसी चीजें नहीं होती तो मानक जैसी भी होती है क्या? हाँ होती है। जब आदर्श हो सकते हैं तो मानक भी होते ही हैं। कई ऐसे सॉल्यूशंस होते हैं जो उसी ताप, दाब और सांद्रता पर कार्य करते हैं और उनमें जो विभव होता है उसका मान भी हमेशा ज्ञात होता है। तो कहा कि अगर हम मानक इलेक्ट्रोड विभव को लें तो कौन सा इलेक्ट्रोड जो होगा वो सबसे बेस्ट होगा? तो वैज्ञानिकों ने रिसर्च करके एक इलेक्ट्रोड बताया जो था हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, जिसे मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहा। क्यों? क्योंकि वह उन परिस्थितियों में विभव उत्पन्न कर रहा था और विभव में जो उत्पन्न हुआ मान था वो था zero volt, zero point zero volt. तो ये हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड जो है कैसा होता है, किस तरह तैयार किया जाता है, इसको हम आगे चर्चा में लेंगे। तो फटाफट इसको आप उतारेंगे और फिर बढ़ते हैं हम आगे। डन।
अब आया मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। बात तो समझ में आ गई, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड विभव से हम कहाँ आ गए बेटा, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्यों आए हैं वो पता चल गया है। कैसे बना हुआ होता है, आपको स्क्रीन पर एक तस्वीर नजर आ रही है, डायग्राम बना दिखाई दे रहा है ना, बिल्कुल दिखाई दे रहा है जी। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बेटा एक पात्र रखा गया है जिसके अंदर एक सॉल्यूशन भरा हुआ है जिसका कंसंट्रेशन वन मोलर है और वो सॉल्यूशन है आपका HCl का भी हो सकता है, सांद्र HCl या यूं कहूं कंसंट्रेट H2SO4 का भी हो सकता है, राइट। जैसे ही ये सॉल्यूशन बनाया और इसके अंदर एक क्या कर दी, एक कांच की नली रख दी, जिसके अंदर क्या रखा बेटा, कांच की नली के अंदर एक धातु की, प्लेटिनम की जो धातु है ये रही, इसको लगाया और इस प्लेटिनम की धातु के नीचे ही प्लेटिनम की परत या यूं कहूं कि प्लेट लगा दी, लगा दी और उसके ऊपर ब्लैक कलर लेपित कर दिया ताकि वो रिएक्शन फटाफट कर सके। ठीक है, लिखा गया भी है प्लेटिनम ब्लैक लेपित प्लेट, क्लियर। उसके बाद यहाँ पर जो उस समय टेम्परेचर यूज हो रहा था वो टेम्परेचर था 298 और साथ ही यहाँ पर जो दाब हो रहा था वो वायुमंडलीय दाब, राइट, जिसका मान क्या होता है 0.013, राइट, और वो बार के बराबर होता है या 1 एटीएम के बराबर होता है। इसे अपन 1 एटीएम लिख सकते हैं, 1 एटीएम, ओके। अब क्या कर रहे हैं, अब हम क्या करते हैं, जरा ध्यान दो। अब यदि हम हाइड्रोजन गैस इसके ऊपर प्रवाहित करते हैं, किसके ऊपर, प्लेटिनम धातु की छड़ पर, जो कहां जाकर गिर रही है, इस प्लेट पर गिर रही है। जैसे ही वो इसके ऊपर गिरती है तो वहां पर धातु में से आयन रिलीज भी होते हैं और धातु आयन ग्रहण भी कर रही है, यानी दोनों क्रियाएं नजर आ रही है। या यूं कह दूं कि इसके ऊपर दो क्रियाएं नजर आती हैं, ऑक्सीकरण भी होता है और बच्चों क्या होता है, अपचयन भी होता है। बात समझ में आई? ऑक्सीकरण भी हो रहा है और अपचयन भी हो रहा है, इसलिए इसका मान भी ज्ञात है। एक इलेक्ट्रोड विभव की सारणी दी गई है जिसे मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भेज दूंगी, आप वहां जाकर उसे ले सकते हैं। तो वहां पर देखा गया कि हाइड्रोजन जो है वो उसका मानक इलेक्ट्रोड विभव जो होता है वो कितना होता है बेटा? हमेशा 0.0 वोल्ट होता है, जो कि क्या है? ज्ञात है। क्या है बच्चों? हमें ज्ञात है। क्लियर? बात समझ में आ गई? अब कोई दिक्कत नहीं है, सभी को पता चल गया। तो हम इसकी थ्योरी को एक बार देख लेते हैं, इसकी मैकेनिज्म कैसे है या बनावट कैसे बताई गई, जरा ध्यान देंगे। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड जिसे S H E standard hydrogen electrode कहा गया है। प्लेटिनम की इसके अंदर छड़ होती है जिसके एक सिरे पर पीटी की पन्नी लगी होती है, या कहूँ प्लेट, पीटी की प्लेटिनम ब्लैक का लेपन चढ़ाया हुआ होता है। इसमें एक अम एच सी एल सॉल्यूशन मैंने बता दिया है बेटा, उसमें उसको डुबो देते हैं और वायुमंडलीय दाब पर या ताप कहें तो 25 डिग्री या 298 केल्विन ताप पर हाइड्रोजन गैस प्रवाहित करते हैं। जैसे ही प्रवाहित करोगे तो यहाँ पर ऑक्सीकरण विभव और अपचयन विभव ज्ञात किया हुआ या फिर यूं कहें ज्ञात होता है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। हाइड्रोजन मानक क्यों कहा गया? क्योंकि यह कौन सी परिस्थितियों में कार्य कर रहा है? स्टैंडर्ड परिस्थितियों में, जिसमें दो सौ अट्ठानवे केल्विन ताप था और कितना दाब, एक एटीएम दाब था और साथ ही सांद्रता कितनी थी, वन मोलर थी। क्लियर जी? बात समझ में आ गई मेरे बच्चों? तो फटाफट लाइक कर दें, जल्दी से कमेंट में लिख दें यस मैम। डन। चलते हैं आगे। अब अपना अगला, अब अपन इसके बाद में अपन ये देखेंगे कि अपन यहाँ पर हाइड्रोजन का मानक ऑक्सीकरण विभव और मानक अपचयन विभव के मान हमेशा क्या होते हैं, शून्य। ये आपको पता है, पता है ना बच्चों? बिल्कुल अपने को पता है ये बात कि शून्य विभव कब होता है, राइट। अब चलते हैं आगे। यहाँ पर ये दिखाया जा रहा है कि कोई भी हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है जिसे आपने मानक माना है, तो वो जब मानक माना जाता है तो इसका मतलब वो ऑक्सीकरण अपचयन विभव उत्पन्न कर रहा है। इसका मतलब वो उत्पन्न करते समय एनोड और कैथोड दोनों की तरह कार्य कर सकता है। तो एनोड और कैथोड दोनों की तरह जब वो कार्य कर रहा है तो हम उसे किस किस तरीके से लिख सकते हैं, राइट। कैसे लिख सकते हैं जरा ध्यान देंगे। आपको पता है कल आपने एक सेल आरेख लिखा था, याद है? बिल्कुल याद है। सेल आरेख लिखा था, याद है? अगर याद नहीं है तो जरा सा रिकॉल करके देख लें। हमने जब सेल आरेख लिखा बेटे तो हमने देखा कि अपन लिखेंगे ई सेल या फिर यूं कहें कि धातु। चलो जी यहाँ थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर अपन लिख देते हैं क्या, सेल आरेख में अपन लिखते हैं बेटे, यहाँ लिखते हैं हम धातु, धातु आयन, आयन जो किसकी तरह काम करता है बेटे? वो काम करता है एनोड की तरह। फिर डबल लाइन जो लवण सेतु की तरह। मैं केवल एक फटाफट एक रिकॉल दे रही हूं, आप कमेंट में मुझे लिखें सेल आरेख कैसे लिखा जाता है। और फिर राजा बच्चों धातु आयन स्लैश धातु। क्लियर बच्चों, बात समझ में आ गई होगी, हाँ ना बेटा? बिल्कुल आनी भी चाहिए क्योंकि हमने कल इन पर डिस्कस किया था। डन। आगे ये बात तो क्लियर हो गई बेटा। तो हम सेल आरेख के रूप में अगर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को रिप्रेजेंट करते हैं तो कैसे, थोड़ा ध्यान देंगे। आपको सबसे पहले रिएक्शन लिखनी है जो कहां पर हो रही है, एनोड पर हो रही है और कैथोड पर हो रही है। तो बेटा धातु जब हाइड्रोजन जो है वो आयनित फॉर्म में होता है तो इस प्रकार, और आयन से जब वो धातु में कन्वर्ट होता है तो इस प्रकार, और इन्हें हम ई सेल के रूप में इस प्रकार लिख सकते हैं, राइट। किस प्रकार? ई, इसको आप देख सकते हैं अगर आप ध्यान से देखें, E one and half H two slash H plus. बेटा हमेशा इसके साथ प्लेटिन प्लेटिनम जरूर लिख दे। क्यों लिखना है? क्योंकि बेटा जब तक आप प्लेटिनम नहीं लिखेंगे, क्योंकि हाइड्रोजन तो गैस है, वो तो तुरंत उड़ जाएगी, लेकिन अगर धातु के साथ उसको जोड़ा गया इसका मतलब वो स्थिर रहेगी, वहां पर रिएक्शन करेगी। ओके, ध्यान से सुनो, सभी बातों के आंसर्स आपको वीडियो में ही मिल जाएंगे, पर उसके लिए शर्त है कि आप ध्यान से मेरे साथ लगातार जुड़े रहें और इधर उधर की बातें नहीं करके केवल टॉपिक पर ध्यान दें। ओके, चले बेटा, अच्छी बात है कि आप सब बहुत अच्छे से ध्यान दे रहे हैं। बच्चे कह रहे हैं कि मैम हम आपके साथ जुड़े हुए हैं। वेरी गुड, अगर आप जुड़े हुए हैं तो आप बहुत अच्छा 95 प्लस गारंटेड क्लियर करेंगे। ओके, तो स्टैंडर्ड सेल का आरेख एनोड के लिए क्या होगा बेटे? एनोड में क्या लिखते हैं? पहले धातु फिर धातु का सॉल्यूशन लिखा है। ओके, विलयन है ना, तो धातु आयन ही होता है ये। ओके, आप लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, धातु आयन भी चलता है क्योंकि लेकिन आयन के रूप में वो स्टेबल नहीं है, इसलिए इसने कंसंट्रेट फॉर्म में HCl लिख दिया। वहीं पर धातु और यहाँ पर क्या लिख दिया इसने, स्लैश PT, यानी कि सॉल्यूशन यदि आप लिख रहे हैं HCl, ये HCl है। ओके, बात समझ में आ गई। HCl slash H2, HCl क्यों लिखा है बेटा? क्योंकि पहले धातु आयन होगा और उसके बाद में क्या होगा बेटे, धातु।
ओके जी, ओके, यस, क्लियर हो गई बात, समझ में भी आ गई है तो फटाफट उतारेंगे बात अगर समझ में आ गई होगी। एनोड और कैथोड में लिखना आ गया धातु को, कैथोड के फॉर्म में लिखेंगे तो पहले क्या लिखेंगे, आयन फॉर्म में, फिर सॉल्यूशन। सॉल्यूशन इसलिए लिखा जा रहा है अगर नहीं बात समझ में आ रही है, HCl लिख कर के H2 लिखा है। HCl इसलिए लिखा है क्योंकि H प्लस जब आप लिखते हैं तो वो जो है स्टेबल नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर सॉल्यूशन लिखाया गया है और सॉल्यूशन जो है वो H जो है इसी में से निकल रहा है, इसलिए इसे अपन धातु आयन कहते हैं। और ये है क्या है, धातु, धातु आयन है तो ये कैथोड के रूप में है। किस रूप में है बच्चों, कैथोड के रूप में है। क्लियर, ओके डन। अब तो कोई दिक्कत नहीं किसी को भी, तो उतार लिया फटाफट, चलते हैं आगे। ये तो क्या है आपका हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को अपन किस प्रकार रिप्रेजेंट कर सकते हैं और उसकी वैल्यू हमेशा याद रखना कितनी होती है, 0.0 वोल्ट। क्लियर, चले आगे। अब आता है अगला टॉपिक, धातु का मानक इलेक्ट्रोड विभव। क्या कहना चाह रहा है, आपने क्या पढ़ाया शुरू मैंने कहां से किया था, मानक इलेक्ट्रोड विभव से बता दिया। किसको लेते हैं, हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन को जब ले लिया तो अपने पास कोई धातु है जिसका मुझे मानक इलेक्ट्रोड विभव, एक बात और, जिसके साथ भी मानक शब्द जुड़ जाता है और इलेक्ट्रोड विभव को तो अपन ई से लिखते ही हैं, लेकिन जब मानक जुड़ जाता है तो लग जाता है नोड। ध्यान देना, ठीक है, ई नोड क्यों लिखा है, मानक के लिए। और केवल इलेक्ट्रोड विभव हो तो दोनों को मिला दिया तब तो ये, और केवल इलेक्ट्रोड विभव हो तो केवल ई। डन, बात समझ में आई। तो ये कह रहा है कि कोई भी धातु है उसका अपने को मानक इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करना, यानी अपने को कोई भी धातु मेटल है उसका इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करना है तो क्या करेंगे। तो हमेशा आपको एक बात तो पता है क्या, कि जब हम धातु का इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करेंगे तो अपने पास एक तो धातु इस सॉल्यूशन में होगी और दूसरी इस प्रकार होगी, ठीक है, दो तो चाहिए, सेल तो चाहिए, और इनको यूं जोड़ दिया। बेटा इसका ज्ञात करना है, सोचो एम है, ये अज्ञात है, तो फिर दूसरे वाला क्या होना चाहिए, ज्ञात होना चाहिए ना, बोलो हाँ या ना। जैसे आपको कह दिया जाए कि एक रिएक्शन है या यूं कहो एक फॉर्मूला है, है ना, x प्लस वाई, तो इसमें x की वैल्यू ज्ञात करनी है, है ना। X प्लस वाई दिया गया है तो x की वैल्यू ज्ञात करनी, कैसे ज्ञात करोगे? पहले y की तो पता हो, तो इसकी ज्ञात होगी तभी तो ये ज्ञात होगा। वैसे ही ये अज्ञात है तो इसको ज्ञात में लेना पड़ेगा, दूसरा वाला ज्ञात लेना पड़ेगा। तो आपके पास क्या कोई ज्ञात इलेक्ट्रोड विभव है? है? बताओ जल्दी, है क्या? यस है, और वो कौन सा है? हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव, एस एच ई, हाइड्रोजन का मानक इलेक्ट्रोड विभव, जिसका विभव हमें ज्ञात है और उसका मान होता है 0.0 वोल्ट। तो क्या हम इससे इसको ज्ञात कर सकते हैं? यस, हम इसको ज्ञात कर सकते हैं। बात समझ में आई? ये टॉपिक क्लियर हुआ कि मानक इलेक्ट्रोड विभव कैसे ज्ञात करेंगे? हुआ क्लियर? फटाफट उतारेंगे जल्दी से जल्दी ताकि आपको बात समझ में आ जाए। डन, चलें आगे। तो अब चलते हैं अपन आगे। मानक इलेक्ट्रोड विभव, वही मानक शब्द का अर्थ तो अपने ने बताया, जो मानक परिस्थितियों में संपन्न होता है, जो विभव मानक परिस्थितियों में ज्ञात होता है, उसे अपन क्या कहते हैं? मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। इसे विभव मापी की सहायता से सेल का मानक विद्युत वाहक बल ई एम एफ ज्ञात किया जाता है, शॉर्ट में ई एम एफ, राइट। क्या होता है? इलेक्ट्रोड मोशन फोर्स हो गया, इलेक्ट विद्युत वाहक बल ई एम एफ। ओके डन, जल्दी से चलते हैं अपन आगे। अब आपके सामने एक डायग्राम नजर आ रहा है, आ रहा है ना? अभी मैंने जैसे समझाया कि आपके पास में क्या है भाई, एक तो क्या है मेटल की है और एक ये तो क्या है अज्ञात है। बोलो है या नहीं है? ये तो अज्ञात है, जिसको अपने को क्या करना है, ज्ञात करना है मानक विभव। और दूसरा क्या है, क्या है भाई, जल्दी लिखो, hydrogen electrode, S H E, standard hydrogen electrode, जिसका विभव हमें क्या है बच्चों, ज्ञात है। दोनों को ही कंसंट्रेशन, दोनों का ही मानक ज्ञात करना है। मानक ज्ञात करेंगे, दोनों की परिस्थितियां सेम होनी चाहिए। इसका सॉल्यूशन वन एम कंसंट्रेशन तो इसका तो है ही, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब इसके लिए अपने को टेम्परेचर भी सेम चाहिए और सांद्रता भी सेम चाहिए, और क्या सेम चाहिए, टेम्परेचर, सांद्रता और फटाफट बताओ तीसरा कौन सा है, जल्दी बोलो, जल्दी बताओ भाई, कमेंट में बता नहीं रहे हो तुम, जल्दी बताओ क्या। वेरी गुड, दाब चाहिए वन एटीएम या फिर zero point zero one three bar. Clear? Okay जी, ओके डन। ये आपको डायग्राम बिल्कुल क्लियर हो गया है, फटाफट इसको आप उतारेंगे जल्दी से जल्दी ताकि बात क्लियर हो जाए। डन। अब अपन चलते हैं कि अगर आपके पास अज्ञात हाइड्रोजन एनोड की तरह काम कर रहा है तो बच्चों बताओ जो ज्ञात है वो किसकी तरह काम करेगा? ये तो वही हो गया ना, एक बच्चों प्लस है तो बताओ दूसरा क्या होगा? ऑफ कोर्स मैडम माइनस होगा। देन वही है कि अगर इसको एनोड मान लिया तो हाइड्रोजन को क्या मानना पड़ेगा? कैथोड। और ये दोनों की तरह काम कर सकता है कौन? हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन। किस किस की तरह? एनोड और कैथोड दोनों की तरह। क्यों क्यों कर सकता है? क्योंकि इसके ऊपर ऑक्सीकरण भी हो रहा है और इसके ऊपर अपचयन भी हो रहा है। यस और नो? फटाफट कमेंट में लिखेंगे यस मैम, जल्दी से जल्दी। ओके, चलते हैं आगे। अब देखते हैं पहला कॉन्सेप्ट कि यदि ये एनोड हो तो क्या हो। जब अज्ञात इलेक्ट्रोड बेटा एनोड के रूप में लिया जा रहा है तो क्या होगा, जरा ध्यान दें। का मानक इलेक्ट्रोड विभव ऐसा चीज जोड़ा था ना पीछे, जोड़ दिया, तो ई नॉट सेल का मान विभव मापी की सहायता से ज्ञात कर लेते हैं। ठीक है, उदाहरण के लिए अज्ञात अपने पास जिंक है, ZnSO4 भी लिख सकते हैं आप, यहाँ पर Zn plus two भी लिख सकते हैं, यहाँ पर आप H प्लस लिख सकते हैं और ये H2 1 ATM दाब पर प्लेटिनम के साथ साथ ही दिया गया है, एक एग्जाम्पल है ये, इसमें दिया गया है क्या ई सेल की वैल्यू इतनी है तो, तो अज्ञात इलेक्ट्रोड मानक अपचयन विभव निम्न प्रकार से ज्ञात हो सकता है। कैसे बताओ, जल्दी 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 बताओ कैसे ले सकते हैं, किसका ज्ञात करना है? इलेक्ट्रोड मानक अपचयन विभव, विभव का मान ई सेल कल बताया था इलेक्ट्रोड विभव के लिए क्या होता है, ई सेल बराबर E cathode minus E anode. Yes और नो, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। और आपने इसको किस पर लिया है? इसको लिया है आपने, मैं कलर चेंज करके लिख रही हूं ताकि आपकी आंखें खुली रहे। और इसको किस पर लिया है? कैथोड पर। जरा ध्यान से, ध्यान से, राइट। तो E cathode minus E anode और अपने को क्या आ जाएगा? सेल विभव का मान। जरा देखो क्या आ रहा है, फटाफट लिखो, जल्दी कमेंट करो। देखो जरा आंसर यही आएगा, ई नॉट सेल। बेटा ये ई नॉट सेल यूं है, ये यूं लिख दें, <clears throat> ये देखो ई नॉट सेल, ओके। तो क्या होगा, चलो मैं यहाँ साथ में लिख दे रही हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। अगर आपको ये बात समझ में ना आए तो मैं यहाँ पर ही क्लियर कर देती हूँ आपको। मैं जितना चाहती हूँ कि आप समझे उतना ही। देखो बेटा, ई नॉड सेल बराबर E cathode minus E node node लिखना। क्यों लिख रही हूँ बताओ जल्दी, बोलो भाई क्या हुआ, जल्दी बताओ क्यों लिख रही हूँ नॉड? क्योंकि कहाँ याद याद कर रहे हैं आप, किस परिस्थिति में? मानक परिस्थिति में। कहाँ लिखा ये रहा मानक, राइट, ओके। तो कैथोड पर क्या है जल्दी बताओ, क्या है जल्दी बताओ बताओ। E naught H plus slash H two slash P T minus E anode क्या है जल्दी बताओ, Z N slash Z N plus two. Done, yes और नो? यस, यही लिखा है यहाँ पर भी, यस। अब इसका मान पता है आपको, ई नॉट सेल का पता है? हाँ दिया है कितना, 0.76। साथ ही इसका पता है, यस 0.0 वोल्ट। इसका ज्ञात नहीं है, वैसे का वैसा लिख दो, Z N slash Z N plus two. Done, okay. Answer क्या आया? बात क्लियर हो गई? जल्दी बताएंगे, फटाफट बताएंगे। किसी को कोई डाउट? नो? यस मैम लिखेंगे फिर फटाफट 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 जल्दी। क्लियर हो गया बेटा? इसको जीरो माना तो ये इसके बराबर ही तो आया यहाँ पर, ये क्लियर हो गया। ओके जी ओके, फटाफट जल्दी से उतारेंगे, चलते हैं आगे। अब ध्यान दो, अगर इसको आपको एक डायग्राम में देखना हो तो क्या, जरा ध्यान दो। अज्ञात इलेक्ट्रोड एनोड पर, इसको नहीं देखना, एक बार केवल इधर ही, मैं इसकी तरफ तो खड़ी हो जाऊंगी तो दिखेगा ही नहीं, सही है, ओके। तो अपने पास क्या है, अज्ञात जो है वो क्या है, किस फॉर्म में बेटे, एनोड की फॉर्म में है, ठीक है। और ये तो ज्ञात है, बोलो जल्दी, यस और नो, ज्ञात है, ठीक है। अब यहां से धारा का प्रवाह किस तरफ होगा, <clears throat> करंट और इलेक्ट्रॉन का फ्लो इस तरफ। क्यों भाई? क्योंकि एनोड पर क्या होता है, माइनस, कैथोड पर क्या होता है, प्लस। क्यों? क्यों क्यों होता है ऐसा? जनरली ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये क्या है, रासायनिक सेल है, इसीलिए ये है, वरना एनोड पर प्लस होता है और कैथोड पर माइनस। जल्दी से जल्दी ये बात अगर समझ में आई तो कमेंट में लिखो यस मैम। तो धारा का प्रवाह प्लस से माइनस, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कहाँ होता है, माइनस से प्लस। क्लियर हो गई बात? विभव उत्पन्न हो जाएगा अब तो कोई दिक्कत नहीं है। मान पता चल गया कितना आया, इस स्टैंडर्ड मान कितना आया बच्चों, Zero point seven six. इसके बाद ये जब दोनों पढ़ा दूंगी ना तो एक राज की बात बताऊंगी, है ना, एकदम ट्रिक से तुम्हें अपने आप ही समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलो आगे, तो तब तक लास्ट तक बना लेना पड़ेगा भाई। सेकंड क्या है, जब ये क्या हो भाई, अज्ञात कैथोड हो, क्या हो बच्चों, कैथोड हो। तो इसके लिए अपन एग्जाम्पल ले लेते हैं। ज्ञात तो अपने को क्या लेना पड़ेगा, हाइड्रोजन ही लेना का, इसमें कोई शक नहीं है किसी को भी। और अज्ञात कॉपर सल्फेट वाला ले लिया, कॉपर सल्फेट और कॉपर, यहाँ पर आप सी यू प्लस टू भी लिख सकते हैं। किसी को कोई भी डाउट हो तो मुझे पूछ सकता है। अब आप प्रयोग करें, आपको ई नॉट सेल की वैल्यू क्या दी है भाई, जल्दी बताओ क्या दी है, plus zero point thirty four volt. तो ज्ञात इलेक्ट्रोड विभव का मानक अपचयन विभव बताइए। सबसे पहले लिखना पड़ेगा, निम्न प्रकार से लिख सकते हैं, कैसे, यस और नो। अभी बताया ई नॉट सेल बराबर E naught cathode minus E naught anode. जल्दी से करेंगे, मुझे फटाफट कमेंट में लिखकर दिखाओ कि आपको ये आया है नहीं। जल्दी से इसका आंसर करके बताएंगे सभी बच्चे, फटाफट फटाफट फटाफट, एक सेकंड में। अब तक तो आंसर आ जाना चाहिए भाई, पीछे मैंने करवाया है। अब आपके पास क्या है, कैथोड एनोड, क्या करना है, ज्ञात है। इसकी वैल्यू कितनी है, 0.0। इसका वैल्यू पता नहीं है तो क्या लिखोगे, E naught cell C U plus two ना सी यू. यस, इसकी वैल्यू कितनी दी है, 0.34। यस और नो, ये इस तरफ आ जाएगा, क्या हो जाएगी वैल्यू, ई सेल की वैल्यू कितनी आई, सी यू प्लस टू ना सी यू बराबर 0.34। यस और नो बच्चों, जल्दी बताओ, बात समझ में आ गई होगी, यही उतारा है ना आप सबने, वेरी गुड। बहुत कम बच्चे आंसर लिख पाते हैं, क्यों भाई, ध्यान दो यहाँ इस तरफ की क्या है, क्या पढ़ाया जा रहा है, ध्यान केवल टॉपिक पर होना चाहिए। मैं रोज कहती हूँ ना, जैसे क्लास ओवर होगी उसके बाद में अपन बातें करेंगे, लेकिन उससे पहले नहीं। मेरे बच्चे अच्छे वाले हैं ना, कहते हैं ना आदर्श स्टूडेंट आप ही हैं, तो अब आदर्श की जो परिभाषा है उसको जस्टिफाई तो आपको ही करना होगा ना भाई। तो जल्दी से जल्दी फटाफट उतारेंगे और जल्दी से लिखेंगे यस मैम। ओके जी, चलते हैं आगे। अब आता है अपना अगला टॉपिक। अच्छा पहले वो देख लें उसका क्या, अपने पास क्या है, अज्ञात इलेक्ट्रोड के रूप में, और ये है अज्ञात इलेक्ट्रोड किसके रूप में, कैथोड के रूप में। ठीक है, आओ जी आओ, कैथोड के रूप में। तो यहाँ पर ये क्या है, कैथोड, ये क्या है, एनोड के रूप में है। यहाँ पर ये क्या है, अज्ञात, तो वो क्या होगा, ज्ञात। सही है। अब इलेक्ट्रॉन फ्लो क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन किस तरफ, ये तो एनोड से कैथोड की तरफ ही हो रहा है, लेकिन अब हाइड्रोजन कहां से, कॉपर से हाइड्रोजन की तरफ। यहाँ क्या था, जिंक से हाइड्रोजन से किस तरफ, जिंक। करंट, करंट, इलेक्ट्रॉन कहाँ है, जिंक से हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन से कॉपर। क्लियर? इलेक्ट्रॉन का प्रवाह बदल रहा है, उस तरफ हाइड्रोजन ले रहा था, यहाँ हाइड्रोजन दे रहा है भाई। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन अब एनोड की तरफ है, क्योंकि वो क्या है, अब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, उसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं आगे। अब चलते हैं अपन फटाफट अपनी ncert समीकरण। बेटा ncert समीकरण क्या, टॉपिक पे तो आ जाते हैं, लेकिन कनेक्शन होना जरूरी है, है ना। एक वायरलेस कांटेक्ट होता है टीचर और स्टूडेंट के बीच में, है ना, कि हम चीजें जान जाते हैं कि मेरे बच्चे को कौन सी जगह पर दिक्कत हो सकती है, है ना। आपका और हमारा एक वायरलेस कांटेक्ट है, राइट। वैसे ही जब टीचर पढ़ा रहा होता है ना, उसे टॉपिक के साथ भी एक वायरलेस कांटेक्ट होता है कि बच्चे को ये टॉपिक कनेक्ट कर पाएगा या नहीं। तो वो कनेक्ट नहीं कर पाते तो टीचर कोशिश कर रहा है कि वो कनेक्ट हो जाए, तो उसके लिए आपको मेरा साथ देना होगा। चले, अच्छा, अपन ने क्या शुरू किया था, अपन ने मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड लिख लिया, आ गई समझ में, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पढ़ लिया, और हाइड्रोजन एनोड और कैथोड की तरह काम करता है वो भी पढ़ लिया। अब बात आई विभव की। विभव भी उत्पन्न हुआ था ना वहां पर 0.0 वोल्ट। तो विभव उत्पन्न हो रहा है तो किसकी वजह से भाई, इलेक्ट्रॉन की वजह से। और वो इलेक्ट्रॉन कहां पर है, सॉल्यूशन में है, हाँ या ना। यानी कि अगर मैं बात करूं कि अपने पास ऐसा सेल है और वहां पर इलेक्ट्रोड लगे हुए हैं और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, कोई बैटरी लगी है, तो यहाँ पर सॉल्यूशन है, ठीक बात है, ये हो गई सॉल्यूशन। अब ये जो इलेक्ट्रोड है और ये जो सॉल्यूशन है, इनमें क्या है, आयनों की सांद्रता है ना बेटा, आयंस है कि नहीं है, तो आयनों की कोई ना कोई सांद्रता होगी और वो सांद्रता से ही क्या उत्पन्न होगा, विद्युत वाहक बल। हाँ या ना, जल्दी बताओ, यस और नो होगा। तो एक साइंटिस्ट आया कि कैसे आता है ये कोरिलेशन, इनके बीच में संबंध कैसे आया, ये क्यों हुआ। तो उन्होंने रिसर्च किया, किसने, ncert नामक वैज्ञानिक ने, और कहा कि अगर किसी भी सेल में विभव उत्पन्न होता है तो उसका जो विद्युत वाहक बल या सेल विभव जिसे हम कहते हैं, वो सेल विभव उसकी सांद्रता के कारण आ रहा है। किसकी? विलयन में उपस्थित आयनों की सांद्रता के बीच। तो उन्होंने इस संबंध को बताया, इस संबंध को बताया और संबंध को एक समीकरण के रूप में प्रस्तुत किया, जिसे हम क्या कहते हैं? ncert समीकरण कहते हैं। बात समझ में आई? अगर यस तो फटाफट लिखेंगे कमेंट में यस मैम। ओके जी, डन, बिल्कुल जी बिल्कुल क्लियर हो गया बेटा, बात समझ में आ गई होगी कि ncert समीकरण आखिर है क्या। तो ncert समीकरण क्या होती है, तो फटाफट आप इसको उतारेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। डन, ओके जी ओके। तो ncert समीकरण क्या होती है, स्क्रीन पर आपके परिभाषा कुछ इस प्रकार है। वैसे मैंने परिभाषा आपको बताई है, आपको समझ में आ गई होगी ना कि कोई भी विलयन की सांद्रता यानी आयनों की सांद्रता और उत्पन्न विद्युत वाहक बल जो होता है, सेल का विद्युत वाहक बल आयनों की सांद्रता पर निर्भर करता है। विद्युत वाहक बल आयनों की सांद्रता के मध्य संबंध जिस समीकरण से व्यक्त होता है उसे ncert समीकरण कहते हैं। क्लियर, बात समझ में आई? फटाफट लिखो यस मैम, जल्दी जल्दी लिखो फिर ही आगे चलूंगी मैं, इस बार तो आप लिखोगे तभी। ओके चलो भाई, थैंक यू बच्चों। आप इतना सुनते हैं, हम लोगों के लिए बहुत बड़ी बात है, आप लोग पढ़ रहे हैं, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है बेटे, मन लगाकर। ठीक है, चलते हैं अब ncert समीकरण को इस साइंटिस्ट या यूं कहूं इस वैज्ञानिक ने किस तरह से व्युत्पन्न किया। तो वो व्युत्पन्न कैसे किया है मैं आपको यहाँ पर व्युत्पन्न करके बता रही हूँ, जरा ध्यान देना, ठीक है। ncert नामक वैज्ञानिक ने इस संबंध को, किसको, आयनों की सांद्रता और विद्युत वाहक बल को संबंध बताने के लिए उन्होंने कहा कि कोई भी जब कार्य होता है तो उसमें एक ऊर्जा हिडन होती है, जिसे हम कहते हैं मुक्त ऊर्जा या गिब्स मुक्त ऊर्जा। क्या कहते हैं बेटा? गिब्स मुक्त ऊर्जा, राइट, है ना। और ये ऊर्जा किससे आ रही है? जब आप कोई ना कोई कार्य कर रहे हैं, राइट। इसको हम समझ सकते हैं, जैसे एक बाइक है, बाइक में आपने पेट्रोल तो डलवा लिया, पर वो चली कैसे? आपके मैम तेल से जल चल रही है। अरे तो तेल क्या कर रहा है? तेल ऊर्जा दे रहा है क्या उसको? नहीं, तेल जो है वो आपकी उस टंकी में डाला और उसके बाद में वहां से एक वायर जाता है उसके इंजन तक, आज सब बच्चे चेक कर सकते हैं। कहां तक? वहां से एक नली निकलती है तेल को ले जाने वाली, पेट्रोल को ले जाने वाली, इंजन तक। इंजन में वो क्या हो जाता है, इंजन जब चलता है तो वो पूरा वहां पर तेल जल जाता है। जलकर क्या करता है, एक ऊर्जा उत्पन्न करता है। क्या करता है, एक ऊर्जा उत्पन्न करता है जिसे हम कहते हैं गिब्स मुक्त ऊर्जा। वो हिडन है ना, दिखाई नहीं देती ना, अब तक नहीं पता था ना, आज पता चल गया गिब्स मुक्त ऊर्जा क्या होती है। राइट, बात समझ में आ गई? तो ध्यान से, आज पता चला ना बाइक कैसे चलती है, हम चला लेते हैं बस मजे हैं, चलाओ घूमो फिरो, पता ही नहीं है ये वर्क कैसे कर रही है। तो इसमें एक ऊर्जा काम आती है। तो ncert नामक वैज्ञानिक ने इस चीज को यूज किया और कहा, ये इलेवेंथ में ही पढ़ा है बेटा, तो उन्होंने एक संबंध बताया कि गिब्स मुक्त ऊर्जा जो है वो किसके बराबर होती है, del G is equal to del G minus sorry plus two point three zero three R T log K E Q. Gibbs मुक्त ऊर्जा को प्रदर्शित करने के लिए एक समीकरण उसने दी जिसे गिब्स मुक्त ऊर्जा समीकरण कहा गया। राइट, इस संबंध से उसने क्या निकाला, ncert समीकरण को व्युत्पन्न किया। क्लियर हुई बात? तो गिब्स ऊर्जा समझ में आ गई। तो ये गिब्स ऊर्जा के लिए उसने एक समीकरण दी। ये समीकरण जो है आपकी वहां पर इलेवेंथ क्लास में थर्मोडायनेमिक्स जो चैप्टर है आपका, उसके अंदर लास्ट का टॉपिक है, एकदम लास्ट का टॉपिक, वहां पर ये समीकरण दी गई है। तो कहा, अब चलते हैं आगे। तो उन्होंने कहा कि इसकी वैल्यू क्या होती है, तो उन्होंने कहा कि डेल जी बराबर डेल जी नोट बेटा, डेल जी बराबर होता है minus N F E cell. यहां तक किसी को दिक्कत नहीं, यानी कि ये समीकरण एक है और इस समीकरण एक में डेल जी और डेल जी नोड, एक तो क्या करें, बहुत चल जाता है पेन, है ना, तुम्हें पढ़ाते पढ़ाते है ना, हम लोग बहुत ज्यादा जोशीले हो जाते हैं कि हमारे बच्चों को हम पढ़ा रहे हैं, हमारे बच्चों को हम पढ़ा रहे हैं, है ना, बिल्कुल, क्योंकि मेरे बच्चे इतने अच्छे हैं भाई, तो जोश में तो आना बनता ही है भाई। ई नोड सेल, क्लियर बेटा? तो इन दोनों की वैल्यू कहाँ पर रख दें आप, समीकरण एक में रख सकते हैं या नहीं, जल्दी बताओ। अच्छा रुक जाओ, नहीं रखोगे क्यों? अच्छा आप, मैंने ये सब बताया नहीं, चलो कोई बात नहीं, मैं बता देती हूँ। डेल जी तो गिब्स मुक्त ऊर्जा है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा एन क्या है, इलेक्ट्रॉन की संख्या, या यूं कहूं आवेश, ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि वरना फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। मैं नहीं चाहती कि आप कंफ्यूज हो जाएं, ओके। तो चलो, ये क्या है, आवेश की संख्या।
ठीक, एफ क्या है? विद्युत विभव, जिसकी, जिसको हम फेराडे भी कहते हैं। ये सबसे पहले फेराडे नहीं तो पता था, तो फेराडे जिसकी वैल्यू क्या होती है? नाइन, क्या जल्दी बताओ क्या होती है इसकी वैल्यू, जल्दी जल्दी बताओ। Nine six five double zero. अब पता ही नहीं है मैडम हमको, है पता होना चाहिए बच्चों। कूलाम, ये कूलाम पर मोल, एक्चुअली पता है ये सब चीजें इलेवेंथ में है, पर हमने उसको हवा में उड़ा दिया। अगर अपने को पता होता ना वहां पर तो आज और इजी हो जाता, लेकिन कोई बात नहीं, हम इसीलिए इतना बेसिक से बता रहे हैं, वरना आंसर समीकरण डायरेक्ट भी लिखी जा सकती थी, पर नहीं, अगर डायरेक्ट लिखते तो मेरे बच्चे इस चीज को कैसे समझ पाते, है ना। तो फटाफट फटाफट देखो बेटा, एक फेराडे की वैल्यू पता चल गई, ये वन फेराडे की वैल्यू भाई, ठीक है। और ई सेल तो सेल विभव है, इसमें कोई दिक्कत है ही नहीं, सेल विभव। ओके बच्चों, कोई दिक्कत है तो बताओ, जल्दी बताओ, नहीं है? ओके then, फिर उतार लिया, चलती हूँ आगे। यहां तक तो क्लियर हो गया, डेल जी और इनका मान तो पता चल गया। अब मैं इसका मान समीकरण एक में रखना चाहती हूँ, रख लूं? ओके रख लेते हैं। चलो अपने पास क्या है बेटे, del G is equal to del G naught plus two point three zero three R T log K E Q. बेटा के ई क्यू पता है क्या है? साम्यावस्था, इक्विलिब्रियम, साम्य, ठीक है। इसको बाद में बताऊंगी मैं, के का मतलब क्या है, कि स्थिरांक है वो क्यों है बताऊंगी, पहले यहाँ चलो आगे वैल्यू रखो, क्या था, minus N F E cell बराबर डेल, सॉरी यहाँ पर छोड़ देते हैं अपन एक लाइन, क्योंकि अपने को क्या पता और जरूरत पड़ जाए, है ना। ई सेल बराबर क्या लिख सकते हैं, minus N F E naught cell plus two point three zero three log क्या, के ई क्यू। क्लियर, बात समझ आई कि नहीं? आ गई पक्का? ओके चले आगे। अब ये तो हो गई ncert समीकरण, यहां तक तो ठीक है, लेकिन अभी क्या व्युत्पन्न पूरा होना चाहिए। तो अपन देखेंगे कि अपने पास आगे क्या है टॉपिक। अब हम इसको व्युत्पन्न करने के लिए लिखेंगे, अगर अपने पास क्या हो माइनस, अगर हम एन एफ का भाग दे दें, भाग देने पर क्या होगा भाई? का भाग देने पर होगा ये कि हम लिखेंगे minus N F E cell बराबर माइनस एन, यहां पर भी भाग दो माइनस एन एफ का, माइनस एन एफ ई सेल बट्टा minus N F plus two point zero three zero three R T log K E Q बट्टा माइनस एन एफ। यस, आई कट गया क्या? बिल्कुल जी बिल्कुल, माइनस से माइनस भी कट हो ही रहे हैं। अब क्या क्या बचा? ये नोड है भाई, भूलना नहीं, यहाँ लगाया हुआ है, ठीक है। ई सेल बराबर ई नॉड सेल, बेटा plus minus minus two point three zero three upon N F R T log क्या के ई क्यू। क्लियर? कोई दिक्कत? नो, होनी भी नहीं चाहिए। ये भी क्लियर, ये भी क्लियर। अब बेटा यहां पर आर क्या है? गैस स्थिरांक है, हाँ या ना जल्दी बोलो, जिसकी वैल्यू कितनी होती है? Eight point three one four, right? Yes और नो जल्दी लिखो। केल्विन इसे जूल पर केल्विन पर मोल भी लिख सकते हैं। उसके बाद में टी क्या है? परम ताप, जिसका वैल्यू 98 केल्विन। उसके बाद एन तो फिक्स नहीं है, एफ फिक्स है, एफ की वैल्यू कितनी? 96500 कूलाम पर मोल। ठीक, क्लियर। ये सब स्थिरांक है, अगर इन सबको अपन गुणा भाग कर लें तो अपने पास आंसर आता है ई सेल बराबर ई नॉट सेल। अभी ये चीज नहीं देखना, ये चीज नहीं, ये एडिंग नहीं, ठीक है। ई सेल बराबर ई नॉट सेल माइनस, इन सबको यदि आप मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास क्या आता है? आपके पास वैल्यू आती है क्या? Zero point zero five nine one upon N log K E Q. बात समझ में आ गई सबको? यस और नो जल्दी बताएंगे, क्लियर हुआ या नहीं? यही समीकरण आपकी क्या है बेटा? यही आपकी नेनसर्ट समीकरण है, लिखा गया है नेनर्स्ट समीकरण।
बात क्लियर हुई सभी बच्चों को? व्युत्पन्न करना समझ में आया या नहीं? जल्दी बताएंगे, फटाफट बताएंगे। ओके डन, चलूं आगे। ओके जी ओके, फटाफट उतार लेंगे, ये बहुत जरूरी है। जिस बच्चे को ये पता चल गया उसको कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो एक बात दोबारा कर दें, यहाँ पर के ई क्यू लिख रहे हैं हम, जिसे साम्यावस्था स्थिरांक कहते हैं। स्थिरांक ये किसी भी रिएक्शन के लिए होता है बेटा। कोई भी अभिक्रिया में उत्पाद की सांद्रता बटा अभिकारक की सांद्रता, उसको हम लोग के ई क्यू। अगर वो साम्यावस्था में है तो ई क्यू लिख दो, अगर साम्यावस्था में नहीं है तो आप उनके मान को रिप्रेजेंट कर दो। क्लियर? के ई क्यू का मतलब समझ में आया? उत्पाद बटा अभिकारक की सांद्रता। चले, ये सब याद रखना है, मैं आगे पूछूंगी, आगे क्वेश्चंस करूंगी, ठीक है। चलो जी चलो, अब आते हैं अपन अपने टॉपिक पर। अब ये हो गया क्लियर। अब अपन देखते हैं अपनी पहली एकल इलेक्ट्रोड के लिए या अर्ध सेल के लिए ncert समीकरण। ncert समीकरण तो आगे पता चल गया क्या होता है ncert समीकरण, जल्दी बताओ फटाफट कमेंट में लिखो। ई सेल बराबर E naught cell minus zero point zero five nine one upon N. Clear? Yes और नो? लोग के ई क्यू क्यों आर टी वगैरह सब क्यों हट गया? क्योंकि वहां पर क्या है, सबकी वैल्यू को कैलकुलेट करके ही तो मान आया था, राइट। तो अब देखते हैं अपन क्या बेटा, अपना एक अर्ध सेल के लिए, अर्ध सेल मतलब ध्यान दो, इधर देखो सब, मैं बार बार एक डायग्राम बना रही हूं। अगर आपको लग रहा है ना कि अगर बिना डायग्राम के यदि मैं समझाती तो अपन समझ ही नहीं पाते क्या हो रहा है, तो आप भी ऐसी प्रैक्टिस कर लें, ठीक है। अब बेटा यहां पर ये एक अर्ध सेल है और ये भी एक अर्ध सेल है, ठीक है। एनोड अर्ध सेल, कैथोड अर्ध सेल, ठीक, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। तो इस अर्ध सेल के लिए अपने को ncert समीकरण लिखना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस सेल के लिए अपन देखेंगे ये धातु है और एनोड है, तो पहले क्या लिखी जाएगी, धातु आयन से क्या धातु इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है तो एम बन गया, ठीक है। तो ये इसका मतलब इसके लिए नहीं है, किसके लिए ये? कैथोड के लिए, क्योंकि यही इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, तो इसके लिए नहीं है, पहले कैथोड के लिए, क्योंकि इसी में धातु आयन होते हैं सी यू प्लस टू, और वो किसमें इलेक्ट्रॉन लेकर सी यू में कन्वर्ट हो जाते हैं। डन। तो इसने क्या लिया, धातु आयन था, धातु से इसने इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके धातु में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। ये अभिकारक है। अच्छा मैं क्या अलग कलर से लिख देती हूँ, वरना क्या है कि मेरे बच्चे एक तो कंफ्यूज हो जाएंगे कि हम क्या कर रहे हैं, ठीक है। चलते हैं, अब मैं लेती हूँ दूसरा कलर। ये है आपका अभिकारक और ये है आपके उत्पाद। ओके डन, कोई दिक्कत नहीं। नैनसर समीकरण अर्ध सेल के लिए, समीकरण तो वही रहनी है, बस के ई क्यू में अभिकारक उत्पाद बटा अभिकारक बदलेगा और कुछ नहीं। बी केयरफुल। चले अर्ध सेल के लिए सूत्र लिख दिया, cell E naught cell minus R T N F. ध्यान दो, इसने लिखा है R T upon N F L N क्या उत्पाद बट्टा अभिकारक, उत्पाद की सांद्रता बटा अभिकारक की सांद्रता, ठीक है। अब एल एन आ गया। मैडम आपने तो लोग बताया था ना, ध्यान दो। अगर आप ये लिख रहे हैं, ध्यान देना, ई सेल बराबर ई नॉट सेल, उसके बाद minus two point three zero three N F R T क्या लोग के ई क्यू या उत्पाद की सांद्रता बटा प्रोडक्ट बटा रिएक्टेंट, ठीक है। चलो ये लिख देती हूँ ताकि इजी हो जाए। अगर इस चीज को मैं हटाती हूँ तो यहाँ पर लोग की जगह पता क्या आ जाएगा, इन दोनों को हटाने से बन जाएगा एल। एलन को हटाऊं तो वहां पर आ जाता है लोग, और लोग लगते ही आ जाती है 2.303, याद रखो। ओके, तो ये वैल्यू क्लियर हो गई यहां तक। तो यहां पर इसने क्या किया है, E cell E naught cell minus R T upon N F L N अभिकारक बटा उत्पाद। डन, बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं अब इस तरफ, ये तो हो गया क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई है। ये हुआ आपका क्या, एल एन, ये तो हो गया चूंकि ठोस के लिए एम की वैल्यू। अब आपने इसको यूं लिखा हुआ है एम बट्टा, यानी उत्पाद की सांद्रता एम ही तो है, और एम अभिकारक की सांद्रता। सॉलिड के लिए कंसंट्रेशन हमेशा एक होती है, तो नीचे केवल क्या बचा है, एम प्लस।
यस और नो, बात क्लियर हो गई। तो एम सेल बराबर वन अपॉन एम प्लस, ये बात सबकी क्लियर हुई या नहीं? जल्दी बताओ मुझे ताकि मैं आगे चल सकूं। फटाफट फटाफट फटाफट, जल्दी से जल्दी। क्लियर हो गया? ओके जी ओके, ये सब उतार लेना अच्छे से। ओके चलूं आगे? ओके अब चलते हैं आगे। देखो अगर हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं जो मैंने पहले बताया था, वो ऐसे भी ncert समीकरण। क्लियर? 2.303 के रूप में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बताओ है तो जल्दी बताओ। 0.059, क्लियर? बात समझ में आ गई? यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर? डन। अब एकल सेल के लिए तो हो गई, पूरा सेल हो तो, ये तो केवल अर्ध सेल के लिए, चाहे वो एनोड हो चाहे वो कैथोड हो, लेकिन पूरा सेल हो, जैसे विद्युत रासायनिक सेल है या Z N C you cell है, तो आओ बात करते हैं। ये कह रहे हैं कि निम्न समीकरण के लिए ncert समीकरण लिखो। लिखते हैं, अभी लिखते हैं भाई, अब आपने कहा है तो लिखना ही पड़ेगा। इसने कहा है एक सेल दिया हुआ है, निम्न समीकरण के लिए ncert समीकरण। अर्ध सेल है कि नहीं है बताओ? अर्ध सेल है, हाँ या ना? जल्दी कमेंट में लिखो। ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है, बताओ जल्दी क्या बनेगा ncert समीकरण। ई सेल बराबर ई नॉट सेल, हाँ या ना? जल्दी बोलो। बराबर ई सेल बराबर ई नॉट सेल माइनस क्या zero point zero five nine upon क्या एन, और किसकी value C U upon C U plus two. Yes और नो जल्दी बताओ, फटाफट लिखो। लिख दिया तो देखो जरा, यही लिखा है क्या, 0.059 अपॉन एन लॉग 1 अपॉन सी यू प्लस टू। बताओ वन क्यों आया? कमेंट में बताओ जल्दी से क्यों आया वन? क्योंकि धातु है सी यू और सॉलिड है, इसके लिए मान एक होता है। ठीक है, सेकंड देखो, इसके लिए लिखो Ag plus plus electron ग्रहण करके Ag में बदल गया, हाँ या ना? ये सब क्रियाएं, पहले तो ये बताओ कि ये क्रियाएं हो कहाँ रही है, एनोड की कैथोड पर। जब इलेक्ट्रॉन ग्रहण होते हैं तो अपचयन होता है, और कहाँ होती है? कैथोड पर। क्लियर? आंसर देखो क्या होगा। समझ आ गई बात कि नहीं आई? अभी जो बताया जल्दी उतारो भाई इसको, आ गया होगा समझ में फटाफट। यही है ना, वापस बस इतना ही चेंज है केवल यहाँ पर।
क्लियर जी, क्लियर। अगर माइनस में लिखा है तो एक बटा ए जी, अगर इसको प्लस कर दूं तो ये ऊपर आ जाएगा ए जी, हाँ या ना? यस और नो? यस, क्लियर। आगे चलते हैं, सेकंड थर्ड लास्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है, प्रैक्टिस चल रही है। सीयू से सीयू, अब ये क्या है, आयन बन गया, ये क्लियर किस पर हो रही है, एनोड पर। समीकरण क्या बनेगी, क्योंकि यहाँ पर आयन कहाँ पर है, उत्पाद में, और धातु रिएक्टेंट पे। इसका मान कितना, एक, इसके बट्टे में एक लगाने का तो कोई मतलब नहीं है। आ गई है ना इजी, बहुत इजी है, बहुत इजी है। अगर बात समझ में आई फटाफट लाइक करो, जल्दी से शेयर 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 करो बच्चों को। ओके, चलते हैं आगे। ncert समीकरण के एग्जाम्पल्स हो गए हैं अर्ध सेल के, अब सेल के लिए निकालते हैं। पूरा cell Z N C U cell हो तो क्या होगा, अगर किसी सेल के लिए ncert समीकरण आपको निकालनी है तो आप क्या करेंगे। एग्जाम्पल मैंने करा दिए हैं, मेरे को पता ही नहीं चला कि अच्छा एग्जाम्पल भी कराने हैं। अब देखो किस्मत की बात है, मेरे बच्चों की किस्मत अच्छी है तो एग्जाम्पल अपने आप ही आ गए, है ना, ये होता है जादू। चलो जी, अब चलते हैं सेल के लिए ncert समीकरण। सेल कौन सा, Z N C U cell, है ना। तो सबसे पहले डेनियल सेल के लिए, Daniell cell Z N C U cell ही होता है, मैंने बताया हुआ है। तो उसके लिए अपन उदाहरण से समझ सकते हैं क्या कि डेनियल सेल का सेल आरेख क्या होता है। बच्चों जल्दी बताओ, सेल आरेख जेड एन सी यू के लिए क्या होगा बेटा? ये सेल है, हाँ या ना? अब आपको भी याद हो गया होगा कि अपन क्या बना रहे हैं। यहाँ पे क्या है, जिंक, यहाँ क्या है, कॉपर, ये दोनों आपस में एक बैटरी द्वारा जुड़े हुए हैं, ये लवण सेतु लगा हुआ है, यस और नो। तो यहाँ पर एनोड, ये पर कैथोड। एनोड में क्या होता है, धातु, धातु आयन लिखा है क्या, जरा ध्यान दो, यहाँ धातु आयन बटा धातु, जल्दी देखो ऐसा है क्या, यस, धातु धातु आयन एनोड और ये कैथोड, क्लियर, ये लवण सेतु, ठीक लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, आनी भी नहीं चाहिए। डेनियल सेल के लिए सेल आरेख, अब सेल अभिक्रिया, सेल अभिक्रिया मतलब हर एक अर्ध सेल के लिए सेल अभिक्रिया बनेगी, यानी कि इसके लिए अलग बनेगी, इसके लिए अलग बनेगी। तो पहली बाएं इलेक्ट्रोड पर Zn से Zn plus two ऑक्सीकरण अपचयन, क्लियर, यस और नो? और सेल अभिक्रिया तैयार है, Zn plus C U plus Zn plus C U, हाँ या ना? Zn ने अपने दो इलेक्ट्रॉन दान किए, इसने लिए, Zn plus two बना और ये बन गया C U। Okay yes, फटाफट कमेंट में लिखेंगे जल्दी से जल्दी। क्लियर हो गई? अब चलते हैं आगे। उपरोक्त सेल के लिए ncert समीकरण एक साथ नहीं लिखी जाएगी, पहले अर्ध सेलों की ncert समीकरण बनेगी, फिर इन दोनों को अपन क्या करेंगे, जोड़ेंगे, तब जाके क्या आएगी, ncert समीकरण। तो सबसे पहले लिख रहा है Zn plus two, two electron Zn, तो इस सेल के लिए ncert समीकरण, यहाँ आप कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, one upon Z plus Q लिखा है, सबको पता होना चाहिए, पता है ना, पीछे मैंने सारा ड्राइव करके लिखाया था, अब क्लियर है। सेकंड सी यू के लिए जल्दी देखो, E cell E naught cell 0.059 upon N log one upon C U plus two, क्यों? उत्पाद अभिकारक, उत्पाद बटा अभिकारक होता है, सी यू का मान एक होगा तो एक बटा ये, वही है सिमिलरली अभिकारक उत्पाद। जल्दी बताओ बच्चों, बात समझ आई कि नहीं? चलते हैं आगे। समीकरण एक, समीकरण दो, समीकरण दो में से यानी सी यू में से Zn वाली जो रिएक्शन है उसको घटाना है। अब ध्यान देना, एक बात ध्यान देना, इसमें से ये माइनस होता हुआ नजर आएगा, जरा ध्यान दो, सी यू में से Zn हो रहा है माइनस। सेकंड, पहले रिएक्शन किसकी लिखी जाएगी, किसकी लिखी जाएगी, सी यू वाली, उसके बाद कौन माइनस होगा, ये, हाँ या ना? देखो हो रहा है क्या, देखो जी Zn हो गया, उसके बाद E naught C U plus पूरी रिएक्शन में दोनों को इधर कॉमन ले लिया, ई not E not, फिर 0.059 इसका लिख दिया, 0.059 इसका लिख दिया, जिंक और कॉपर दोनों का लिख दिया। जल्दी बताओ यस और नो। अब यदि इन दोनों को आप क्या ले लें, कॉमन ले लें, ये तो कॉमन है ना दोनों में, लोग लोग तक, ठीक है। अगर आप कॉमन ले लेते हैं तो क्या होता है, चलो ये कह रहा नहीं रुक जाओ, अभी बताओ। ई सेल की वैल्यू ये है और ई नॉट सेल की वैल्यू ये है, तो अगर आप चाहें तो आप यहाँ पर सीधा E cell E naught cell भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हाँ या ना। इस पूरे को आप क्या लिख सकते हैं, ई सेल, इस पूरे को आप क्या लिख सकते हैं, E naught cell. Yes और नो, कोई दिक्कत नहीं है, लिखना लिख सकते हैं। अब पूछ रहे हैं क्यों लिख सकते हैं, अरे अपने को क्या बनानी है, सेल की ncert समीकरण, इसमें ई सेल और ई नॉट सेल ही लिखा जाता है। क्लियर? तो ये लिख दिया भाई E cell E naught cell, दोनों को कॉमन लिया, यहां से यहां, ये कॉमन यहां तक आया, लास्ट में बचा क्या, लोग, ये तो कॉमन है, log one upon C U plus two minus log one upon Z N plus two. Yes और नो, जल्दी बताओ, यस और नो। क्लियर? ओके जी ओके। तो E cell E naught cell बराबर क्या बचा, अगर आप इसको यूं लिख रहे हैं one upon C U plus two minus log one upon Z N plus two, yes और नो, ये भी लोग है। लोग में जो चीजें माइनस में होती है वो भाग में होती है, पता है इलेवेंथ में पढ़ा होगा, Chemistry में बताया जाता है, अच्छा नहीं बताया गया, आज मैं बता रही हूँ। लोग में कोई भी चीज आती है, दसवीं तक गणित पढ़ी है ना, उसमें लोग आता है, तो लोग में जब भी कोई माइनस में होता है दो चीजें ए माइनस बी, तो उसे लिखते हैं बी बट्टा ए, राइट। प्लस में होती है तो वो गुणा में होती है, किस में होती है, गुणा में होती है। क्लियर? तो यहाँ पर बात समझ में, ये बातें ध्यान रखना भाई। तो ई सेल बराबर क्या लिख दिया, C U plus two upon Z N plus two, दोनों को मर्ज कर दिया, ये भाग में चले गए ना, ये इसके किस में आ गया, बट्टे में आ गया। चलें, क्लियर, यहां तक तो डन है। तो अब अगला टॉपिक आता है सेल अभिक्रिया के लिए ncert समीकरण। वहां तक क्लियर है ना लास्ट वाला टॉपिक, ncert समीकरण किसकी, Z N C U cell की, Z N C U cell के लिए ncert समीकरण। डन, उतार लो भाई, उतार लो, आगे चलने से पहले इसको उतारो, मैं तो जल्दी कर दी थोड़ा, कोई बात नहीं, जल्दी नहीं करते हैं, पहले उतारो, चलते हैं आगे। अब सेल अभिक्रिया के लिए ncert समीकरण, सेल अभिक्रिया एग्जाम्पल है भाई, उदाहरण, इसके लिए बताओ ncert समीकरण, जल्दी कमेंट में लिखो फटाफट, आंसर मैं बाद में बताऊंगी, पहले लिखो इसका आंसर, जल्दी बताओ। ये रही, आ गई, ओके ओके ओके, ठीक है। निकल क्या है उत्पाद, कॉपर क्या है, आयन ही क्यों लेते हैं, क्योंकि धातुओं का मान तो एक होता है। ठीक, ओके, चलते हैं आगे। दूसरी सेल देखो, एफ ई और एजी, तो उत्पाद में कौन? अभिकारक उत्पाद में सेल अभिक्रिया लिखो, लिख दी। सेल अभिक्रिया लिखने के बाद में सेल की, पूरे सेल की समीकरण बन गई। अब उत्पाद अभिकारक, कुछ नहीं करना, बाकी तो सब याद रखना है। ई सेल बराबर E naught cell minus zero point zero nine one log. अब एफ ई प्लस टू बट्टा ए जी प्लस, हाँ या ना। अब यहाँ टू क्यों आया है? क्योंकि ए जी कितने हैं? दो। सांद्रताओं की घात वो संख्या बता देती है कि कितनी मात्रा में ये लिया गया है। ओके, चलते हैं आगे। ncert समीकरण से साम्यावस्था स्थिरांक। ncert समीकरण पता है, ई सेल बराबर E naught cell minus zero point zero five nine upon N log उत्पाद की सांद्रता बटा अभिकारक की सांद्रता, या फिर के ई क्यू जिसे हम कहते हैं साम्यावस्था स्थिरांक। अगर ये साम्यावस्था स्थिरांक है तो यहाँ पर इन दोनों के बीच संबंध कैसा होगा? तो कहा जाता है, ध्यान से देखो कि साम्यावस्था जब भी होती है तो अभिक्रिया नहीं होती, सेल विभव जीरो होता है। क्या होता है? जीरो। क्या? सेल विभव। जब साम्यावस्था है तो आयन आदान प्रदान क्यों होंगे भाई? जब आयनों का ट्रांजिशन नहीं तो सेल विभव जीरो। ओके, यस मैम, लिखो फटाफट कमेंट में। तो शुरू करते हैं। माना कि कोई अभिक्रिया है अपने पास, दिस वन, राइट, तो हम इसको ncert समीकरण में इस प्रकार लिख सकते हैं। आपको इसको यूं भी देख सकते हो, ई सेल बराबर E naught cell minus zero point zero five nine upon N क्या लोग। अब सी की कंसंट्रेशन कितनी है भाई? सी के आगे सी लिखा है, अच्छा डी के ऊपर डी लिखा है, बट्टे में ए के ऊपर ए लिखा है और बी के ऊपर बी लिखा है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी सबको। तो अब यहाँ ये कह रहा है कि अगर आप इसको साम्यावस्था में ले लें तो यहाँ पर आप क्या लिख सकते हैं, इसकी जगह केवल, किसकी जगह, इनकी जगह के ई क्यू लिख सकते हैं। साथ ही इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ई सेल की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। क्यों हो जाएगी? क्योंकि जब ये साम्य में है तो अभिकारक उत्पाद बराबर, दोनों का मान इक्वल, एक बटा एक कट जीरो। क्लियर? यस। तो चलते हैं आगे, देखो अभिक्रिया के साथ साथ साम्यावस्था की तरफ गति करते हैं तो मात्रा कम होती जाती है और एक स्थिति आती है जब वो साम्यावस्था में आ जाते हैं। क्लियर है? ओके डन, चलते हैं आप आगे। यहाँ अभिक्रिया साम्यावस्था में प्राप्त होती तो ई सेल की वैल्यू जीरो, केसी लिख दिया, बताया था अभी मैंने, साम्यावस्था स्थिरांक। दोनों मानों को नेंसर समीकरण में रखने पर जीरो रख दिया, ई नॉट सेल बराबर लॉग के सी। अगर आप इसका वैल्यू निकालते हैं तो आता है लॉग के सी इधर ले जाओगे, एन ई नॉट सेल बटा zero point zero five nine. Clear, बात समझ में आ गई। जीरो और लगा देना बेटा यहाँ, ठीक है, आ गई समझ में, अब तो कोई दिक्कत नहीं, सबको क्लियर। तो फटाफट उतारेंगे जल्दी से जल्दी साम्यावस्था स्थिरांक, कुछ नहीं करना, ncert समीकरण में केवल ई सेल की जगह जीरो लिख देना और के सी लिख देना। किसकी जगह? उत्पाद बटा अभिकारक की जगह। के सी क्यों है? क्योंकि वो साम्यावस्था स्थिरांक, के स्थिरांक है, साम्यावस्था सी कांस्टेंट। ओके चले जी, बिल्कुल चलते हैं आगे। अब बढ़ते हैं आगे, मानक मुक्त ऊर्जा या गिब्स मुक्त ऊर्जा, इसके बारे में भी मैंने पहले बताया था, है ना। जो चीजें या जो ऊर्जाएं हिडन रहती हैं वो गिब्स मुक्त ऊर्जाएं कहलाती हैं। क्लियर? तो वो किस तरह होंगी, उनमें संबंध क्या होगा, तो सबसे पहले बताया कि परिभाषा के माध्यम से कि कोई भी गिब्स मुक्त ऊर्जा है वो किसी भी वस्तु के कार्य जो करता है उसके बराबर होती है, यानी गिब्स मुक्त ऊर्जा किसी भी किए गए कार्य के ऋणात्मक मान के बराबर होती है। तो परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। विद्युत रासायनिक सेल में रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है, अर्थात कार्य किया जाता है, और वो कार्य सेल के विद्युत वाहक बल और आवेश के गुणनफल के बराबर। विद्युत वाहक बल ई सेल और आवेश एफ, विद्युत आवेश के गुणनफल के बराबर होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो अब ये तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये क्या कह रहा है, अब ये कह रहे हैं कि अर्थात वी डब्ल्यू किया गया कार्य आवेश और विभव के बराबर, गुणनफल के बराबर, तो डब्ल्यू बराबर एन एफ ई सेल होता है। यहाँ तक तो समझ में आया हुआ है, लेकिन वहीं पर जो ऊर्जा आप बता रहे हो वो ऊर्जा गिब्स मुक्त ऊर्जा है, यानी W बराबर डेल जी।
राइट? यस और नो, जल्दी बताओ, बात पता है? तो अपन देखते हैं कि W बराबर माइनस किए गई ऋणात्मक कार्य के बराबर होगा, क्योंकि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया तब तक नहीं होती जब तक डेल जी का मान ऋणात्मक नहीं होता। ऋणात्मक होगा तभी क्रिया संपन्न होगी। और ऋणात्मक क्यों? क्योंकि आप जितना कार्य करेंगे ऊर्जा उतनी ही घटती चली जाएगी। कार्य बढ़ेगा ऊर्जा घटेगी, फिर कार्य बढ़ेगा ऊर्जा घटेगी। तो घटने को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ऋणात्मक निशान से। क्लियर? मैं एक एक शब्द क्लियर कर रही हूँ, कोशिश करो आपको सबको वो चीजें क्लियर हो जाए। एक और तुलना करो, इसका मान भी एन एफ ई सेल होता है, याद है, बताया था पीछे। तो दोनों को माइनस से गुणा करो तो ये हो गया, ठीक है। अब आता है यहाँ सेल की मानक परिस्थितियां, डेल जी बराबर डेल जी नॉट, याद है पीछे बताया था। तो ई सेल बराबर ई नॉट सेल, तो डेल जी नॉट बराबर minus N F E naught cell. शायद यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये पीछे सब किया हुआ है, वही यहाँ पर बताया गया है। ओके, चलें आगे। चलो, चूंकि ई नॉट सेल, क्योंकि हम पीछे ई सेल मानक परिस्थितियों में सेल का मान जीरो था, तो ई नॉट सेल बराबर two point three zero three R T upon N F log K C. साम्यावस्था स्थिरांक का वैल्यू आ गई, वो समीकरण यहाँ पर काम आ रही है। ये कहाँ से आई है, किसमें आया संबंध? ncert समीकरण और साम्यावस्था स्थिरांक वाला। तो यहाँ पर आप ई सेल की जगह E naught del G naught minus N F into लिख दिया, यस और नो, बात क्लियर हो गई होगी। ये क्यों लिखा डायरेक्ट, ये आर टी और यही क्यों लिखा डायरेक्ट, ये सब क्यों हटा दिया? क्योंकि ये सब स्थिरांक है, इनकी वैल्यू फिक्स है, तो ये इनको बार बार नहीं लिखना है। और ये ऋणात्मक निशान ये बताता है कि जितनी ज्यादा गिब्स ऊर्जा का मान होगा, केसी का मान उतना ही कम होगा। या यूं कह दें, साम्यावस्था में जब कोई भी रिएक्शन होती है तो गिब्स ऊर्जा का मान उतना ही ज्यादा ऋणात्मक होता है। तो इनका संबंध आपको समझ में आ गया होगा, बात क्लियर हो गई होगी। तो यहाँ पर ये तो टॉपिक क्लियर है कि साम्यावस्था और इनमें संबंध कैसा होता है। तो अब एक क्वेश्चन मैं देकर जा रही हूं जिसके लिए आपको ncert समीकरण के माध्यम से आपको क्या लेना है, ncert समीकरण को यूज करते हुए सेल आरेख बनाना है और ई सेल यानी सेल विभव का मान बताना है, राइट। तो फटाफट क्वेश्चन देखेंगे, एग्जाम्पल्स जो हैं आपके। पहला क्वेश्चन ये है, एम जी इसकी वैल्यू दी गई है, ये सेल आपको लिखकर बताया गया है, ये सेल आरेख है, ठीक है, ओके। अब सेल आरेख से आपको क्या लिखना है, सेल अभिक्रिया और सेल विभव निकालना है। क्लियर बच्चों, बात समझ में आई? अगर आप ये चीज करेंगे आज तो आपको पता चलेगा कि ncert समीकरण से क्वेश्चंस कैसे आते हैं। और अगर आपको नहीं आए तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपको ये क्वेश्चन हल करवाऊंगी। उसके लिए आपको कमेंट में लिखना है ये बात और डिस्क्रिप्शन में जाके होमवर्क भी ले लेना है। और मैंने बताया था जो सारणी है इलेक्ट्रोड विभव वाली, वो भी वहां से आपको ले लेनी है, राइट। तो अब जल्दी से फटाफट आप जितना आज हमने पढ़ा है वो सब आप करेंगे, अच्छे से रिवीजन करेंगे। आज की क्लास में जो कुछ भी आपने पढ़ा है उसका नोट्स जरूर बना लें, उसको रिवाइज जरूर कर लें। तो वो जो एग्जाम्पल्स हमने लिए थे वो आज डिस्कस करके आगे बढ़ेंगे। उससे पहले एक नजर आज के टॉपिक्स पर। आज का टॉपिक क्या है बच्चों, आज हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे विद्युत रासायनिक श्रेणी। विद्युत रासायनिक सेल पढ़ा, उसमें जो इलेक्ट्रोड्स काम में आ रहे हैं या धातुएं जो इलेक्ट्रोड के रूप में यूज की जा रही है, उनका एक्चुअल में विभव कैसे होता है, वो किस तरह से काम करती है, कब उनका ऑक्सीकरण होता है, कब उनका अपचयन होता है, ये सब हम यहाँ डिस्कस करेंगे। साथ ही हम पढ़ेंगे क्या, फेराडे के विद्युत अपघटन के नियम, यानी हम पढ़ेंगे यहाँ विद्युत अपघटन क्या होता है और इसके नियम जो फेराडे ने सबसे पहले बताए थे उन पर डिस्कस करेंगे। इवन उसके ऊपर क्वेश्चंस भी देखेंगे। साथ ही साथ कोलराउश नियम, बेटा ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दो नंबर का क्वेश्चन आना है। कैसे आएगा क्वेश्चन, ये मैं क्वेश्चन लास्ट तक जब आप क्लास में रहेंगे तभी मालूम चलेगा, इसलिए प्रॉमिस करो कि आप एंड तक जुड़े रहेंगे। जल्दी से कमेंट में लिखो यस मैम, ओके जी ओके, चले आगे, डन। चलते हैं आगे। आज शुरू करते हैं अपना टॉपिक जो क्या है बच्चों, आज अपना टॉपिक। अच्छा ओहो मैडम आप तो फ्लो फ्लो में बोल जाते हैं। नहीं नहीं, पहले कल जो क्लास में आपको एग्जाम्पल दिए थे वो हल करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। डन। अरे इतना डर क्यों जाते हो तुम, घबराया नहीं करो, है ना, डरने की क्या बात है जब हम हैं साथ, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। अब एग्जाम्पल क्या था, एग्जाम्पल था आपका, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। एग्जाम्पल था बेटा मैग्नीशियम Mg Mg plus two, इसकी ये क्या है, सांद्रता, राइट। धातु आयन की सांद्रता, ये धातु आयन की सांद्रता और ये धातु आयन। अगर ऐसा दिया गया है तो हमें इसको कैसे हल करना चाहिए। साथ में इसका सेल विभव भी दिया जाता है, ई सेल जो होता है उसके मान भी अपने को दिए जाएंगे। अपने को मानक इलेक्ट्रोड विभव ज्ञात करना है, राइट, और उसके बाद सेल विभव ज्ञात करना है। दो चीजें ज्ञात करनी है, क्या क्या मैं लिख दे रही हूं। एक तो सेल विभव।
विभव, जो किससे ज्ञात करना है? ncert समीकरण से, और दूसरा मानक इलेक्ट्रोड विभव, राइट, सेल का मानक इलेक्ट्रोड, दोनों ज्ञात करने हैं। पहले क्वेश्चन क्या कह रहा है वो ध्यान दें। आपको ncert समीकरण से सेल विभव चाहिए तो आपको ncert समीकरण पता हो। ncert समीकरण क्या होती है? ncert समीकरण होती है ई सेल बराबर E naught cell minus zero point zero five nine upon N log क्या उत्पाद की सांद्रता बटा अभिकारक की सांद्रता। यस और नो जल्दी से कमेंट में बताएंगे फटाफट। देखो बच्चों, आपके समक्ष यदि मैं लिख रही हूं कोई चीज, इसका मतलब मैं ये चाहती हूं कि आपको भी ऐसे ही याद रहे, है ना। मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत का कोई विकल्प नहीं तो सफलता आपके कदमों में होगी, इसमें भी कोई दोहराए नहीं, राइट। तो फटाफट फटाफट देखो जल्दी से, तो हम लोग शुरुआत यहीं से करेंगे। तो अपने को क्या चाहिए? ई नॉट सेल चाहिए। याद करो मैंने ई नॉट सेल निकालने का एक फॉर्मूला बताया था, मानक इलेक्ट्रोड विभव या सेल का विद्युत वाहक बल E cathode minus E anode, right. जल्दी से लिखो कमेंट में यस मैम, फटाफट जिसको आता है वो फटाफट टाइप करके भेज दे जल्दी से जल्दी। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे अपन कुछ इस प्रकार, अपन इनकी सेल अभिक्रियाएं लिखेंगे एनोड और कैथोड पर। सेल अभिक्रियाएं आपके सामने हैं, राइट। इसे हम अर्ध सेल अभिक्रिया कहें तो ज्यादा ठीक लगेगा। उसके बाद में आपने सेल अभिक्रिया लिख दी। सेल अभिक्रिया लिखने से आपको ये पता चल गया कि ये क्या है एनोड और ये क्या है आपका कैथोड। यस और नो, इस बात की कैसे क्लियरिटी हो कि कौन एनोड कौन कैथोड, बस इतना ही है। एक ही ट्रिक आप जान लें, एनोड कब और कैथोड कब। एनोड तब होता है जब धातु लिखी गई है और धातु से धातु आयन बन रहा है। इस धातु से धातु आयन बन रहा है तो हमेशा ये एनोड की तरह कार्य करेगा, और धातु आयन से जब धातु बनता है बेटा हमेशा वो कैथोड की तरह कार्य करेगा। इसमें कोई दो राय नहीं है, जान लें। अगर नहीं याद रहता है तो धातु से धातु आयन एनोड। आगे वही लोग रहते हैं जो धनवान होते हैं, हाँ या ना? अपन कहीं भी जाते हैं तो पैसे वाले लोगों को आगे आगे खड़ा करते हैं कि नहीं? तो वहीं पर धनवान लोग, यानी कि पहले उनके पास क्या हो, पैसा हो, तभी तो वो देंगे ना इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन होंगे तभी वो देंगे। इसके पास है तो इसने दिया, इसके पास नहीं है तो इसने लिया।
क्लियर जी, क्लियर? यस लिख दें, यस मैम लिख दें, फटाफट लिख दें। अब चलते हैं आगे अपन। अब ncert समीकरण से पहले अपने को ई नॉट सेल निकालना है। तो ncert समीकरण के लिए तो अपने को चाहिए, सॉरी क्या चाहिए, ई नॉट सेल चाहिए। तो ई नॉट सेल के लिए अपन क्या लिखेंगे, E cathode minus E anode. Yes और नो से फटाफट, यस मैम, कैथोड। क्लियर। अब इनकी वैल्यू आपको इसकी पता है, इसकी अपने को कुछ मान याद रखने, जैसे हाइड्रोजन का 0.0 है, जिंक का 0.76 होता है, कॉपर का 0.34 होता है, मैग्नीशियम का 2.36 होता है। तो ये कुछ कुछ है, चार पांच जो मैं सारणी है, वो वैसे तो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी थी, फिर भी मैं आज लेकर आई हूँ आप बच्चों के लिए। मुझे पता है कि मेरे बच्चे कहीं रुक ना जाए किस चीज को लेकर, तो मैं आज लेकर आई हूँ, वो मैं आप समझाऊंगी भी आपको। ओके, तो डरो नहीं। तो बात समझ में आ गई। तो अपने को ई नॉट सेल की वैल्यू मालूम चल गई। अब हम ई सेल निकाल सकते हैं। ई नॉट सेल समीकरण में एन की वैल्यू दो कहां से आई मैडम? बेटा मैग्नीशियम पे कितना चार्ज है राजा? प्लस टू। एन क्या है? आयनों की संख्या, धनायन या ऋणायन की संख्या, टू लिख दिया। उसके बाद लोग, उत्पाद और ये बट्टा अभिकारक, हाँ या ना? उत्पाद और अभिकारक की सांद्रताएं लिख दी, यस और नो जल्दी बताएंगे। लिख दीजिए, लिख दी। ये आया कैलकुलेशन, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद में ये रहा आपका आंसर। डन, समझ में आ गया। आई होप आपने ऐसे ही निकाला होगा, जिसने नहीं निकाला है वो यहां से उतार सकता है। चले आगे, सेकंड क्वेश्चन। टिन जिसकी मोलरता इतनी है, कंसंट्रेशन, और ये कंसंट्रेशन इतनी है। ओके डन। तो अब अपने को यहाँ पर भी सिमिलरली क्या करना है, क्या ज्ञात करना है बच्चों, अपने को भी यहाँ पर वहीं पर सेल का मानक विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव और क्या सेल विभव। तो आपको ये क्वेश्चन भी ऐसे ही करना है जैसे मैंने पहले बताया था। पहले अर्ध सेल अभिक्रिया लिखेंगे, उसके बाद में सेल अभिक्रिया लिखेंगे, ई सेल अभिक्रिया आपकी आ गई। उसके बाद में अपन लिखेंगे ncert समीकरण, ई नॉट सेल की वैल्यू निकालेंगे अपन। ये है आपका क्या, किसकी वैल्यू है, टिन की, सेल विभव है, ठीक है। तो अपन ने मानक सेल विभव आ गया। अब ई सेल, पूरे सेल जो है उसका सेल विभव कैसे होगा, तो निकाल दिया, ये रहा आपका आंसर। ये क्वेश्चन कंफर्म आते हैं, <clears throat> आप चाहें तो डबल इंपॉर्टेंट स्टार लगा दें और याद कर लेना एग्जाम वाले दिन कि मैडम ने कहा था कि ये क्वेश्चन आएगा और ये आज आ गया है। 101% मैं कह रही हूँ बेटा, मेरा अनुभव ये है कि जो क्वेश्चन हमने कराए हैं वो एग्जाम में वैसे ही आए हैं। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि आप क्वेश्चन कर लें। सेकंड बात, एक बात और याद आ गई है तो यहाँ बता देती हूँ, जैसे क्वेश्चन का आया, बच्चे पूछ रहे हैं कि मैम अपना सिलेबस पूरा हो जाएगा क्या? बिल्कुल हो जाएगा। एग्जाम से पहले ये कहूँ दिसंबर तक आपका सिलेबस पूरा कराने की कोशिश पूरी की जा रही है। साथ ही कुछ बच्चे कह रहे थे कि मैडम सिलेबस के अकॉर्डिंग, बिल्कुल बेटा जो सिलेबस में है वैसे ही चल रहा है, जितने सिलेबस में टॉपिक्स हैं वैसे ही पढ़ा रही हूँ। इवन नीट के बच्चों के लिए तो पूरा ही है ना, जो कटा हुआ पार्ट है वो तो नहीं है, वहां तो सब आएगा ना। तो मैं कोशिश कर रही हूँ उन चीजों को भी टच करते हुए तुम्हें पढ़ाऊं। तो जो क्वेश्चंस आप कमेंट में मुझसे पूछ रहे हो उनके आंसर देने की मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ, पर मैं ये चाहती हूँ कि जब मैं पढ़ा रही हूँ उस समय आप बिल्कुल पढ़ें, उसके बाद में कमेंट में छोड़ जाएं, मैं बिल्कुल आपको उसका आंसर कर जाऊंगी, क्योंकि ध्यान को डाइवर्ट नहीं करें बेटा, इधर से उधर हो गया तो दिक्कत हो जाती है। राइट, बात समझ में आई? इतना तो आप सीखो गुरुओं से, है ना। भगवान ने भी गुरु को अपने से ऊपर दर्जा दिया है, तो आप भी थोड़ा तो हमारी बात सुनो राजा। क्लियर? चलें? ओके जी, ओके। अब अपना टॉपिक आता है आज का, जो अपन ने पढ़ा है क्या, विद्युत रासायनिक श्रेणी। विद्युत रासायनिक श्रेणी का क्या मतलब है यहाँ पर? विद्युत रासायनिक श्रेणी ये कहती है कि आप इलेक्ट्रोड पढ़ते हैं, विद्युत अपघटन पढ़ते हैं, जो भी आप पढ़ते हैं वहां धातु की छड़ काम आती है। जब वो धातु की छड़ काम आती है तो कौन सी धातु पर ऑक्सीकरण होता है, कौन सी का अपचयन होता है, या आपकी भाषा में मैं कहूं तो कौन सी छड़ इलेक्ट्रॉन ज्यादा देगी, कौन सी इलेक्ट्रॉन लेगी और कब ये कार्य होगा। तो आपके सामने एक विद्युत रासायनिक श्रेणी मैंने रखी है जो ये बताती है क्या कि यहां पर जो हाइड्रोजन है बेटा, दिख रहा है आपको कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है हाइड्रोजन कहाँ है? ये रहा, दिखा बेटे? जल्दी बोलो यस और नो। तो बेटा हमेशा ध्यान रखो, हाइड्रोजन से ऊपर और हाइड्रोजन से नीचे, हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी तत्व हैं वो सब ऑक्सीकरण की क्रिया प्रदर्शित करते हैं, यानी इन सब का क्या होता है, अपचायक विभव। ठीक, बात समझ में आ गई होगी। यस और नो फटाफट बताएंगे जल्दी से।
जो अपचायक होते हैं उनका ऑक्सीकरण होता है, राइट। ऑक्सीकरण क्या होता है जरा ध्यान से सुनना, और कॉपी पेन तो लेकर बैठे हो, रोज नहीं कहूंगी मैं मेरे बच्चों को, पता है ना, नोट्स बना रहे हो ना, यस। तो लिखना, ऑक्सीकरण का मतलब होता है जो इलेक्ट्रॉन दान करने की कैपेसिटी रखते हैं। क्या करते हैं? इलेक्ट्रॉन दान करने की कैपेसिटी रखते हैं। वहीं पर जिनका अपचयन होता है वो ऑक्सीकारक होते हैं। क्या होते हैं भाई? ऑक्सीकारक होते हैं। जिनका ऑक्सीकरण होता है वो अपचायक होते हैं, और जिनका अपचयन होता है वो ऑक्सीकारक होते हैं। क्लियर? जो इलेक्ट्रॉन दान देते हैं वो ऑक्सीकरण होते हैं। अभी लिख लो, उनका हमेशा ऑक्सीकरण होता है और वो अपचायक कहलाते हैं। ठीक। और जिनका जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं उनका अपचयन होता है और वो ऑक्सीकारक कहलाते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को, क्लियर हो गई? अच्छा चलो मैं लिख भी देती हूँ एक चीज और, मुझे पता है कि ये चीजें कंफ्यूजिंग है तो मैं लिख देती हूँ। ऑक्सीकारक, ठीक है, ऑक्सीकारक वो होते हैं जो दूसरों का ऑक्सीकरण करते हैं और स्वयं का अपचयन करते हैं, राइट? हाँ या ना? दूसरों का क्या करेंगे? ऑक्सीकरण, और स्वयं का क्या करेंगे? अपचयन। यानी ये हमेशा क्या करेंगे? ऑक्सीकारक क्या करेंगे? हमेशा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेंगे। तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया जिस तत्व ने, उस तत्व का क्या हो गया? अपचयन। हाँ या ना? वही अपचायक क्या होते हैं? अपचायक क्या होते हैं? जो इलेक्ट्रॉन दान करते हैं। जो तत्व इलेक्ट्रॉन का दान करता है उसका स्वयं का क्या हो जाता है? ऑक्सीकरण। यस और नो जल्दी से बताएंगे, इससे इजी मेथड नहीं हो सकता ऑक्सीकरण और अपचयन। ठीक, अब हमें कैसे पता चलेगा इनमें मैडम इलेक्ट्रॉन दान कर रहे हैं, क्लियर? अब आप देखेंगे कि ऑक्सीकरण जब हो रहा है तो सबका विभव का मान क्या आ रहा है? नेगेटिव। ऑक्सीकरण विभव है ये, और ये अपचयन विभव, सबका मान क्या आ रहा है? पॉजिटिव। यस और नो, जल्दी बताओ। रिएक्शन में सबके मान नेगेटिव है, इसका मतलब यहाँ सबका ऑक्सीकरण है। यस और नो, बात समझ में आ गई होगी। जरा ध्यान दें, ध्यान दें भाई। क्लियर? माइनस में हमेशा क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। प्लस में हमेशा क्या होता है? अपचयन होता है। क्लियर? ऊपर जो धातुएं हैं वो नीचे वाली धातु के साथ जब भी होंगी तो ये हमेशा एनोड पर और ये हमेशा कैथोड पर होंगी। क्लियर? अच्छा, मैं यू सही से लिख देती हूँ। कहाँ होंगी? ये हाइड्रोजन था ना, मैं इसको क्यों हटा दी हूँ भाई? यहाँ पर हमेशा ये क्या होंगे? कैथोड पर, राइट। हाइड्रोजन से ऊपर एनोड, हाइड्रोजन से नीचे कैथोड। क्लियर? बात समझ में आ गई। तो अब चलते हैं हम आगे। श्रेणी समझ में आई, ऑक्सीकरण अपचयन क्लियर हुआ, सबका हो जाना चाहिए। चले, डन। अब आता है टॉपिक विद्युत रासायनिक श्रेणी के गुण। हम ये श्रेणी पढ़ ही क्यों रहे हैं भाई? क्या जरूरत आन पड़ी जो इसको पढ़ना पड़ा? जरूरतें होती हैं तभी चीजें पढ़ी जाती है, ऐसा है, बिल्कुल है, ये फैक्ट है, पर है, सच है, ठीक है। तो कहा किसी युग्म का मानक इलेक्ट्रोड विभव धनात्मक है, जितना पॉजिटिव में है, तो इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रोड से जोड़ने पर इलेक्ट्रॉन पर अपचयन होता है। पीछे बताया है, जितना धनायन उतना अपचयन होता है। क्लियर? और मानक इलेक्ट्रोड विभव जोड़ने पर कॉपर का क्या हो जाता है? धनात्मक ध्रुव कैथोड कहलाता। बात समझ में आ गई? यस और नो? इलेक्ट्रोड विभव जितना धनात्मक वो उतना ही क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखेगा और उस वो कैथोड की तरह कार्य करेगा। सेकंड, किसी युग्म का मानक इलेक्ट्रोड विभव जितना ऋणात्मक है, हाँ या ना, जितना ऋणात्मक है उस पर ऑक्सीकरण होता है। हो रहा है कि नहीं हो रहा है? पीछे देखा था ना अभी स्लाइड में, या यस और नो फटाफट बताओ। ऊपर था ना माइनस में सब, तो ये हो गया। तो यहाँ पर ये हमेशा किस पर कार्य करेगा भाई? एनोड पर कार्य करेगा। बात समझ में आई? जैसे कॉपर की श्रेणी में ये अपचयन और जिंक की श्रेणी में ये ऑक्सीकरण। ये विभव कौन सा है? ऑक्सीकरण विभव या अपचायक विभव, ये ऑक्सीकारक। यस और नो? फटाफट लिख दो, जल्दी से लिख दो बेटा, बहुत जरूरी है ये, एग्जाम की दृष्टि से भी बहुत जरूरी है। चलते हैं आगे। मानक इलेक्ट्रोड विभव का अधिक ऋणात्मक मान यह प्रदर्शित करता है कि धनायन बनाने की प्रवृत्ति अधिक है। क्यों कह रहा है ये ऐसा? धनवान लोग धन का दान करते हैं, इलेक्ट्रॉन देगा तो धनवान है तभी तो दे रहा है। क्लियर हो गई बात। तो पॉजिटिव चार्ज ज्यादा कंटेन करेगा। सेकंड, मानक इलेक्ट्रोड जितना धनात्मक मान प्रदर्शित करता है वो ऋणायन बनाने की प्रवृत्ति अधिक होती है। यानी इलेक्ट्रॉन यदि पहले से ही प्लस है, इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो वो हमेशा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा। एक बात ध्यान रखना, जिन शब्दों पे कंफ्यूजन होता है वो बताती हूँ। एक तो किसी पर धन चार्ज होना है ना, ये धनायन है। एक तो किसी तत्व पर धनायन होना, एक कोई तत्व इलेक्ट्रॉन से धनी होना, फर्क है। अगर किसी तत्व में पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब इसके पास इलेक्ट्रॉन में कमी है, और किसी के पास में यदि तत्व पर ऋणावेश है तो वो इलेक्ट्रॉन धनी है। बात समझ में आई? शब्दों के फर्क समझो राजा। धनायन है तो इलेक्ट्रॉन की कमी है और ऋणायन है तो इलेक्ट्रॉन की अधिकता है। तो ये कह रहा है कि मानक इलेक्ट्रोड विभव का अधिक धनात्मक मान, अधिक धनात्मक मतलब पॉजिटिव चार्ज, तो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो वो क्या करना चाहेगा? इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा। इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा तो उस पर कौन सा चार्ज आएगा? नेगेटिव चार्ज आएगा। डन, क्लियर? ये शब्द खा जाते हैं हमें, तो समझ में आती है बातें, पर शब्दों में हम गुम हो जाते हैं, भूल भुलैया हो जाती है। अब नहीं, इसको उतारो फटाफट, तत्वों के अर्थ समझ में आने चाहिए। क्लियर? बात समझ में आई? ओके जी, ओके। अब अपन चलते हैं अपना, अब चलते हैं दूसरा अगला टॉपिक है, जो पदार्थ हाइड्रोजन गैस से क्या है भाई, प्रबल है।
प्रबल अपचायक है, अपचायक है यानी ऑक्सीकरण हो रहा है, राइट। उनका मानक इलेक्ट्रोड विभव हमेशा क्या होगा? ऋणात्मक। शायद अब मुझे बताने की जरूरत नहीं, अब आपको आइडिया लग गया है। और उनको विद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन से कहां रखा गया है? ऊपर रखा गया है। क्लियर जी? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आगे देखो, जो दुर्बल अपचायक हैं या यूं कहूं जिनका अपचयन हो रहा है, उनके इलेक्ट्रोड विभव का मान जल्दी लिखो राजा, कमेंट में लिख तो सकते हो ना बेटे, लिखो। बातें नहीं, अरे बातें क्यों कर रहे हो भाई, बाद में कर लेना। जो लोग तुम्हें कह रहे हैं ना कि बात करो बाद में पढ़ लेना, उन्हें कहो रुक जाओ, बाद में करेंगे बातें, पहले पढ़ाई करेंगे। उन्हें रोको, उनको कहो अगर वास्तव में तुम मुझसे बात करना चाहते हो या चाहती हो तो तुम मेरे को लास्ट में क्लास होने के बाद बात करो। अगर वो सच में तुमसे बात करना चाहते हैं तो वास्तव में वो तुम्हारी पढ़ाई के बीच में बैरियर नहीं बनेंगे। साथ वही होता है, प्यार वही होता है। और जो तुम्हें पढ़ाई में डिस्टर्ब कर रहा है इसका मतलब वो प्यार नहीं है, वो केवल और केवल ध्यान को डिस्ट्रैक्ट कर रहा है। ये बातों को ध्यान रखो। तो विद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन से नीचे रखा गया है। क्लियर? बात समझ में आ गई, ये तो हमें पता थी, क्लियर भी हो गई। अब आता है अगला गुण, इलेक्ट्रोड युग्म अपचायक प्रबल होता है तो ऑक्सीकरण, ऑक्सीकारक दुर्बल, और वहीं पर उदाहरण सोडियम धातु युग्म में सोडियम एक प्रबल अपचायक है तो सोडियम आयन दुर्बल ऑक्सीकारक है। अपचायक है यानी इसका ऑक्सीकरण होगा। बताओ बच्चों क्यों होगा, पता है क्यों? क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन है, अधिक है, और ये इलेक्ट्रॉन दान करेगा तो ये ऑक्सीकरण हुआ ना इसका खुद का। वहीं पर अगर मैं Na प्लस की बात करूं, इलेक्ट्रॉन की क्या है कमी, तो ये इलेक्ट्रॉन दान नहीं करेगा, ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा। जो ग्रहण करते हैं उनका क्या होता है? अपचयन, यानी ये दुर्बल ऑक्सीकारक है।
बात समझ में आ गई? दुर्बल ऑक्सीकारक अपचयन, प्रबल अपचायक ऑक्सीकरण, यस और नो। अब शायद शब्दों में नहीं फंसोगे, जहां तक मेरा आइडिया है कि मैंने शब्दों को क्लियर कर दिया, अब किसी को कोई दिक्कत नहीं आ सकती। ओके डन, चलते हैं आगे। अब एक बात बताओ, इस क्लोरीन और Cl माइनस में बता दो तुम, Cl2 और Cl माइनस में जल्दी बता देना फटाफट। इसी प्रकार Cl2 और Cl माइनस में जल्दी बताओ कौन क्या है। Cl2 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन किसके पास है? Cl माइनस के पास है। ये इलेक्ट्रॉन देगा तो ये क्या है? प्रबल अपचायक, हाँ या ना? और ये क्या है? ये अपचायक है, ये ऑक्सीकारक है। डन, बात समझ में आ गई? फटाफट उतारो जल्दी से जल्दी, कोई ज्यादा सवाल जवाब नहीं, अभी चलते हैं आगे। इसी प्रकार सी युग में Cl2 आयन प्रबल अपचायक है और Cl माइनस, ये तो गायब ही कर दिया, Cl माइनस। क्लियर? अब चलते हैं आगे। इलेक्ट्रोड के अपचयन विभव का ऋणात्मक मान जितना कम होता है वो कैथोड पर जमा होते हैं, उतनी ही अधिक होती है श्रेणी में ऊपर से नीचे आते हैं। धात्विक तत्वों में वैद्युत अपघट्य पर कैथोड पर जमने की प्रवृत्ति बढ़ती है। तो पता है, कोई इश्यू है ही नहीं, हम बात करके आए। क्लियर हो गए सारे टॉपिक्स। रासायनिक श्रेणी के गुण शायद क्लियर है, मैं शॉर्ट में बोल रही हूँ, जल्दी बात को ध्यान रखना। ऊपर से नीचे और चलते हैं तो सबसे ऊपर जो लिखे गए हैं वो हमेशा क्या है? अपचायक हैं, नीचे वाले ऑक्सीकारक हैं। या यूं कह दूं कि ऊपर वाले हमेशा ऑक्सीकरण करते हैं, नीचे वाले अपचयन करते हैं। हाइड्रोजन से जो ऊपर है उनका मान हमेशा ऋणात्मक होगा, विभव का मान, और हाइड्रोजन से जो नीचे होते हैं उनका मान हमेशा धनात्मक होगा। क्लियर? जब कोई भी इलेक्ट्रॉन जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होगी वो इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा यानी अपचयन करेगा, और इलेक्ट्रॉन देना चाहेगा वो ऑक्सीकरण करेगा। दैट्स इट. इस पूरी सारणी का सार इतना ही है। ओके, चलूं आगे। अब चलती हूं मैं थोड़े से धातुओं के दिन विद्युतीय लक्षण यानी रासायनिक अनुप्रयोग क्या है, ये कहां पर काम में लिए जाएंगे। धन विद्युतीय तत्व, धातु धनायन बनाने की प्रवृत्ति ज्यादा रखता है। धातु सोडियम है, जैसे Na है, ये Na प्लस में कन्वर्ट करने में हर वो कोशिश करेगा जो वो चाहता है कि मैं इसमें आ जाऊं, तो वो हर वो संभव कोशिश करना चाहेगा, तो धनायन बनाने की प्रवृत्ति ज्यादा है ना, हाँ या ना। तो जब कोई भी धातु से धातु आयन बनता है तो उस समय उसका हमेशा ऑक्सीकरण होता है, राइट, और वो हमेशा एनोड पर एग्जिस्ट करती है। क्लियर? बात समझ में आई? तो देखो भाई पहला क्या है, मानक इलेक्ट्रोड विभव का मान ऋणात्मक है, उस धातु की धनायन बनाने की प्रवृत्ति उतनी अधिक है। डन। सारणी में ऊपर से नीचे आते हैं तो धनायन बनाने की प्रवृत्ति कम, मानक इलेक्ट्रोड विभव का मान क्रमशः घटता है, धनायन बनाने की प्रवृत्ति धनात्मक मान बढ़ता है और ऊपर से नीचे चलने पर धातुओं की धन विद्युतीय गुण घटता है, धनायन बनाने की प्रवृत्ति घटती है, ऋणायन बनाने की प्रवृत्ति बढ़ती है, क्योंकि ऊपर से नीचे आने पर धातुएं इलेक्ट्रॉन का दान करने की बजाय इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने में अधिक विश्वास रखती। क्लियर? बात समझ में आ गई। सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक एक क्रम है कि ये सबसे ज्यादा प्रबल ऑक्सीकरण इसका होगा, फिर इसका, फिर इसका, इसका। यानी एल्यूमिनियम और जिंक आप एक ही सेल में डाल दें तो एल्यूमिनियम जिंक से पहले इलेक्ट्रॉन दान कर देगा, तो वहां पर एल्यूमिनियम एनोड की तरह और जिंक कैथोड की तरह काम करेगा। यस और नो, फटाफट जल्दी से कमेंट में लिखो बेटे। चलते हैं आगे। धातुओं की रासायनिक अभिक्रियाशीलता। रासायनिक अभिक्रियाशीलता भी बताई थी ना, कौन एनोड पर जाएगा, कौन कैथोड पर जाएगा, कौन जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा, कौन जल्दी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, तो वो प्रवृत्ति है। इलेक्ट्रोड विभव का ऋणात्मक मान जितना अधिक होता है, अभिक्रियाशीलता उतनी ही ज्यादा। अपचयन विभव का मान ऋणात्मक मान क्रमशः घटता है, रासायनिक क्रियाशीलता क्रमशः घटती है, जबकि अधातुओं की रासायनिक क्रियाशीलता बढ़ती है, जैसे lithium, barium, strontium, lithium, barium, strontium ये क्रम रहता है, पूछा जाता है, यहाँ से क्वेश्चन आता है रासायनिक क्रियाशीलता पर। तथा क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन का क्रम कुछ इस प्रकार होता। ऊपर से नीचे आने पर क्रियाशीलता बढ़ती है या घटती है, तो जरा ध्यान दें कि धातुओं की रासायनिक क्रियाशीलता ऊपर से नीचे आने पर घटती है, वहीं पर अधातुओं की रासायनिक क्रियाशीलता बढ़ती है। पता है क्यों रासायनिक क्रियाशीलता धातुओं की क्यों घट रही है? क्योंकि धीरे धीरे आकार बढ़ता है तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की जो देने की प्रवृत्ति है वो टेंडेंसी क्या होती है, उनके साथ में परिरक्षण प्रभाव भी आ जाता है। एक प्रभाव है, मैं नहीं बोलूंगी क्योंकि वो शब्द बड़ा है।
तो वहां पर इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति धीरे धीरे कम होती जाती है, ऐसा माना जाता है, क्योंकि उसमें बहुत सारे इफेक्ट लग जाते हैं। अगर आकार में देखोगे तो वो समझ में नहीं आएगा क्योंकि वो अलग फैक्ट है। तो वहां इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति धीरे धीरे कम हो जाती है, तो क्रियाशीलता भी कम। वहीं पर अगर आप हेलोजन्स की बात करें तो वहां पर इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति वहां पर देखें या यहां पर देखें तो यहां पर क्या है, रासायनिक क्रियाशीलता बढ़ रही है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। तो ध्यान दो ताकि बातें बिल्कुल क्लियर हो जाएं। डन? ओके जी, ओके। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर जो आता है विद्युत अपघटन। कैसे आया ये टॉपिक, कैसे कोरिलेट हो रहा है? आपने इलेक्ट्रोड पढ़ लिया, इलेक्ट्रोड और सॉल्यूशन के बीच में रिएक्शन विभव पढ़ लिया, विभव कौन कौन से होते हैं वो पढ़ लिया, और वो विभव कहां से आए वो श्रेणी पढ़ ली। अब जब विभव उत्पन्न हो रहा है छड़ और सॉल्यूशन में, तो क्या वो सॉल्यूशन आपको पता नहीं होने चाहिए? होने चाहिए। तो वो सॉल्यूशन कैसे होंगे? विद्युत अपघटनी सॉल्यूशंस, विलयन, यानी विद्युत अपघटनी विलयन कौन से होते हैं? वे विलयन जो, या यूं कहूं वे लवण जो जल में घोलने पर अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? हम उन्हें कहते हैं विद्युत अपघटनी विलयन। अगर किसी लवण को, फॉर एग्जाम्पल, या यूं कहूं अम्ल या क्षार को आपने एक पात्र में लिया, ये था जल, और जल में डाला आपने NaCl, जल में डाला आपने NaOH, जल में डाला आपने HCl। यस और नो? फटाफट बोलो, डाल दिया। अगर ये जल के अणु इनके मध्य उपस्थित बंध को पूरी तरह तोड़ देता है, पूरी तरह से तोड़ देता है, तो वो जो सॉल्यूशन बनेगा वो होगा प्रबल विद्युत अपघटनी solution. Clear? Na plus Cl minus, Na plus OH minus, H plus Cl minus, यानी वैद्युत अपघटनी विलयन वह होते हैं जिसमें किसी पदार्थ को जल के अंदर घोला जाता है तो वो पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाते हैं, या यूं कहूं कि पूरी तरह से अपने आयनों में टूट जाते हैं, या पूर्ण शब्द को हटा दूं वो टूट जाते हैं, अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं, वियोजित हो जाते हैं, <clears throat> तो उसे अपन कहते हैं विद्युत अपघटन। राइट, विलयन, विद्युत अपघटनी विलयन। उतारो फटाफट जल्दी से, उतार लिया, डन। अब देखो परिभाषा क्या कह रही है। वह पदार्थ जिनको जल में घोलने पर धनायन ऋणायनों में टूट जाता है, धारा का प्रवाह करने से, तो विद्युत अपघटनी विलयन कहते हैं। यह दो प्रकार के होते हैं, दुर्बल और प्रबल। बेटा अगर कोई विद्युत अपघटनी विलयन, आप यूं कह दें कोई विलयन है उसमें धारा का प्रवाह किया, तो जो अम्ल क्षार लवण आपने डाला है अगर वो पूरी तरह से नहीं टूट रहा है, उसके उसके कुछ अंश जैसे हैं वैसे ही रह जाते हैं, तो क्या होता है? तो होता है कि वो पूरी तरह नहीं टूटा ना, तो क्या हुआ? दुर्बल। और जो पूरी तरह टूट गया वो क्या होगा? प्रबल। यानी प्रबल विद्युत अपघट्य, दुर्बल विद्युत अपघट्य समझ में आया? क्या समझ में आया कि जब किसी भी पदार्थ को जल में घोला जाता है, यदि वो पूर्णतया अपने आयनों में टूट जाता है तो वो प्रबल विद्युत अपघट्य होता है, वहीं वह पूर्णतया नहीं टूटता उसे दुर्बल विद्युत अपघट्य कहते हैं। डन, बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे। दुर्बल विद्युत अपघट्य की परिभाषा देख लो भाई, पूर्णतः आयनीकृत नहीं होते हैं तो दुर्बल विद्युत अपघट्य कहलाते हैं। दुर्बल विद्युत अपघट्य की आयनन की मात्रा को आयनन मात्रा या वियोजन की मात्रा कहते हैं। <clears throat> एक बात बताओ कि अगर आपने एक पात्र लिया और उसमें चीनी को डिसॉल्व किया, शुगर ले ली, अगर वो पूरी तरह से घुल गई है वो तो, तो अब उसमें वियोजन क्या देखोगे तुम, वो तो पूरा वियोजित हो चुका है, उसकी मात्रा ज्ञात नहीं की जा सकती। मात्रा कब ज्ञात हो? जब आपने पानी लिया और उसमें कॉपर सल्फेट डाला, कॉपर सल्फेट सब जानते हैं, अब ये नहीं कहना ये क्या होता है, तो आपने जैसे डाला तो थोड़ा थोड़ा तो कलर चेंज हुआ, ब्लू कलर हुआ, और कुछ क्रिस्टल नीचे ही रह गए, अभी भी पूरी तरह नहीं मिलाना। तो ये यहां पर अपन देखेंगे कि कितनी मात्रा वियोजित हुई है। तो प्रबल विद्युत अपघट्य में वियोजन की मात्रा कभी ज्ञात नहीं होती, किसमें ज्ञात होती है? दुर्बल विद्युत अपघट्य में। राइट, बात समझ में आ गई होगी। चलें आगे, आइए जी आइए, चलते हैं आगे।
तो दुर्बल वैद्युत अपघट्य की वियोजन की मात्रा ज्ञात करनी पड़ेगी। वियोजन की मात्रा को हमेशा किससे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा? अल्फा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अल्फा बराबर लैम्डा एम लैम्डा एम, ये है आपकी क्या वियोजन की मात्रा को यदि आप क्या कर रहे हैं, वियोजन की मात्रा को आप क्या कर रहे हैं भाई, वियोजन की मात्रा को अल्फा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये है आपकी सांद्रता पर मोलर चालकता। अब बच्चे सोच रहे होंगे कि ये क्या हुआ, मोलर चालकता कहाँ से आई? मैं बताती हूँ। चालकता मतलब आयनों का गमन, जहां धारा का प्रवाह वहां चालकता है। मोलर शब्द कब यूज होता है? जब एक मोल विलयन में धारा प्रवाहित हो रही है तो उसकी चालकता मोलर चालकता। ठीक, सी क्या है उसकी सांद्रता, सी सांद्रता पर मोलर चालकता, क्लियर। और अनंत क्या तनुता पर मोलर चालकता। अनंत तनुता मतलब जिसमें पानी की मात्रा ज्यादा है, विलायक की मात्रा ज्यादा है, विलय की मात्रा कम है और विलय बहुत कम मात्रा में डिसॉल्व हुआ है, इसलिए वो दुर्बल विद्युत अपघट्य है। क्लियर, बात समझ में आ गई? ठीक है जी, ठीक है। दुर्बल विद्युत अपघट्य की तुलना में तनुता बढ़ाने पर इनकी वियोजन की मात्रा बढ़ जाती है। देखो क्या कह रहे हैं, दुर्बल विद्युत अपघट्य की तनुता बढ़ाने पर वियोजन की मात्रा बढ़ जाती, क्योंकि तनु तभी होगा जब क्या होगा, वो आयन टूटेंगे, राइट। अब आयन यदि ज्यादा है तो वो कंसंट्रेट फॉर्म में है, आयन जितने थे उतने ही रहे और पानी बढ़ता चला गया तो क्या हो गया, तनु हो गया। तनु बढ़ता जा रहा है, आयन तो उतने ही है, तो तनुता बढ़ने पर वियोजन की मात्रा बढ़ रही है, तो वही बढ़ वही टूटते रहेंगे, बाकी और तो कोई नया आएगा नहीं, कंसंट्रेट तो वो होगा नहीं। क्लियर, बात समझ में आ गई? ठीक है, चलो जी चलो, अब चलते हैं आगे। अब अगला पॉइंट क्या कहता है? अब अगला पॉइंट कहता है कि दुर्बल विद्युत अपघट्य के उदाहरण, दुर्बल विद्युत अपघट्य के उदाहरण क्या है भाई? एसिटिक अम्ल है, दुर्बल अम्ल है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, दुर्बल क्षार है, H C N, H C C L two, Z N C L two आदि अन्य लवण है।
जो दुर्बल प्रवृत्ति के हैं, यानी इसको यदि जल में या किसी कार्बनिक विलायक में डिसॉल्व किया जाता है तो ये पूर्णतया अपने आयनों में विभक्त नहीं हो। इसीलिए हम वहां चेक करेंगे कि कितनी मात्रा वियोजित हुई, तो वहां वियोजन की मात्रा ज्ञात की जाए। क्लियर? बात समझ में आ गई? चलते हैं आगे। प्रबल विद्युत अपघट्य पता है क्या होते हैं, जो पूर्णतः टूट जाते हैं, सोडियम, KCl, NaOH। बच्चों जरा ध्यान देना, प्रबल विद्युत अपघट्य और दुर्बल विद्युत अपघट्य की सांद्रताएं अपन पढ़ेंगे तो वहां पर अपने को एक साइंटिस्ट आएगा, उसने इनकी चालकता के बारे में बताया है जिसे कोलराउश कहते हैं। वहां पर आपको प्रबल विद्युत अपघट्य भी चाहिएगा और दुर्बल भी चाहिएगा, तो ध्यान रखना कि प्रबल कौन कौन से होते हैं, NaCl, KCl, NaOH, जो पूर्णतः अपने आयनों में टूटे जाते हैं, राइट, CH3 COO Na। ठीक, मैं वहां पूछूंगी, याद से उतारो जल्दी से जल्दी, बातें नहीं करो बेटा, मेरे अच्छे बच्चे हो ना तो बाद में बातें कर लेना, पहले ध्यान पढ़ाई पे। और मैं कह रही हूँ अगर आप वास्तव में पढ़ाई पर ही ध्यान दोगे तो पक्का समझ में आएगा बेटा। चलो आ जाओ, अब अपन पढ़ते हैं विद्युत अनअपघट्य, जो अपघटित होते ही नहीं है, जिनमें विद्युत का संचालन होता नहीं, जैसे ग्लूकोज, यूरिया, एथिल अल्कोहल आदि। इन सब के फॉर्मूले लिखो फटाफट, जल्दी से बताओ फॉर्मूले क्या क्या होते हैं, जल्दी बताओ, जल्दी, जरा टाइम वेस्ट मत करो भाई, चलो फटाफट, चलो चलो आगे, ओके डन, चलती हूँ आगे। अब आया फेराडे के विद्युत अपघटन के नियम। फेराडे का वैद्युत अपघटन के नियम क्या होते हैं? विद्युत अपघटन समझ में आ गया, क्लियर हो गया। अब नियम क्या कहते हैं, विद्युत अपघटन क्या कहता है? दो छड़ लगी हुई है, उनके ऊपर धारा का प्रवाह होता है, तो वो आयन एक दूसरी छड़ पर यूं कहें कि जिन पर विपरीत आवेश होते हैं उस तरफ वो क्या हो जाते हैं, एकत्रित हो जाते हैं। ध्यान दो, फेराडे ने विद्युत अपघटन के नियम दिए, वो नियम दो थे, कौन कौन से थे? प्रथम फेराडे का प्रथम नियम, फेराडे का द्वितीय नियम। तो परिभाषा देख लें फिर आगे चलते हैं, बाकी मैं डायग्राम समझाऊंगी इसको। विद्युत अपघटन पता है कि विद्युत धारा प्रवाहित करने पर जो पदार्थ अपने आयनों में टूट जाता है विद्युत अपघटन कहलाता है। दो नियम दिए थे, प्रथम नियम क्या था, फेराडे विद्युत अपघटन का प्रथम नियम और द्वितीय नियम, जिसे अपन डिस्कस करेंगे। पहला नियम, फेराडे का प्रथम नियम क्या है, जरा ध्यान देना। एक पात्र है, ठीक है, और चलो साइड में ही बना दूं ताकि क्लियर हो जाए।
एक पात्र लिया, सबको समझ में आना चाहिए, ले लिया, इस पात्र में छड़ लगा दी, ठीक, और इसे एक बैटरी से जोड़ दिया, ये प्लस, ये माइनस, ये एनोड और ये, ठीक। कहा कि जब किसी विद्युत अपघटनी पदार्थ, विद्युत अपघटनी पदार्थ में धारा का प्रवाह किया जाता है, क्या किया जाता है? धारा का प्रवाहित किया जाता है, तो धारा प्रवाह से सेल में उपस्थित इलेक्ट्रोडों पर, अलग कलर से बनाऊं क्या? लो ये लो, ये लो, दुखी नहीं हो भाई, खुश रहो। चलो बना दिया ना। जब किसी विद्युत अपघटनी पदार्थ में धारा का प्रवाह होता है तो धारा के प्रवाह से मुक्त हुई पदार्थ की मात्रा, मुक्त हुई, यूं नहीं, यहां नहीं लिखूं, उधर लिखती हूं ताकि आपको बात समझ में आ जाए। मैं चाहती हूं कि मैं इसको कोरिलेट कर दूं। तो मुक्त हुई पदार्थ की मात्रा धारा के क्या होती है? समानुपाती होती है। बात क्लियर हो गई। किसी भी सेल में उपस्थित विद्युत अपघटनी पदार्थ में जब धारा का प्रवाह होता है तो धारा प्रवाह से मुक्त हुई पदार्थ की मात्रा उस प्रवाहित धारा के समानुपाती होती है। बात समझ में आई? तो पदार्थ की मात्रा को W से और धारा को तो हम I से रिप्रेजेंट करते ही हैं। यस और नो, बात समझ में आई या नहीं? क्लियर? बात क्लियर हो गई? चलो जी चलो। तो ये यही कह रहा है, विद्युत धारा के समान पदार्थ की मुक्त मात्रा विद्युत धारा के समानुपाती पर। याद करने की जरूरत ही नहीं है, जिसने ये डायग्राम देख लिया है। तो यहाँ मुक्त हुई पदार्थ की मात्रा W, अच्छा धारा की मात्रा इसने I ना लिखकर Q लिखा है भाई, ठीक है भाई, Q लिख दो राजा। तो W समानुपाती Q, W बराबर ZQ। Z यहाँ क्या है बेटा? एक नियतांक है जिसे तुल्यांकी नियतांक भी, रासायनिक तुल्यांक भी कहते हैं। अब मैं ये डायग्राम नहीं मिटाऊंगी क्योंकि आपको ये डायग्राम बनाना है, जरूरी है, इसलिए मैं जो मैंने पढ़ा लिखा है वो सब तो पढ़ा दिया ना। अब देखो तो W बराबर Z into Q, Q क्या है? आवेश। आवेश क्या होता है? I into two, इकाई समय में प्रवाहित धारा।
क्यू की जगह आई टी लिख दिया, विद्युत धारा समय, आई बराबर एक एम्पियर और एक सेकंड हो तो डब्ल्यू बराबर जेड। यहाँ तो शायद किसी को कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए। क्लियर होगी बात, समझ में आ गई? हाँ या ना जल्दी बताओ, फटाफट कमेंट में लिखो yes ma'am. Okay done, okay जी ओके, चलते हैं आगे। चलो ओके, चलते हैं आगे। अर्थात जब एक एम्पियर धारा एक सेकंड में प्रवाहित हो रही है तो उस समय सेल में मुक्त हुई पदार्थ की मात्रा या विद्युत अपघट्य से इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुई पदार्थ की मात्रा प्रवाहित धारा के समानुपाती होती है। डन, चलते हैं आगे। फेराडे का द्वितीय नियम बताओ। आओ बेटा इधर समझते हैं। अपन एक पात्र नहीं लेकर अब दो तीन पात्र लेंगे, भिन्न भिन्न पात्र में भिन्न भिन्न वैद्युत अपघट्य हैं। ठीक, बात समझ में आ गई होगी, ले लिया, ठीक, ओके। इन वैद्युत अपघट्यों में एक समान धारा प्रवाहित की, सब में समान धारा, धारा समान समय के लिए, समय भी समान, समान समय के लिए समान धारा को क्या किया, प्रवाहित किया। जब समान समय में समान धारा को प्रवाहित किया तो भिन्न भिन्न वैद्युत अपघट्यों में भी, किनमें, भिन्न भिन्न वैद्युत अपघट्यों में भी निक्षेपित पदार्थ की मात्रा पदार्थ के तुल्यांकी भार के समानुपाती होती है। यस और नो, फटाफट बताओ। परिभाषा ये रही। अपघट्य विलयन में समान विद्युत की मात्रा प्रवाहित की जाती है तो मुक्त पदार्थ का द्रव्यमान उसके तुल्यांकी भार के समानुपाती होता है। सही है? भिन्न भिन्न क्या विद्युत अपघट्य निक्षेपित पदार्थ की मात्रा पदार्थ के तुल्यांकी भार के समानुपाती होती है। बात समझ में आ गई? तो अपन इसको कैसे लिखेंगे? पदार्थ की मात्रा और उसी का तुल्यांकी भार। अब तुल्यांकी भार क्या होता है ये सब मुझे कमेंट में लिख के बताओ। नहीं आता है तो इलेवेंथ वाले जाके वीडियो में देखो फटाफट। ये मुक्त पदार्थ की मात्रा, ठीक, दो विलयनों के लिए तो अलग अलग है ना, भिन्न भिन्न विद्युत अपघट्य, W one E one W two, तो डब्ल्यू बराबर क्या हो गया, के ई वन, ई वन, ठीक है, W one W two K E two. अगर इनका अनुपात ले तो W one upon E one बराबर W two upon E two. Yes और नो, बात क्लियर। तो हमेशा पदार्थों के तुल्यांकी भार के बराबर होता है। फैराडे का नियम आता है और इसका ये मान भी जो गणितीय रूप है वो भी पूछा जाता है, तो आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे। क्लियर, बात समझ में आई या नहीं? जल्दी बताओ, जल्दी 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 करो भाई, इतना टाइम नहीं कि आप इतना सोचें। जल्दी से उतारो, उतार लिया, अब चलते हैं आगे। फैराडे एक नियतांक है जिसका एक मोल इलेक्ट्रॉन पर स्थित आवेश को फैराडे नियतांक कहते हैं। ध्यान देना, एक मोल इलेक्ट्रॉन पर आवेश वन पॉइंट क्या six into ten to the power minus nineteen coulomb. Yes और नो, हाँ या ना? जल्दी बोलो भाई, बातें करने लग गए ना। अरे नालायकों पढ़ लो, जिंदगी सुधर जाएगी बच्चों, नहीं तो नहीं। क्लियर? ठीक है, इसे एफ से प्रदर्शित करते हैं। एक मोल इलेक्ट्रॉन एक फेराडे के बराबर है, ठीक। तो एक मोल में कणों की संख्या किसके बराबर? आवोगाद्रो संख्या के बराबर होती है नहीं एक मोल में आवोगाद्रो six point zero two two into ten to the power twenty three, ये ये लिख लो भाई ट्वेंटी थ्री, ठीक। तो बताओ अब यदि इन दोनों को आप गुणा करते हैं तो वैल्यू आती है कितनी? Nine six four eight seven. इसको अपन राउंड फिगर में ऐसे भी लिख सकते हैं nine six five double zero. Okay, तो ये रहा आपका कूलाम प्रति मोल किसी पदार्थ के एक ग्राम तुल्यांक विक्षेपित करने के लिए इतने आवेश की आवश्यकता होती है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लाइक कर दो, कमेंट कर दो, यस मैम। चलते हैं आगे। अगला टॉपिक आता है कोलराउश का। कोलराउश नियम क्या है, क्या कहना चाहता है, जरा ध्यान देना। कोलराउश कहता है कि आपके पास कोई विद्युत अपघट्य पदार्थ है, उसमें इलेक्ट्रोड लगे हुए और उसे एक बैटरी से जोड़ा गया है, ये प्लस है और ये माइनस है।
जब किसी विद्युत अपघटनीय पदार्थ में धारा का प्रवाह होता है तो उस विद्युत अपघटनीय पदार्थ की मोलर चालकता, क्या बच्चों, मोलर चालकता किसके बराबर होती है? इसी विद्युत अपघटनीय पदार्थ के धनायनों और ऋणायनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है। डायग्राम देखो, इस पदार्थ की मोलर चालकता लैम्डा एम, इसी पदार्थ में उपस्थित धनायन और ऋणायन की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है। देखो जरा, lambda M, lambda M, lambda M plus minus, lambda M जो है मोलर चालकता जो है उसके आगे वन अपॉन एन लिखा गया है, ये क्या है? उनकी आवेश या यूं कहूं उनकी संख्या। क्लियर? एन और माइनस आवेशों की क्या है राजा? संख्या है। क्लियर? बात समझ में आ गई है? मैं कहूं किसी भी परिभाषा को याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप क्या कर लेंगे, अगर आप इस तरह डायग्राम बनाकर किसी भी परिभाषा को लिखेंगे। मैं कोशिश यही कर रही हूं कि मैं आपको ये चीज जल्दी से जल्दी आपकी आदत में ले आऊं, पर उसके लिए आपको मेरा साथ तो देना होगा ना। यस, फटाफट जल्दी से लिखो, उतार लिया? ओके, चलते हैं आगे। कोलराउश नियम के उदाहरण। बेटा कोलराउश वो वैज्ञानिक है जिसने विद्युत अपघटनीय पदार्थ पर ही रिसर्च किया था और उसके अंदर मोलर चालकता को डिफाइन किया कि कितनी मोलर चालकताएं दुर्बल विद्युत अपघट्य में भी उपस्थित होती है। प्रबल में तो है, उसकी तो कल्पना ही नहीं है, दुर्बल में भी है, ये कोलराउश ने बताया था। ठीक, चले आई बात समझ में। तो नियम में उदाहरण में HCl की मोलर चालकता इस तरह लिखी जाएगी, NaCl और ठीक है, मोलर चालकता लिखने का तरीका आ गया ना, ध्यान रखना, अभी एग्जाम्पल करवाऊंगी इससे रिलेटेड तो पता हो। आओ भाई, अनुप्रयोग अनंत तनुता पर मोलर चालकता ज्ञात करेंगे, वियोजन की मात्रा और वियोजन स्थिरांक। ठीक, फटाफट देखो, कोलराउश के नियम से अनंत तनुता पर मोलर चालकता का मान ज्ञात करो। ठीक है, अनंत तनुता पर मोलर चालकता ज्ञात करनी है, अनंत तनु है ना, दुर्बल विद्युत अपघट्य है। ठीक, तो हम क्या करें, जरा ध्यान दो। दुर्बल विद्युत अपघट्य लेंगे एक, और उसके साथ तीन जो है वो प्रबल विद्युत अपघट्य लेंगे। ऐसा करोगे तभी दुर्बल वैद्युत अपघट्य का की मोलर चालकता आएगी। ठीक है, बात समझ में आ गई? तो देखो जरा स्क्रीन पर, एसिटिक अम्ल है, इसका अपने को मोलर चालकता निकालनी है। ठीक, सबसे पहले एसिटिक अम्ल की मोलर चालकता लिखने का तरीका यही हुआ, हाँ या ना? जल्दी बोलो भाई। तो इन सभी की कुछ प्रबल विद्युत अपघट्य अपघट्य पर मोलर चालकता है कितने लिए हैं? एक, दो और तीन। ठीक है, अभी बताया था मैंने, तीनों की मोलर चालकता ही कुछ ऐसे ही तो लिखी जाएगी। समीकरण एक, दो और तीन बना दी, जल्दी बताओ यस और नो। अनंत तनुता पर मोलर चालकता पता चल गई ना सबको, जल्दी। तो अब कैसे ज्ञात करोगे तुम, जरा ध्यान दो। हमेशा ऐसे समीकरण बनाने के बाद एक बात ध्यान रखना कि आप जब इन तीनों समीकरणों को जोड़ें या घटाएं तो आपके पास दुर्बल वैद्युत अपघट्य बचना चाहिए। क्या बचना चाहिए? दुर्बल वैद्युत अपघट्य। अगर नहीं बच रहा है इसका मतलब आपने गलत किया है। ठीक है, तो यहां पर अपने पास अपने को एक तो ये चाहिए, एक ये चाहिए, बाकी सब आपस में कट जाने चाहिए। तो क्या करें, किसी को जोड़ो और किसी को घटाओ तभी तो कटेगा। जो प्लस में होगा वो माइनस में जाकर के घटेगा, हाँ या ना? यस। तो समीकरण एक और दो को तो जोड़ो और तीन को उसमें से घटाओ। ठीक है, कर ले, आ जाओ। देखो एक और दो को जोड़ा, lambda C H three N A H C L, घटाया क्या? ये देखो जरा, एन ए प्लस में है, माइनस में कट गया, सी एल प्लस में है, सी एल प्लस में, सी एल माइनस में। यस और नो, जल्दी बताओ। यहाँ माइनस आना चाहिए, गलत किया इसने, यहाँ तो प्लस ठीक है, यहाँ माइनस, ये कोष्टक में था तो कट गया, ये कट गया। अब क्या बचा? C H three C double H H. Yes और नो, हाँ या ना? क्लियर हुई बात कि नहीं? हो गई। ये बच गया, इसे हम क्या लिख सकते हैं? Lambda C H three C double H, अनंत तनुता पर मोलर चालकता आ गई।
यस और नो, बात बताओ जल्दी। क्लियर? चलो जी, अब आता है अगला, वियोजन की मात्रा ज्ञात करना। बेटा कोलराउश नियम से जो मैंने एग्जांपल बताया है उसको डबल ट्रिपल स्टार लगाओ, ये एग्जाम में कंफर्म आएगा, कंफर्म कंफर्म कंफर्म। तो वियोजन की मात्रा ज्ञात करना, वियोजन की मात्रा दुर्बल विद्युत अपघटन के लिए होती है, तो वियोजन की मात्रा को अल्फा से रिप्रेजेंट करते हैं, लैम्डा एम अपॉन वियोजन की मात्रा आ गई, सांद्रता और तनुता पर चालकता याद कर ली। ये तो मैंने पीछे भी बताया है पर अलग से बता रही हूँ, इसलिए इसका भी सूत्र याद रखना ताकि बात क्लियर हो जाए। और सेकंड आता है वियोजन स्थिरांक के ए, ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद कर लेना क्योंकि इसका डेरिवेशन जो है थोड़ा लेंदी है, करने का कोई मतलब नहीं है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। तो वियोजन की मात्रा, अगर फिर भी आपको चाहिए कि डेरिवेशन हमें पढ़ना है तो आप मुझे कमेंट में लिखकर भेजना, मैं जरूर करके दिखाऊंगी यहीं पर बोर्ड पे आपको, यहीं पर लाइव क्लास में। ठीक है, बात समझ में आ गई? तो सी है सांद्रता और अल्फा है वियोजन की मात्रा। क्लियर? ये इंपॉर्टेंट है सूत्र, इसीलिए डायरेक्ट सूत्र लिखे जा रहे हैं ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। तो बच्चों आज का टॉपिक हो गया है क्या क्लियर, बात समझ में आ गई। अब अपन शुरू करेंगे आज का टॉपिक। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, जरा एक नजर स्क्रीन पर। आज हम पढ़ने वाले हैं बच्चों चालकता क्या होती है, मोलर चालकता क्या होती है, और प्राथमिक द्वितीयक सेल क्या होते हैं, और थर्ड संक्षारण। और मैं एक बात कहूं आपको तो आप बहुत खुश हो जाएंगे कि आज अपना चैप्टर खत्म होने वाला है। बिल्कुल ncert के सारे टॉपिक्स को कवर करते हुए मैंने सारे टॉपिक्स पढ़ाए हैं, सारे क्लियर किए हैं, कोशिश की है, उस कोशिश में आपका साथ चाहिए तभी जाके वो कोशिश सार्थक होगी बच्चों। इसलिए जल्दी से जल्दी क्लास को शेयर करो सभी बच्चों के साथ, लाइक कर दो पहले तो फटाफट, और कमेंट कर दो कि आप बहुत मस्त होके पढ़ाई कर रहे हैं। ओके जी, ओके, चलते हैं आगे, बातें नहीं करो मेरे बच्चों, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं। तो शुरू करूं फिर आज का टॉपिक? हाँ बिल्कुल, चलो शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं बच्चों चालकता। क्या शुरू करने वाले हैं भाई? आज अपन शुरू करने वाले हैं चालकता। सबसे पहले चालकता शब्द में चालक छुपा हुआ है। चालक क्या होते हैं? चालक वो पदार्थ होता है जिसमें हम कहते हैं कि धारा का प्रवाह होता है, और धारा का प्रवाह मतलब इलेक्ट्रॉन्स की गति जिन पदार्थों में होती है वो सब विद्युत के चालक होते हैं। ठीक है, चालक में होता है धात्विक चालक धात्विक चालक, राइट, और विद्युत रासायनिक चालक। धात्विक चालक ठोस हैं, इनके अंदर क्या होते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, जबकि रासायनिक जो चालक होते हैं उनके अंदर क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन या यूं कहूं आयन उपस्थित होते हैं। सही बात है, यस और नो? तो धात्विक चालक और विद्युत रासायनिक चालक में विद्युत अपघटनी चालक भी इन्हें कहा जा सकता है। इनमें आयन होते हैं, इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसकी वजह से ये चालकता प्रदर्शित करते हैं, राइट। अब कहा जाता है कि इनमें इनको यदि ताप दिया जाए तो ताप देने से ये आपस में क्या होंगे? बार बार टकराएंगे, टकराएंगे तो चालकता क्या हो जाएगी? कम। जबकि यहां पर आयनों में विभाजन होगा तो चालकता में क्या हो जाती है? वृद्धि हो जाती है। बात समझ में आई? धात्विक चालक में क्या होगा? प्रतिकर्षण होना शुरू हो जाता है। ज्यादा ताप देते हैं ना तो ताप की वजह से ये क्या हो जाता है? इनमें प्रतिकर्षण होना शुरू हो जाता है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गई। तो अब ये चालकता, चालक जो है इनसे क्या निकला? चालक। फिर भी एक चीज और कनेक्ट करती हूँ बेटा, कोई भी चीज सुचालक होती है तो उसमें क्या आता है? प्रतिरोध आता है। प्रतिरोध क्या होता है? जब कोई भी पदार्थ में इलेक्ट्रॉन क्या कर रहे हैं, गति कर रहे हैं, तो बीच में जो रुकावट आती है वही क्या होता है? प्रतिरोध होता है। जो अवरोध उत्पन्न होता है उसे ही प्रतिरोध कहते हैं। तो प्रतिरोध, चालक से प्रतिरोध और प्रतिरोध से बना क्या? चालकता, राइट। आ गए अपने टॉपिक पर, तो फटाफट जल्दी से इसको उतारेंगे और जल्दी से मुझे बताएंगे कि आपको ये टॉपिक क्लियर हो चुका है, राइट। तो अब चलते हैं चालकता किसे कहते हैं। तो कहा, क्या कहा भाई? कहा कि प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालकता कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा पार्टी? चालकता प्रतिरोध का व्युत्क्रम। प्रतिरोध आर होता है जो गति में अवरोध उत्पन्न करता है, उसका व्युत्क्रम हमेशा चालकता कहलाती है। क्या कहलाती है चालकता? प्रतिरोध का व्युत्क्रम। ये परिभाषाएं आती है एक एक नंबर की, इसलिए बताई जा रही है, इसलिए इंपॉर्टेंट भी है। इसका मात्रक क्या होता है बेटा? ओम इनवर्स या प्रति ओम। क्यों है प्रति ओम? क्योंकि आर का मात्रक, प्रतिरोध का मात्रक ओम, तो यहां पर वन बटा आर, तो ओम इनवर्स होता।
ओम इनवर्स होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? चलो अगला टॉपिक क्या है? चालकता से चालकता बनाम चालकता से दूसरा टॉपिक आता है मोलर चालक। बेटा मोलर चालकता क्या होती है? मोलर चालकता का मतलब होता है कि जो चालकता है वो जिस परिस्थिति में हो रही है, परिस्थिति जो है वो स्टैंडर्ड हो जाती है, तो उसे हम क्या कह देते हैं? मोलर चालकता कह देते हैं। मोलर चालकता क्या होती है? किसी विद्युत अपघट्य के एक ग्राम अणु को घोलने पर विलयन की चालकता उसकी मोलर चालकता कहलाती है। एक ग्राम अणु को अगर आप डिसॉल्व कर रहे हैं, धारा का प्रवाह कर रहे हैं, तो वहां पर उत्पन्न चालकता क्या कहलाएगी बच्चों? मोलर चालकता कहलाती है। तो मोलर चालकता का फॉर्मूला क्या होता है? लैम्डा एम किसके गुणनफल के बराबर होती है? कप्पा इंटू वी। मोलर चालकता, चालकता, चालकत्व, चालकत्व जो होता है उसका और किसका? वी क्या है आपकी? वी क्या है भाई? विभव। उसके गुणनफल को अपन क्या कहते हैं? चालकत्व कहते हैं। यहाँ पर के क्या है? विशिष्ट चालकता है। तो विशिष्ट चालकता के लिए अपन लिख सकते हैं लैम्डा एम बराबर के गुणा हजार बट्टा मोलरता। और यहां से पक्का क्वेश्चन आता है, पक्का क्वेश्चन आएगा, मोलर चालकता या विशिष्ट चालकता को कैसे ज्ञात किया जाता है। वैसे तो मैं क्वेश्चन कराऊंगी, पर फिर भी यहाँ पर ध्यान दो। यहाँ एम विलयन की मोलरता है और मोलर चालकता का मात्रक सेंटीमीटर ओम प्रति ओम प्रति मोल होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। ध्यान दो, विशिष्ट चालकत्व या चालकता का फॉर्मूला लैम्डा एम बराबर कप्पा इंटू हजार बट्टा एम होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत यहाँ से क्वेश्चन आता है, इसको हम आगे निकालेंगे भी, ये फॉर्मूला कैसे है, लेकिन अभी के लिए इतना ही ठीक है। ज्यादा किसी चीज में घुसते हैं तो फिर वो चीज बोर हो जाती है, इसलिए फटाफट जहां से क्वेश्चन आता है वही टॉपिक करो। डन, जल्दी से उतारो इसको, आगे चलते हैं। अगला टॉपिक है तुल्यांकी चालकता क्या होती है। तो तुल्यांकी चालकता का अर्थ होता है कि जो आपने एक ग्राम लिया था वो उसका ग्राम ना लेकर तुल्यांकी भार ले लें, तो अगर उस तुल्यांकी भार में किसी पदार्थ को माप कर उसको किसी विलायक में डिसॉल्व किया जाता है, फिर उसकी जो चालकता हमें प्राप्त होती है तो उसे हम मोलर चालकता की बजाय क्या कहेंगे? तुल्यांकी चालकता। तुल्यांकी शब्द नहीं पता क्या? बता देना, अगर नहीं पता है तो मैं अलग से आपको समझा दूंगी। वैसे इलेवेंथ वाले वीडियो में मैंने बताया हुआ है, तुल्यांकी भार किसी भी वस्तु, सॉरी, किसी भी यौगिक का जो अणुभार है उसमें यदि उसके ही धनायन या ऋणायन का आप भाग दे दें, या हाइड्रोजन का भाग दे दें, हाइड्रोजन की संख्या का भाग दे दें, या फिर OH की संख्या का भाग दे दें, तो प्राप्त मान क्या होता है? तुल्यांकी भार। एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे अपने पास क्या है, HCl है, तो HCl का तुल्यांकी भार चाहिए, तुल्यांकी भार चाहिए तो क्या करेंगे पता है, HCl का कितना होता है, one plus thirty five point five, thirty six point five, right. HCl में हाइड्रोजन आयनों की संख्या कितनी है, तो ये अम्ल का तुल्यांकी भार हुआ, कितनी है, एक। तो HCl का तुल्यांकी भार एज इक्वल एज किसके, अणुभार के, किसके, अणुभार के। क्लियर, बात समझ में आ रही है? यस। तो यही होता है बेटा तुल्यांकी मान इसका। क्लियर है? अब तो कोई दिक्कत नहीं है। मुझे पता है मेरे बच्चों को जहां दिक्कत आ सकती है मैं वहां वो चीज क्लियर कर रही हूँ, ज्यादा समय को कंज्यूम ना करते हुए। ओके, तो क्या किसी एक ग्राम तुल्यांक, वहां केवल एक ग्राम था, प्राप्त विलयन की चालकता को तुल्यांक की चालकता कहते हैं। इसे लैम्डा ई क्यू, तुल्यांक को पता है क्या कहते हैं इंग्लिश में, इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट। ओके, तो ये प्रदर्शित करते हैं लैम्डा ई क्यू बराबर कप्पा इंटू वी। क्लियर जी, क्लियर, ठीक है जी, ठीक है, समझ में आई बात। हाँ, विलयन का आयतन एमएल में लेते हैं, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, वहां पर क्या लिखा गया था, एम विशिष्ट चालकता में, यहां लिखा गया है एन, वो है मोलरता, और तुल्यांकी चालकता में नॉर्मलता। बात समझ में आ रही है कि नहीं? नॉर्मलता। क्लियर, बात क्लियर? याद रखना, विशिष्ट चालकता मोलर चालकता का फॉर्मूला जैसा है वैसा ही तुल्यांक की चालकता का है, बस एम की जगह क्या लगा देना, एन। ओके बच्चा लोग, जल्दी से फटाफट फटाफट लाइक करो, फटाफट कमेंट करो। यस मैम, डन। फॉर्मूले बेटा याद रखने पड़ेंगे, मैं कहना नहीं चाहती हूं पर क्या करें, जो याद रखना है वो रखना है, थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन है, बट कोई नहीं, हम क्वेश्चन करेंगे तो समझ में आ जाएगा। क्लियर? चलते हैं आगे। अब आई बेटा विशिष्ट चालकता।
मोलर चालकता, तुल्यांकी चालकता, चालकता को यदि मिला दो तो विशिष्ट चालकता भी आ जाती है। विशिष्ट मतलब विशिष्ट परिस्थितियों में जो हो रहा है, राइट। तो कहा कि किसी विद्युत अपघट्य विलयन में किन्हीं इलेक्ट्रोडों की सहायता से विद्युत धारा का प्रवाह किया जाता है तो चालक में का प्रतिरोध उनके बीच की दूरी के अनुक्रमानुपाती और क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता। ध्यान दो, ये एक पात्र है, इसमें दो इलेक्ट्रोड लगे हुए हैं, राइट, और यहाँ पर प्लस और माइनस, ये एनोड और कैथोड। अब इस विद्युत अपघटनी पदार्थ में आपने धारा का प्रवाह किया बेटा, क्या किया? धारा का प्रवाह किया। जैसे ही धारा का प्रवाह हो रहा है राजा बच्चों, तो क्या हो रहा है, धारा के प्रवाह के समय ये जो इलेक्ट्रोड है इनमें जो आप धारा प्रवाहित कर रहे हैं, तो वो धारा का प्रवाह जब होता है तो वो चालकता इनमें उपस्थित प्रतिरोध के, धारा होगी तो प्रतिरोध आएगा, वो प्रतिरोध इनके बीच की दूरी के तो समानुपाती और क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्षेत्रफल मतलब ये कितना मोटाई में उपस्थित है, ए, यानी कि कोई भी इलेक्ट्रोड कितना क्षेत्रफल है और उन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, वो प्रतिरोध के बराबर चलते हैं। अब सुनो कैसे, अच्छा एक बात बताओ, आप जितना ज्यादा दूरी तय करोगे उतनी ज्यादा तो रुकावटें आएंगी। अगर घर के पास में ही स्कूल है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आराम से चले जाते हैं। वहीं पर अगर क्या हो, आप बहुत दूर जाते हैं तो वहां रास्ते में कभी गड्ढा आता है, कभी तेज धूप है, कभी आंधी आ जाती है, अभी बारिश का मौसम चल रहा है तो बारिश आ जाती है, तो ये परेशानी है, तो प्रतिरोध आ रही है। लेकिन वहीं पर अगर क्षेत्रफल ज्यादा कर दें, राइट, यानी एरिया बहुत अच्छा वाइड कर दें, तो वहां पर प्रतिरोध कम किए जा सकते हैं। क्लियर? प्रतिरोध यानी जगह भी कम, दूरी ज्यादा, तो प्रतिरोध होगा ना। ट्रैफिक जाम नहीं लग जाते छोटी गलियों में, क्यों लग जाते? क्योंकि वो नेरो है, वहां पर दूर तक जाना है पर जगह नहीं है। और वह क्षेत्रफल बढ़ा दें तो वहां क्षेत्रफल बढ़ाने की वजह से प्रतिरोध यानी कि ट्रैफिक जाम कम लगेगा। क्लियर? तो आइए जी चलते हैं। तो ये कह रहे हैं कि L लंबाई के समानुपाती क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यहाँ यदि समानुपाती स्थिरांक को हटाएं तो रो लग जाता है। रो एक विशिष्ट प्रतिरोध है। क्या है रो का मान? विशिष्ट प्रतिरोध, या यूं कहूं विशिष्ट प्रतिरोध जो है वो किसका होता है? प्रतिरोध का व्युत्क्रम होता है, जिसे हम चालकता भी कहते हैं। क्लियर? बात समझ आ गई तो फटाफट लाइक कर दो जी।
चले जी आगे। हाँ जी हाँ बिल्कुल। तो कहा ना आता है विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं और प्रतिरोध के व्युत्क्रम को चालकता कहते हैं। इसे कप्पा से प्रतिशत प्रदर्शित किया जाता है। पीछे बताया था मैंने आपको, अब तो पता है, फिर भी एक बार फिर से समझा रही हूँ। बात क्लियर हुआ बेटा? तो रो बराबर वन अपॉन आर बराबर आर समानुपाती वन अपॉन रो, और विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम क्या कहलाता है? विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम विशिष्ट चालकता कहलाता है और विशिष्ट चालकता को कप्पा से रिप्रेजेंट किया जाता है। चले आगे, आओ जी आओ, ये रहा कप्पा। क्लियर, बात समझ में आ गई। अब चलते हैं आगे। सी चालकता है, विशिष्ट चालकता का मात्रक क्या होता है? एग्जाम में पूछा जाता है, ये भी प्रश्न आता है, इंपॉर्टेंट लगाओ। Ohm inverse centimetre inverse. Clear बच्चा पार्टी? जल्दी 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 फटाफट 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 उतारेंगे। ये बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, बहुत इजी। अगर आप अच्छे से कर लेंगे तो आपको समझ में आ ही जाएगा। चलते हैं आगे। मोलर चालकता और विशिष्ट चालकता में क्या संबंध है? मोलर चालकता क्या होती है? लैम्डा, वहां पर एम का दिया हुआ था, और विशिष्ट चालकता कप्पा होती है भाई, होती है या नहीं? ये रही विशिष्ट चालकता C into L upon A, हाँ या ना? आई। तो दोनों में संबंध क्या है भाई? लैम्डा एम मोलर चालकता, कप्पा इंटू हंड्रेड विलियन की मोलरता, याद है, और कप्पा क्या है? विशिष्ट चालकता। अब इन दोनों के बीच में कैसा संबंध है बच्चों? समान, बराबर। अगर मोलर चालकता बढ़ती है तो विशिष्ट चालकता भी बढ़ती। यस और नो? क्वेश्चन आते हैं इनसे, इसीलिए मैं डायरेक्ट क्वेश्चन के लिए ही तो ये फॉर्मूले लाई हूं। क्वेश्चन आएगा यहां से। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट फटाफट उतारो जल्दी से जल्दी। क्या संबंध है? लैम्डा एम बराबर कप्पा इंटू हजार विलियन की मोलरता, लैम्डा और ये के क्या है? विशिष्ट चालकता। अब मोलर चालकता लैम्डा एम और तुल्यांक की चालकता में क्या संबंध है? याद है? एम और एन का ही फर्क है, बाकी सब सिमिलर है। आओ जी आओ, तुल्यांक की भार कर दो, जहां पर मोलरता थी ना वहां क्या कर दो? तुल्यांक की भार। मोलर चालकता और तुल्यांक की चालकता। अगर मोलर चालकता बढ़ाते हैं तो तुल्यांक की चालकता क्या हो जाती है? ये रही तुल्यांक की चालकता।
बराबर का संबंध है, ये बढ़ती है तो ये भी तो बढ़ ही रही है भाई गुणा में। यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ कि लैम्डा एम अगर ये यहाँ गुणा में है तो इधर जाएगा भाग में। यस और नो, जल्दी बताओ फटाफट। बात समझ में आई? तो हमेशा ध्यान रखो कि फॉर्मूला क्या कह रहा है, लैम्डा एम बराबर अणुभार बटा तुल्यांकी भार इंटू मोलर, सॉरी तुल्यांकी चालकता। अब इनसे कुछ रिलेटेड क्वेश्चन कर लेते हैं ताकि बात क्लियर हो जाए। ज्यादा इंपॉर्टेंट ये फॉर्मूला है बच्चों, याद कर लेना भाई। पहला question, Na plus Cl minus की अनंत तनुता पर मोलर चालकता बताओ। फॉर्मूला सब बच्चे लिखेंगे कमेंट में, जब तक आप फॉर्मूला लिखकर नहीं भेजोगे मैं सवाल नहीं कराऊंगी। फटाफट बताओ। Siemens metre square mole inverse 67.12 into ten to the power minus two NaCl की कुल मोलर चालकता ज्ञात करो। फटाफट बताओ मोलर चालकता का फॉर्मूला जल्दी, याद है ना? Kappa into thousand upon M, lambda M बराबर होता है कि नहीं? यही होता है। तो सबसे पहले तुल्यांकी मोलर चलन की गणना के लिए हमें मोलर चालकता के लिए इस तरह से लिखना पड़ेगा। ये बताओ जल्दी, कहाँ पढ़ा है आपने, ऐसा कहाँ पर समझाया था? कोलराउश नियम में, दुर्बल चालकता, दुर्बल विद्युत अपघट्यों की चालकता में समझाया था। वहां पर लिखा था, वैल्यू लिख ली, तो NaCl का क्या होगा? NaCl धनायन और ऋणायन का, धनायन व ऋणायनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है। कर दिया योग, क्या आया? 99.66 NaCl की मोलर चालकता। यस और नो, जल्दी बताओ, बताओ जी बताओ फटाफट। ये तो सीधा ही निकल गया, अपने को जरूरत ही नहीं पड़ी कप्पा की, डायरेक्ट आ गई। बात समझ में आ गई, यानी कि डायरेक्ट फॉर्मूले से भी तो हो रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं है। सेकंड क्वेश्चन, KCl समाधान की मोलर चालकता बताओ भाई, जिसमें आपको ये, ये दिया गया है। अच्छा इसमें दिया है के पर चालकता और मोलरता, तो फॉर्मूला क्या लगेगा बच्चों? ये रहा, आ गया अपना, बिल्कुल हजार मोलरता दी हुई है, यहाँ पर क्या कप्पा का मान दिया है, मोलरता दी हुई है। उसके बाद आंसर क्या आया भाई? अब मैं छुपा लेती हूँ आंसर, आप बताओ क्या आया, जल्दी बताओ आंसर क्या आया। सब कमेंट में लिखो। अरे बातें मत करो भाई, आप कहाँ हो? अरे इधर उधर की बातें नहीं करते हैं बच्चा पार्टी, अगर इधर उधर की बातें करेंगे तो फिर समझ में नहीं आएगा, मैं सच बता रही हूँ। पढ़ाई उतनी जरूरी है जितना तुम और बातों पे ध्यान दे रहे हो, और बातें बाद में करेंगे, मैंने कहा है ना क्लास के बाद में पांच मिनट अपन बातें करेंगे, लेकिन उससे पहले पढ़ाई पे ध्यान दो। ओके चलो चलो आगे चलते हैं।
अब आते हैं अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक प्राथमिक सेल और द्वितीयक सेल या बैटरी पर। बच्चों क्या मतलब, मैंने पढ़ाया था ना जब सेल, तो मैंने बताया ना दीवार घड़ी है, हाथ में पहनने वाली वॉच है, घड़ी है, तो कोई सी भी ले लो, उनमें जो सेल डाले जाते हैं वो एक बार डाल दिया उसके बाद खराब तो खराब, वापस उन्हें चार्ज नहीं किया जा सकता। वो हमेशा कौन से सेल होते हैं? प्राथमिक सेल, जिन्हें शुष्क सेल भी कहा जाता है, जिनमें जो सॉल्यूशन भरा जाता है वो वन टाइम यूज होता है। ओके, उसके बाद में आयनों की संख्या समाप्त, बैटरी समाप्त। ठीक, अब आया द्वितीयक। द्वितीयक सेल वो होते हैं जो चार्जेबल होते हैं, इन्वर्टर की बैटरी। ठीक, यहां से थ्योरी में से क्वेश्चन आता है, शुष्क सेल की बनावट और क्रियाविधि लिखो, रिएक्शन लिखो, तो वही अपन फटाफट देख लेते हैं। सबसे पहले प्राथमिक सेल, ठीक, एक बार ही होती है, इन सेलों को पुनः आवेशित नहीं किया जा सकता, इन्हें प्राइमरी सेल कहते हैं। प्राथमिक सेलों का एक प्रयोग करने के बाद यह अनुप्रयोग या मृत्यु हो जाती है, यानी खत्म हो जाते हैं, पुनः चार्ज करना संभव नहीं है। राइट, फटाफट उतारेंगे, जल्दी से उतारेंगे, देखिए बात क्लियर हो जाए तो। हो गई क्लियर? Okay done. सेकंड, अब इसका उदाहरण है शुष्क cell, mercury cell, Daniell cell आदि प्राथमिक सेलों में इसका उपयोग किया जाता है। क्लियर, बात समझ में आई? ओके डन, चलते हैं आगे। अब है आपका शुष्क सेल, क्या होता है, इसकी बनावट देख लेते हैं और होता कैसा है वो देख लेते हैं। देखो आपके सामने स्क्रीन पर एक डायग्राम दिखाई दे रहा है, सभी बच्चों को दिखाई दे रहा है? जल्दी बताओ, या सुनो, आवाज तो आ रही है? हाँ खूब आ रही है भाई। एक क्या लिया हुआ है, एक पात्र लिया हुआ है शुष्क सेल के लिए, है ना। धातु, अंदर धातु की छड़ है, ग्रेफाइट की छड़ है, धातु का कवर लगा है, सील कवर है पूरा, स्टेनलेस स्टील का कवर लगाया हुआ है, और उसके अंदर जो कार्बन की छड़ है उसके बाहर एक पेस्ट भरा हुआ है, जो पेस्ट है M N O two plus N H four C L का पेस्ट। पेस्ट एक बार ही यूज होगा, बार बार ये रिएक्शन नहीं करेगा। तो इसकी क्रियाविधि क्या है जरा देख लें। यह सेल सामान्य रूप से घड़ियों में इनमें यूज होता है बेटा, धातु का पात्र है, एनोड के रूप में कार्य करता है, ये एनोड के रूप में कार्य कर रहा है। ग्रेफाइट की छड़ कैथोड के रूप में कार्य करती है। मैग्नीज डाइऑक्साइड की चूर्ण से घिरी होती है, ये ग्रेफाइट की छड़ कैथोड का कार्य करती है। कैथोड के मध्य का स्थान NH4Cl और ZnCl4 या यूं भी कह सकते हैं MnO2 से भरा हुआ होता है। राइट, चित्र से स्पष्ट है।
इस सेल में एनोड और कैथोड पर क्रिया कैसे होती है, जरा ध्यान दो बच्चों। यहाँ पर यदि आप NH4Cl ले रहे हैं और MnO2 ले रहे हैं, या फिर ZnCl4 भी ले सकते हैं, ZnCl2 लेना चाहिए, ZnCl2 या ZnCl4 भी ले सकते हैं। तो कहा कि यहाँ पर जब ये टूटते हैं, Zn plus two Cl minus, Mn plus two O minus two, clear. तो जिंक इलेक्ट्रॉन देगा और जब MnO2 और अमोनिया अमोनियम जब रिएक्शन करेंगे तो ये एक इस प्रकार की रिएक्शन सामने आती है। वो क्या करता है, इस रिएक्शन में धातु जो धनायन है वो कार्बन की छड़ के पास जाएगी, ग्रेफाइट की छड़ के पास, और जो ऋणायन है वो जाएगा आपके एनोड के पास, क्योंकि एनोड पर प्लस कार्बन की छड़ पर माइनस लगता है। बात समझ में आई? यानी धनायन यानी एनोड पर रिएक्शन जिंक की और कैथोड पर रिएक्शन किसकी होगी बेटा? कैथोड पर रिएक्शन होगी अमोनिया अमोनियम की और Mn2 की। बात क्लियर हो गई होगी कि एनोड पर Zn से Zn plus two बनेगा, हाँ या ना? अगर यहाँ पर धनायन है तो यहाँ Zn plus two ही तो रहेगा भाई, इलेक्ट्रॉन दान करेगा ये, और यहाँ पर कैथोड पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए जाएंगे, जिसकी वजह से MnOH पर कौन सा चार्ज लग जाएगा? नेगेटिव चार्ज लग जाएगा। क्लियर बेटा, समझ में आई बात? शुष्क सेल में रिएक्शन, लेकिन Zn से Zn plus two बन गया, MnO2 से MnOH बन गया, लेकिन इससे वापस ये रिएक्शन नहीं हो सकती क्योंकि एक बार ही चार्ज होता है। क्लियर बात समझ आई? फटाफट उतारेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। चलते हैं आगे, जल्दी से देखें फटाफट। ओके डन। अब आता है मरकरी सेल। मरकरी सेल क्या होता है? मरकरी सेल वैसा ही है, वन टाइम चार्जिंग वाला ही सिस्टम है। कान में जो आ, कान में लगती है ना आजकल एक मशीन माइक्रोम वाली, उसके अंदर जो सेल आता है ना, वो पता है कौन सा सेल होता है? वो मरकरी सेल होता है। उसकी क्रियाविधि वैसे ही है जैसे अपने को पता है, जैसे काम होता है वैसे ही हो रहा है, लेकिन ये इस तरह का होता है। इसमें क्या होता है, NaOH का एक ब्राइन सॉल्यूशन डाला जाता है जिसके अंदर पानी कम होता है, गाढ़ा सा पदार्थ होता है, और यहाँ पर HgNA का एक सॉल्यूशन भरा जाता है। जब इनमें H2O डालकर धारा का प्रवाह होता है तो अमलगम बन जाता है, सॉलिड पदार्थ यहाँ बन जाता है और यहाँ पर भी सॉलिड पदार्थ बन जाता है। तो मरकरी जो भरी जाती है बेटा वो एनोड का, सॉरी कैथोड का काम करती है, और यहाँ पर जो NaOH का ब्राइन सॉल्यूशन भरा जाता है, सॉरी NaCl का, तो वो हो जाता है कैथोड की तरह कार्य करता है, राइट। अब NaOH है और आपके पास में उसका ब्राइन सॉल्यूशन है तो वो एनोड का काम करेगा, तो एनोड पर रिएक्शन धातु से धातु आयन बनेगा, तो एनोड और धातु आयन से क्या बन रहा है, धातु तो कैथोड की तरह कार्य करेगा, राइट। तो हम अपन समझते हैं इसकी थोड़ी सी मैकेनिज्म। मरकरी सेल एक विशेष प्रकार का शुद्ध सेल ही है। मरकरी सेल का उपयोग श्रवण यंत्र, घड़ियां, कैमरों आदि में किया जाता है। इस सेल में जिंक एनोड और ग्रेफाइट कैथोड का काम करती है। अब आपको मैंने ये तो पढ़ा ही दिया है कि एनोड कैथोड पर कार्य कैसे होता है, हमें कैसे पता चलेगा। अगर आप सक्रियता सूची याद कर लें इलेक्ट्रोड विभव वाली, तो आपको बात क्लियर हो जाती है कि अपन यहाँ पर ये क्यों पढ़ रहे हैं। जो अधिक क्रियाशील वो एनोड, जो कम क्रियाशील वो कैथोड पर कार्य करता है। ये आपको थोड़ा सा याद रखने वाले टॉपिक है तो रख लेना। पेस्ट विद्युत अपघट्य के रूप में काम में लिया जाता है। इनकी अभिक्रियाएं निम्न प्रकार है। एनोड पर जिंक तो बेटा कैथोड पर Hg का कार्य होता है। यहाँ लिखा हुआ है, वैसे तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, बात समझ में आ गई है, क्लियर हो गई है तो फटाफट बस इतना ध्यान रखें कि ये अभिक्रियाएं कभी भी रिवर्स नहीं होती, पुनः इनको उपयोग में नहीं लाया जा सकता, इनको एक बार यूज करने के बाद में फेंकना ही पड़ता है, यूज एंड थ्रो है। ओके, जल्दी से उतारेंगे, चलते हैं आगे। द्वितीयक सेल जिन्हें वापस चार्ज किया जा सकता है, घर में इन्वर्टर के साथ जुड़ी हुई उसकी बैटरी। क्लियर? ये मैंने बहुत अच्छे से समझाया है आपको, लास्ट वीडियो क्लियर से देखना। वह सेल जिनको विद्युत धारा के प्रवाह में पुनः आवेशित किया जा सकता है, द्वितीय सेल दोबारा चार्ज करने में उपयोग में लाया जा सकता है। मोबाइल की बैटरी, इन्वर्टर की बैटरी, चार्ज लाइट आदि। ठीक है। सीसा संचायक सेल दिख रहा है ना बेटा, ऐसी तो होती है अपने घर की बैटरी से बहुत सारे डॉट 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 लगे हुए होते हैं, उनमें पानी भरा जाता है, एक्चुअली उनमें सॉल्यूशन होता है, उनमें एसिड होता है H2SO4 और HCl का एक मिश्रण भरा हुआ होता है। वहीं पर अगर उसमें पानी डालते रहते हैं तो वो तनु होती जाएगी, वो एसिड तनु होकर आयनीकृत होता रहेगा, अपने आयनों में टूटता रहेगा और चार्ज होता रहेगा। आपने सुना होगा कि कई बार कहते हैं ना बैटरी में से आवाज आ रही है, सिट्टी बज गई, कहते हैं ना पिप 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 की आवाज आती है ना, क्यों? क्योंकि उसमें पानी की कमी है, आयन अब टूटने के लिए उनके पास माध्यम नहीं है, तो आयन जब तक टूटेगा नहीं तो आयन गति कैसे करेंगे, गति नहीं करेंगे तो चार्ज कैसे होंगे, तो इसलिए बैटरी चार्ज नहीं हो पा रही है, तभी वो आवाज आती है। तो ध्यान रखा करो, वो सांद्रित ना हो, उसमें पानी बराबर बराबर डालना चाहिए। ठीक है भाई, चलो अपने टॉपिक तो समझ में आ गया।
इन्वर्टर आदि में सीसा संचायक सेल में लेड एनोड का कार्य करती है और PbO2 बेटा कैथोड का, ये याद रखनी है आपको। एनोड और कैथोड का कार्य क्या होता है? देखो H T S O four का विलयन भरा हुआ होता है और इनके अंदर जो है PbO2 भरा होता है। तो ये अपन पानी डालते हैं तो ये कंसंट्रेट नहीं होते हैं, लिक्विड होते रहते हैं और आयन गति करते रहते हैं, जिसकी रिएक्शन कुछ इस प्रकार है। लेड से लेड सल्फेट और आयन निकाल दिया, वहीं PbO2 से PbSO4 बन गया। अब यहाँ पर जल की मात्रा साथ में मुक्त हो रही है तो ये रिवर्स रिएक्शन हो जाएगी। जैसे ये रिवर्स रिएक्शन होती है, जो कैथोड पर क्रिया हो रही है, जो एनोड पर हो रही है वो कैथोड पर होगी, और जो कैथोड पर हो रही है वो क्रिया किस पे होगी? एनोड पर। इसीलिए ये अतः एनोड कैथोड को मिलाकर संपूर्ण सेल अभिक्रिया इस तरह बन जाती है। लेकिन ये रिएक्शन रिवर्स भी होती है, जिसे रिवर्स होने की वजह से इन्हें क्या कहते हैं, इन्हें पुनः प्राप्त किया जा सकता है। राइट मेरे बच्चों, ओके जी ओके। जब बैटरी को आवेशित या चार्ज किया जाता है तो अभिक्रिया विपरीत हो जाती है, एनोड कैथोड आपस में एक दूसरे पर बदल जाते हैं। जो एनोड है वो कैथोड का और जो कैथोड है वो एनोड का कार्य करता है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दें यस मैम, जल्दी से चलते हैं आगे। अगला अपना आज का लास्ट का टॉपिक संक्षारण क्या है। हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, नाइन्थ में, टेंथ में, एट्थ में भी पढ़ा। संक्षारण मतलब अधिक क्रियाशील धातु यदि कम क्रियाशील धातुओं के संपर्क में या नमी के संपर्क में आ जाती हैं तो वो खराब हो जाती हैं, ऑक्सीकृत हो जाती हैं, तो हम उन्हें कहते हैं वो संक्षारित हो गई हैं, डिस्ट्रॉय हो गई हैं। क्लियर बच्चों? तो जरा परिभाषा देखें। जब धातुओं को वायुमंडल के संपर्क में रखा जाता है तो नमी की उपस्थिति में धीरे धीरे नष्ट होने लगती हैं, संक्षारण कहते हैं। Oxide carbonate, oxide carbonate, sulphide आदि यौगिकों का निर्माण करती हैं, जिसके कारण धातु का क्षय होता है। बेटा इन सब का फॉर्मूला बताना जरा। ऑक्साइड ये सब बताया हुआ है पीछे, बताओ जल्दी इनके ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, कार्बोनेट और सल्फाइड का फॉर्मूला क्या होता है, जल्दी बताओ कमेंट में लिखो तभी मैं आंसर करूंगी, नहीं तो नहीं। कमेंट में बताओ जल्दी जल्दी। हमेशा मैं बता देती हूँ, आप आजकल पढ़ नहीं रहे, पढ़ो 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 भाई, जल्दी पढ़ो मेरे बच्चों, पढ़ो। चले चलते हैं आगे। संक्षारण के उदाहरण कौन कौन से जरा देख लें। चांदी की चमक का कम हो जाना, चांदी काली पड़ जाती है ना रखे रखे भी, ओरिजिनल है तो काली पड़ेगी क्योंकि वो क्रियाशील है। तांबे की छड़ का हरी हो जाना, कैसे मालूम चला? तांबे के बर्तन होते हैं ना, तांबे पीतल के, उनमें ग्रीन ग्रीन सा जम जाता है, इसका मतलब वो संक्षारित हो गए हैं। लोहे पर जंग लगना बड़ी बात नहीं है, देखा हुआ है। लेड का अपना संचरण संरचना खो देना, ठीक है। चले अब आता है आगे संक्षारण की क्रियाविधि। संक्षारण की क्रियाविधि की व्याख्या करने के लिए अनेक सिद्धांत दिए गए, जिसे मूल रूप से रासायनिक प्रक्रम है। जैसे लोहे पर जंग लगना सबसे इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन आता है, लोहे पर जंग लगना जो है वो किस प्रकार से होता है, तो बताया गया है कि आयरन को आप आयनित करेंगे और उसे ऑक्सीजन की उपस्थिति में रखेंगे तो वो जल बन जाता है और वही जल इसको क्या कर देता है, रिएक्शन करता है इसके साथ, और आयन जो है Fe2O3 में बदल जाता है। देखो जो जल बनता है वो Fe के साथ रिएक्शन कर रहा है, वो रिएक्शन करके क्या बन जाता है, Fe2O3 dot XH2O, जंग लगा लोहा। बेटा इसका सूत्र आता है एग्जाम में, फॉर्मूला पूछते हैं, Fe2O3 dot XH2O होता है किसका, जंग लगा लोहे का सूत्र होता है। क्लियर, बात समझ में आई? फटाफट उतारना पड़ेगा ताकि बात क्लियर हो जाए। जंग लगे लोहे की रिएक्शन आपको आनी चाहिए, ये रिएक्शन सभी अच्छे से उतार लेना ताकि अच्छे से क्लियर हो सके। डन, ओके, चलो भाई आगे। संक्षारण को प्रभावित करने वाले कारक बताओ, कब कब संक्षारित होता है, किसकी वजह से होता है। ठीक, धातु की क्रियाशीलता, अत्यधिक क्रियाशील धातु है तो वो क्या हो जाएगी, तुरंत रिएक्शन करती है, खुला छोड़ दी, जैसे सोडियम है, खुला छोड़ा आग पकड़ ली, अबे यार ये तो रिएक्शन हो गया, तो वही संक्षारण कर देता है, खराब हो जाती है धातुएं, जल जाता है ना सोडियम। फिर अशुद्धि की उपस्थिति में भी क्या होता है, संक्षारित हो जाती है। कोई विद्युत अपघटी पदार्थ मिलाओ तो वो खराब हो जाते हैं, नमी के सामने बिल्कुल खराब हो जाता है, हाँ या ना। वायु में खुला छोड़ा खराब हो गया, कोई अशुद्धि ऊपर डाल दी संक्षारित हो गया। लोहा है, चांदी है, ये सब क्या हो जाती है, खुला छोड़ने पर या अशुद्धियों के साथ रखने पर क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, संक्षारित हो जाती है। क्लियर, बात समझ में आई? तो फटाफट बेटा एक बार उतार लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लो ताकि बात क्लियर हो जाए। कई बार बच्चे कहते हैं मुझे कि मैम आप साइड में हटो तो स्क्रीनशॉट ले लें, लो जी साइड में हट जाते हैं। चलो आगे लास्ट टॉपिक आज का, ताकि हम अपने अंतिम पड़ाव को पार कर सकें और अपना चैप्टर कंप्लीट कर सकें। उपाय, इसको रोकने के उपाय बता दो बस, और सब ठीक है। धातु की सतह पर पेंट, वर्निश की पतली परत चढ़ाकर, मशीन के पुर्जों पर तेल अथवा ग्रीस लगाकर, विद्युत लेपन द्वारा लोहे की सतह पर निकल कॉपर की परत चढ़ा दो तो हो जाता है। गैल्वनीकरण की विधि द्वारा जंग रोधी विलयनों का उपयोग करके कैथोडिक रक्षण द्वारा। सबसे ज्यादा अच्छी बात यह है, ये काम हम सब करते भी हैं। लोहे के ऊपर पॉलिश कर देते हैं, ऑयल पेंट कर दें, क्या हो जाएगा, अब वो खराब नहीं होगा, लंबे समय तक चलेगा। सही है। मशीन के पुर्जों में तेल डालते रहते हैं ताकि वो आसानी से काम करे, घर्षण कम हो।
लोहे की सतह पर कॉपर की परत चढ़ा दो, एल्यूमिनियम की परत चढ़ा दो, खराब नहीं होगा। गैल्वनीकरण विधि द्वारा कर दो, कोई भी उसके ऊपर विभव जो ज्यादा रिएक्टिव है उसका विभव कम कर दो, क्लियर हो जाए। तो जंग रोधी विलयन जो ऐसे सॉल्यूशंस होते हैं उनके अंदर डुबो के रख दो, संक्षारण नहीं हो। तो इस प्रकार हम क्या कर सकते हैं, संक्षारण से चीजों को रोक सकते हैं। टॉपिक समझ में आ गया, क्लियर हो गया तो फटाफट यस मैम लिख दें ताकि बात समझ में आ जाए, क्लियर हो जाए टॉपिक अच्छे से, ठीक है। तो सही से जितना आज मैंने पढ़ाया बच्चों, ये पूरा नोट्स में आप करेंगे ताकि आप अच्छे से पढ़ सकें, क्लियरली पढ़ सकें, अच्छे से मन लगाकर वापस रिवीजन जरूर करना। नेक्स्ट क्लास में नए चैप्टर के साथ मैं आऊंगी, तब तक पूरे चैप्टर के नोट्स बना लेना और अगर पीडीएफ चाहिए तो मेरे को कमेंट में बोल देना, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी ताकि आपको होमवर्क भी वहीं से लेना है। तो जब तक मैं अगली क्लास में आती हूँ, खुश रहो, मस्त रहो और मन लगाकर पढ़ते रहो। Thank you.